प्रस्तावना व्यवसाई में हर मोका केवल एक बार आता है अगला बिल गेट्स एक ओप्रेटिंग सिस्टम नहीं बनाएगा अगला लेरी पेज या सरगई वरीन एक सर्च इंजन नहीं बनाएगा और अगला मार्क जुकरबर्ग एक सोसल नेट्वर्क साइट नहीं बनाएगा यदि आप इन लोगों की कोपी बना रहे हैं तो आप उनसे सीख नहीं रहे हैं बेशक कुछ नया बनाने के बज़ाए किसी भी मोडल में थोड़ा फेर बदल कर नकल बनाना आसान है एसा करना दुनिया को एक से एन तक ले जाना है लेकिन हर बार जब हम कुछ नया बनाते हैं तो हम जीरो से एक तक जाते हैं हर बार कुछ नया बनाने के कारिये के परिणाम बहुत ही अलग और अजीब होते हैं जब तक कम्बनिया नई चीजों को बनाने के कठिन कारिया में निवेश नहीं करती हैं, तब तक वे भविश्य में ऐसपल ही रहेंगी, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उनके मुनाफियाज कितने बड़े हैं हमें जो विरासत में मिला है, वहें व्यावसाई की पुरानी तकनिकों को ठीक से परियोग करने से मिला है लेकिन यहें अब जितना आसान लगता है, वहें उतना ही असंभव है यह स्थिती 2008 के संकट से कहीं जाड़ा बत्तर दिखाई देती है आजकल की सरवतम मान्यताओं के कारण नए रास्ते अवरुद हो गई है विशाल परसासने के नोकर्शाहों के दुनिया में सारवजनिक और नेजी दोनों ही एक नए रास्ते की तलास में एक चमतकार की उम्मिद लगाए बैठे है यदि अमेरिकी व्यवसाई सफल होने जा रहा है तो हमें असल में सेंकडों नहीं हजारों चमतकारों की आवशकता होगी यह एक महतपूं तकार निराशा जनक तत्य है कि मनुश्य अन्य जातियों से ज़्यादा चमतकारों के काम करने की क्षमता बढ़ाने की तक्निक को खोचता रहता है प्रोधोगी की चमतकारी है क्योंकि यह हमें हमारी मौलिक शमताओं को उचस तर तक पहुंचाने के लिए कम से कम करने की अनुमती देती है अन्य जानवरों को सहज रूप से बांदो या हनिकॉम जैसे चीजों को बनाने के लिए प्रेरिद किया जाता है लेकिन हम केवल वे हैं जो नई चीजों का आविश्कार कर सकते हैं और उने बनाने के बहिटर तरीके खोच सकते हैं मनुशय टे नहीं करते हैं कि पहले से दीए गई विकलपों की कुछ बर्माडिय सुची से विकलप बना कर क्या बनाना है इसके वज़ाए नई टेकनोलोजी बनाकर हम दुनिया की योजना को फिर से लिखते हैं ये प्रात्मिक सकते हैं जो हम दूसरे बेडर को सिखाते हैं लेकिन उन्हें ऐसे दुनिया में भूलना आसान है जहां हम जो भी करते हैं वह दोराया जाता है जो पहले किया गया है जीरो से वन नई कंपनियों को बनाने वाली कंपनियों को बनाने के बारे में है यह पेपाल के सहे संस्थापक और फिर फेस्बुक सैंकडो स्टार्ट अप में निवेशक के रूप में सिखा है लेकिन जब मैंने कई पैटर्न देखे और उन्हें यहां से जोड़ता हूँ तो यह पुस्तक सफलता के लिए कोई सुत्र नहीं देती है सिक्षन उद्मियता का विरोधवास यह है कि एसा सुत्र आवशक रूप से अस्तितों में ही नहीं हो सकता क्योंकि प्रतेख नवाचाद नया और अनुठा है दरसल मैंने देखा है कि एक मातर सबसे सक्टिशाली पैटर्न यह है कि सफल लोगों को ऐ प्रत्याशित स्थानों में मुल्य मिलता है और वे सुत्रों के बजाई पहले सिदान्तों से व्यावसाई के बारे में सोच कर इसा करते हैं यह है पुस्तक स्टार्ट अप के बारे में एक कोर्ट से उत्वन होती है जिसे मैंने 2012 में स्टैनफोर्ट में पढ़ाया था कोलेज के कुछ सात्र विशेष्टाओं में बेहत कुशल बन सकते हैं लेकिन कई लोग कभी नहीं सीखते कि व्यावक गुनिया में उन कोशल के साथ क्या करना है कक्षा को पढ़ाने में मेरा प्रात्मिक लक्षय था कि मेरे चात्रों को अकाद्मिक विशेष्टा उद्वारा बनाई गए ट्रैकों से पर ये व्यावक भविशे में देखने के लिए मदद करें उन चात्रों में से एक ब्लैक मास्टर ने विश्टरत कक्षा नोट्स ले लिए जो कैंपस से बहुत दूर फैले हुए थे और जीरो टू वन में मैंने व्यापक दर्सकों के लिए नोट्स संसोजित करने के लिए उनके साथ काम किया है एसा कोई कारण नहीं है कि भविशे केवल स्टैनपोर्ड या कोलेज में या सिलिकोन वैली में ही है जब भी मैं किसी नोकरी के लिए किसी का साख्षात कर लेता हूँ तो मैं इस सवाल से शुरू करता हूँ क्या आप कोई ऐसा महतवपून सत्या जानते हैं जिस से बहुत कम लोग सहमत हो यह सवाल सुनने में आसान लगता है क्योंकि यह सीधा है असल में इसका जवाब देना बहुत मुश्किल है यह बोद्धिक रूप से कठिन है क्योंकि स्कूल में हर किसी को जो ग्यान सिखाया जाता है वह परिभासा पर निर्वर करता है और यह वग्यानिक रूप से भी कठिन है क्योंकि उत्तर देने का प्रियास करने वाला कुछ ऐसा कहेगा जो जारा पर सिद्ध नहीं है जिसे वो जानता है हम जानते हैं कि शानदार सोज दुरलब है लेकिन यह भी तो सच है कि साहस परतिभा की तुलना में कम नहीं होना चाहिए आम तोर पर मैं इस तरह के उतर सुनता हूं हमारी सेक्षन एक पर नाले तूट गई है और तत्काली से ठीक करने की जरूरत है या अमेरिका ऐसा धारन है या कोई भगवान नहीं है आदी आदी ये बुरे जवाब है पहला और दूसरा कतन सत्य हो सकता है लेकिन कई लोग पहले से ही उनके साथ सहमत है तीसरा उत्तर बस एक परिचित भहस को एक दरब ले जाता है एक अच्छा जवाब निमन लिखित जैसा हो सकता है अधिकांस लोग इसमें विश्वास करते हैं लेकिन सत्य इसके विविपरित है मैं इस अध्याय के बाद में अपना उत्तर दूँगा इस विरोदाबासी प्रशन का भविश्य के साथ क्या सबंद है सबसे कम शब्दों में इसका आर्थ यह है कि भविश्य बस आने वाले सभिक्षनों का एक सेट मातर है लेकिन भविश्य को विसिष्ट और महतोपूर वह बनाता है जो कि अभी तक गठिक नहीं हुआ है बलकि यह एक एसा समय होगा जब दुनिया आज से अलग दिखाई देगी इसका मतलब है कि अगर हमारे समाज में अगले सो वरसों तक कुछ भी नहीं बदलता है कोई भी भविश्य की सटीक भविश्यवानी नहीं कर सकता लेकिन हम दो चीजें जानते हैं कि कुछ अलग होने जा रहा है और यह आज की दुनिया का मूल है विरोदाबासी प्रशन के अधिकांस जवाब वर्तमान को देखने के विविन तरीके हैं अच्छे जवाब निकट हैं क्योंकि हम भविश्य का भविश्य जब हम महुश्य के बारे में सोचते हैं तो हम प्रगती की उमीद करते हैं वह प्रगती दो रूपों में होती है शेतिज या फोरी जेंटल प्रगती या व्यापक्द प्रगती का आर्थ उन चीजों की नकल बनाना है जो एक से इन तक काम करते हैं होरीजेंटल प्रगती की कल्पना करना आसान है क्योंकि हम पहले ही जानते हैं कि यह है कैसा दिखता है लंबवत या वर्टिकल प्रगती या गहन प्रगती का अर्थ है नई चीजें करना जिसे जीरो से एक तक जाना कहते हैं लंबवत प्रगती की कलपना करना कठिन है क्योंकि इसे किसी और चीज़ की आवशक काप होती है यदि आप एक टाइप राइटर लेते हैं और वैसे ही सो टाइप राइटर बनाते हैं तो आपने 36 यानि होरिजेंटल प्रगती की है यदि आपके पास टाइप राइटर है और आप वर्ड प्रोसेसर बनाते हैं तो आपने लंबवत यानि वर्टिकल प्रगती की है छोटे स्थर पर ख्षतीज प्रगती के लिए एक शब्द है वैस्वी करन इसके अंतरगत चीजें एक जगह बनती है और वे हर जगह काम करती है चीन वैस्वी करन का बेहतरीन उधारन है इसकी 20 साल की योजना आज के अमेरिका की तरह बनना है चीनी हर उस सामानिया सेवा की नकल बना रहा है जो विक्सित दुनिया में पहले से मौजूद है 19 सदी के रेल बार, 20 सदी के एर कंडिशनिंग और यहां तक की पूरे शहर भी वे चीजों को बनाने की प्रोसेस के कुछ स्टेप ही चोड़ते या बदलते हैं जैसे उधारन के लिए वे सीधे लेंड लाइन स्थापित किये बिना वाइरलेस पर जा रहे हैं आखिर में वे सभी की नकल ही तो बना रहे हैं टेकनोलोजी वर्टिकल प्रगती जीरो से एक का बेहतरिन उधारन है हाल के दसकों में सूचना प्रगती की टीवर प्रगती ने सिलिकोन वैली को सामन्य रूप से टेकनोलोजी की राजदानी बना दिया है क्योंकि कम्प्यूटर के लिए तकनीक सीमित होने का कोई कारण नहीं है उचित रूप से समझने के लिए चीजों को बनाने का कोई भी नया और बहतरिन तरीका तकनीक ही है क्योंकि वैस्वी करन और तकनीक प्रगती के दो भिन तरीके हैं इसलिए दोनों एक ही समय में या तो हैं या नहीं है उधारन के लिए वेश्विकर्ण और तकनीक ने सन 1815 से 1914 तक तेजी से विकास किया पहले विश्विकर्ण और किसिंजर की यातरा के बीच 1901 में चीन के साथ सबंदों को फिर से खोलने के प्रयास हुए उस समय चीन में तेजी से तकनीकी विकास तो हो रहा था लेकिन वेश्विकर्ण अभी ने के समान ही था 1901 के बाद हमने सीमित तकनीकी विकास के साथ तेजी से वेश्विकर्ण देखा है जो ज़्यदातर इन्फॉर्मेशन टेकनोलजी तक ही सीमित है वेश्विकर्ण के इस युग में हमारे लिए कलपना करना आसान है कि आने वाले दस्कों में अधिक एक रुपता और समानता आएगी यहां तक कि हमारी रोजमर्रा की भासा भी बताती है कि हम एक परकार से तकनीकी इतिहास के अंत में विश्वास करते हैं दुनिया के विभाजन से हमारा तात्परिया है कि तथा कथिद विक्सित और विकास सिल देशों में बटवारा विक्सित दुनिया के देश पहले से ही प्राप्त करने योग गैचीजों को प्राप्त कर चुके हैं और गरीब देश इन चीजों को पाने के लिए दोड़ लगा रहे हैं लेकिन मुझे नहीं लगता कि यह सच है विरोधाबाची प्रशन का मेरा जवाव यह है कि जादातर लोग सोचते हैं कि दुनिया का बविश्य वैस्वी करन द्वारा परिबाशित किया जाएगा लेकिन सचाई यह है कि प्रोधवी की अधिक माइने रखती है तक्निकी परिवर्तन के बिना यदि चीन अगले दो दसकों में अपने उर्जा उतपादन को दुगना कर देता है तो यह है इसके वाईयो परदुशन को भी दुगना कर देगा यदि भारत के लाकों परिवार अमेरिकियों की दिन्चरिया अपनाएगा और केवल अपने आपको पास्चात्य जिवन शैली से परिपूर्ण करने में लगा रहा तो परेणाम उनके वे परियावन के लिए विनाश्टारी होंगे दुनिया भर में धन बनाने के पुराने तरीकों को अपनाने से धन नहीं केवल विना से ही उत्पन होगा दुरलब संसादनों की दुनिया में नई तकनीक के विनाव वैस्वी करन ऐस्थाई है नई तकनीक कभी भी इतिहास की एक स्वेचालित विसेस्था नहीं रही है हमारे पूरवद, स्थेर, वे निन समाज में रहते थे जहां सब भलता केवल दूसरों की चीजों को जब्द करना माना जाता था उन्होंने धन कमाने के केवल कुछ ही नाम मातर के नए विकल्ब बनाए और लंबे समय तक वे उपाए एक ओसत व्यक्ति को कठिन जीवन से बचाने के लिए परियाप्त नहीं थे फिर लगबग दस हजार वर्सों बाद प्राचीन योग में क्रिशी, पवंचकी, मिट्टी के बरतन और सोल्वी स्ताबदी में एस्ट्रो लेप्स और फिर अजानक आधुनिक दुनिया ने 1760 के दसक में भाप इंजन के आगमन से लगबग 1970 तक निरंतर तक्निकी परिगती की परिणाम स्वरू हमारी किसी भी पीछली पीडी की कल्पना के मुकाबले हमें एक अमीर समाज विरासत में मिला है हमारे माता पिता और दादा दादी को छोड़कर कोई भी पीडी 1960 के दसक के अंत में जो सोचते थे कि यह प्रगती इसी तरह निरंतर चलती रहेगी वे उन्होंने उमीद की थी कि वे घर के लिए बहुत सस्ती विजली का उप्योग करेंगे और एक चार दिवसिय टूर बनाकर चंद्रमा पर छुट्टियां मनाएंगे पर वहन नहीं हुआ हमारे स्मार्टपोन हमें इस तठ्थे से भी विजलित करते हैं कि हमारे आसपास का परिवेश आजीब तरह से पुराना है केवल कंप्यूटर और संचार के मादेमों में नाटकिय रूप से सुधार हुए हैं इस्ता मतलब यह नहीं है कि हमारे माता पिता एक बहतरीन भविशे की कलपना करने में गलत थे बस वे तो केवल कुछ स्वेचालित होने की उमीद कर रहे थे आज हमारी चुनोती नई टेकनोलोजी की कलपना और निर्मान करना दोनों है जो बीस्वी स्ताब्दी की तुलना में एक्किस्वी स्ताब्दी को अधिक शांतिपूर और समरद बना सकते हैं स्टार्ट अप सोच नई टकनीक नए उदमियों से शुरू होती है जिसे स्टार्ट अप कहते हैं राजनिती में संस्तापक पिता से विज्ञान तक रोयल सोसाइटी से चेर फिल्ड सेमी कन्डेक्टर के व्यापार तक मिशन की भावना से जुटे लोगों के चोटे समूँ ने दुनिया को बहतर बनाने के उदेशे से काम किया और दुनिया को बहतर बना दिया इसके लिए सबसे आसान स्पस्टी करन नकारात्मक है बड़े संग्ठनों में नई चीजों को विक्षित करना मुश्किल है और इसे अपने आप करना भी मुश्किल है नोकर शाही पदा नुकरम दीरे दीरे बढ़ते हैं और लाबों को हानी से दूर रखते हैं दूसरी तरफ एक अकेला परतिवावान इंसान कला या साहिते के क्षेतर को तो बढ़ा सकता है लेकिन वह कभी भी पूरे उद्ध्यों को नहीं बना सकता है स्टार्ट अप इस सिद्धान पर काम करते हैं कि आपको सामान प्राप्त करने के लिए अन्य लोगों के साथ काम करने की जरूरत है लेकिन आपको भी इतना छोटा रहने की आफशक्ता है ताकि आप वास्तों में वह काम कर सकें सकारात्म करूप से परिवासित स्टार्ट अप उन लोगों का सबसे वड़ा समूँ है जिने आप एक अलग भवशे के निर्वान की योजना के बारे में समझ सकते हैं एक नई कंपनी की सबसे महत्वपून ताकप नई सोच है जो अपने सहेचरों को सोचने के लिए आवशक सोतंतरता प्रदान करती है यह है पूस्तक उन प्रशनों के बारे में हैं जिनके आपको उत्तर जानना चाहिए कि नई चीजों की खोज में सफल कैसे हुआ जाए ग्यान का कोई मैनुवल या रिकोर्ड नहीं है बलकि सोचने का ही अभ्यास है क्योंकि स्टार्ट अप को यही करना है प्रशनों से प्राप्त विचारों के मादें से व्यवसाई पर पुनर विचार करना वै उसमें आवशक बदलाव लाकर दुनिया के जीवन स्थर में बदलाव लाना धन्यवाद हिंडी ओडियो बुक डोट कॉन आईए चलते हैं अध्याई दो की ओर आपका दिन शुब हूँ अध्याई दो साल 1999 की तरह उत्सो मनाई हिंडी ओडियो बुक डोट कॉन यक्ष प्रशन वह कौन सा मैतव पून सकते हैं जिससे कुछ लोग सहमत हैं इस प्रशन का सीधा उत्तर दे पाना मुश्किल है सीधे उत्तर दें शुरुवात से शुरू करना आसान हो सकता है क्या सबी इस पर सहमत हैं व्यक्टियों में काम के प्रति पागलपन दुरलब है लेकिन समूहों पार्टियों वैराश्ट्रों में यह नियम की तरह काम करता है निच्छे ने पागल होने से पहले लिखा था कि यदि आप एक ब्रह्मपूर्ण लोग पर ये दालना की पहचान कर सकते हैं तो आप इसके पीछे छिपी हुई चीजों को पा सकते हैं यह एक विरोदावासी सकते है एक प्रारंबिक सकते पर विचार करें कंपनिया पैसे कमाने के लिए बनी है इसे खोने के लिए नहीं यह सोच स्पस्ट रखनी चाहिए लेकिन 1990 के उतरार्द में कई लोगों के लिए यह इतनी स्पस्ट नहीं थी जब तक कि किसी का भी उज विज्वल वविशे के लिए किया गया निवेश पूरी तरह डूब नहीं गया नई अर्थव्यवस्ता की परंपरिक ज्यान का आदिकारिक स्विकारियमत है कि छोटे छोटे लाव पैदल सैनिकों की तरह लावदायक होते हैं परंपरागत मानेता हैं कि केवल हमें नुक्स दिखाई देने लगे तब हमें मैदान नहीं छोटना चाहिए 1929 के बाद 90 के दसका इंटरनेट बूम सबसे बड़ा बुल्बुला था इसने टेकनोलोजी के बारे में हमारे सभी स्थापित विस्वासों को पूरी तरह तहस नहस कर दिया था स्पस्ट रूप से सोचने का पहला कदम यह है कि हम अधीद के बारे में क्या जानते हैं 90 के दसक का संख्षिप्ट इतिहास 1990 के दसक की एक अच्छी छवी है हम इसे एक समरग आशावादी दसक की रूप में याद करते हैं जो इंटरनेट बूम के साथ समापत हुआ लेकिन कई वर्सों तक यह हमारी आवसाद का कारण बना रहा 18 महिने के डोटकॉम सदमे के कारण हम एक दसक तक वैस्विक संदर्व से दूर ही रही थे नवंबर 1989 में बर्लिन के दिवार हटने के साथ 90 के दसक की शुरुआत उल्लास के साथ हुई यह अल्प कालिग था 1990 के मद्य तक सेयुक्त राजे अमेरिका में मंदी का दोर था तकनीकी रूप से ही मंदी मार्च 1919 में समापत हुई लेकिन इसकी गती धीमी थी और जुलाई 1929 तक बेरोज़गारी बढ़ती रही मैनुपेक्चरिंग सेक्टर भी पूरी तरह से पून और जीवित नहीं हुआ था सेवाक्षेतर की आर्थवे वस्ता में बदलाव लंबा और दर्दनाग था 1992 से 1994 के अंतर तक बहुत ही उदा सिंता का समय था इन दिनों केबल टीवी पर मातर सुमालिया में मरत अमेरिकी सैनिकों के समाचार ही प्रसारित होते रहते थे वेस्वीकर्ण और अमेरिकी प्रतिस परदा के बारे में चिंता और ज़्यादा तब होने लगी जब रोजगार का बहाव मेक्सको की तरब तेज हो गया इस निराशावादी माहूल ने ततकालिक राश्टपती बुस को कारेले से बाहर कर दिया और आस पे रोटकी 1992 में लगबग 20% अधिक मोटों से प्लोप्रिया जीत हुई साल 1912 में टियोडोर रुजवेल्ट के बाद यह तरतिय पक्स के उमिदवार के लिए सबसे अच्छी जीत रही लेकिन इस जीत के बाद जो निर्वान जैसे बैंड, तेज संगी और हीरोईन आदिकी और सांस्कृतिक आकरशन से भी आशा या आतव विश्वास परतिबिम्बित नहीं होता था सेलिकोन वैली भी सुस्त मैसूस कर रही थी जापान सेमी कंड़क्टर युद जीत रहा था यूजर फ्रेंडली वेब ब्राउजर ने होने की वज़ए से इंटरनेट अभी तक आशिक रूप से चल रहा था लेकिन इसका वानेजी कुप्योग 1992 के अंत तक परतिबंदित था जब मैं 1985 में स्टैनफोर्ड कहुंचा तब वहाँ पर कंप्यूटर साइंस की बजाई इकोनिमिक्स विशेज सबसे लोग प्रिये था विश्विद्यले परिसर में ज़्यादातर लोग तकनिकी क्षेतर को मूर्ख सापूर्ण यहां तक कि इसके बारे में बात करने वाले को गवार तक कह दिया जाता था लेकिन इंटरनेट ने सब कुछ बदल दिया मोजेग ब्राउजर को आधिकारिक तोर पर नॉम्बर 1993 में रिलीज कर दिया गया जिससे लोग नियमित इंटरनेट का प्रियोग करने लगे मोजेग नेट्सकेप में बदल गया जिसने 1994 के अंत में अपने नेविगेटर ब्राउजर को जारी किया बारा महिने के अंदर ही नेविगेटर इतना मशुहूर हो गया कि जनवरी 1995 में ब्राउजिंग बाजार के उप्योग को 20% से बढ़ा कर 80% कर दिया नेट्सकेप अगस्त 1995 में अपना IPO लाने में सक्षम हो गया था बले ही वहे अभी तक लाब दाइक स्तिती में नहीं था पांच महिने में ही नेट्सकेप के शेर का स्टोक भाव 28 डोलर से ही 144 डोलर परतिशेर तक बढ़ गया था अन्य तकनीकी कंपनिया भी तेजी से बढ़ रही थी याहू अप्रेल 1996 में 848 मिलियन डोलर की वैलिवेशन के साथ सारवजनिक हो गया एमेजोन की कीमत मई 97 में 438 मिलियन डोलर थी 98 के वसन तक प्रतेग कंपनी के शेरों की कीमत चोगुनी से भी अधिक हो गयी अनेक मार्केट क्रिटिक्स ने गयर इंटरनेट कंपनियों के मुकावले इंटरनेट कंपनियों की कमाई और राजसों के गुणांकों पर सबसे ज़ादा सवाल उठाया अब यह निशकर्ष निकालना आसान था कि बाजार पागल हो गया था निशकर्ष समझ में आया लेकिन कलत समय पर डिसंबर 1996 में बुलबुले फटने से तीन साल पहले फ्रेड चेर्मेन एलन ग्रीन स्पैन ने चितावनी दी थी कि अनावशक रूप से बढ़ी होई एसेट वेल्यू तरकिन अधिक्ता हो सकती है टेक्नोलोजी के निवेशक उत्सा में थे लेकिन यह स्पस्ट नहीं था कि वे कितने तरकिन थे यह जानना बहुत आसान है कि उस समय बाकी दुनिया में चीजें बहुत अच्छी तरह से नहीं चल रही थी पूरवी ACI विदिय संकत जुलाई 1997 में आया क्रोनी पूंजीवान और भारी विदेशी करज ने थाई, इंडोनेशियाई और दच्छिन को यह अर्थवे वस्ताओं को उनके गुटनों के बल बैठा दिया था अगस्त दोजाराट में रूबल संकत उबरकर सामने आया जब रूस ने पुवाने राजकोशिया गाटे से छेड़ छाड़ की उसने अपनी मुद्रा को गठा दिया और अपने करज समय पर नय चुकाने के कारण डिफाल्टर हो गया अमेरिकी निवेशक पूरी तरह पर बाद अर्थ व्यवस्ता को लेकर डरे हुए थे डाउ जोंस और योगित सूचकांक उसत दिनों के मुकावले दस प्रतिसत से भी अधिक किर गया था लोगों का चिंतित होना स्वभाविक था रूबल संकट के कारण लोंग टरम कैपिटल मैनेजमेंट एक अत्यदिक लिवरेज यूजर हेस फंड अस्तितों में आया 1998 के उत्राद में LTMC 4.6 बिलियन बचाने में कामियाब रहा और पेड ने बड़े पैमाने पर बेलव प्राप्ट कर और ब्यास दरों में कमी कर सिस्टमिक आपदा को रोकने के प्रियास किये यूरोप इसे बेहतर तरीके से मैनेज नहीं कर पाया जनवरी 1999 में बड़े संदे और उदासिंता के समय में यूरो को लौंच किया गया यूरो की कीमत अपने जनम यानि व्यापार के पहले दिन 1.19 डोलर हो गई थी लेकिन 2 साल के भीतर यह 0.83 डोलर का रह गया था साल 2000 के मद्दे में जी सेवन सेंटरल बैंकरों को इसे मल्टी बिलियन डोलर के हस्ट शेप के साथ आगे बढ़ाना पड़ा तो सितंबर 1998 में में शुरू होने वाले अल्पकालिन डोटकाम भूम की प्रस्ट भूमी एक एसी दुनिया थी जिसमें कुछ भी काम नहीं कर रहा था पुरानी अर्थव्यवस्ता वैस्वी करन की चुनोतियों का सामना नहीं कर सकी काम करने के लिए कुछ जरूरी था और वह भी बड़े प्रेमाने पर काम करने के लिए भविश्य सभी के लिए बहतर होगा एप्रतेक्स प्रमान से इंटरनेट की नई अर्थव्यवस्ता आगे के लिए एक मातर रास्ता था सितंबर 1998 में से मार्च 2000 तक का पूम सितंबर 1998 में से मार्च 2000 तक केवल 18 महिने तक ही डोट कॉम उल्लास पागलपन के स्थर तक था इसे हम सिलिकोन वैले की सोने की दोड कह सकते हैं हर जगे पैसा था और उच्छा जनक लोगों की कोई कमी नहीं थी हर हपते दरजनों नए स्टार्ट अप ने सबसे भविया लांचिंग पार्टी देने की परतिस परदा की लेकिन पेपर करोड़ पती हजारों डॉलर के डिनर बना रहे थे और अपने स्टार्ट अप के शेरों के साथ बुगदान कर रहे थे कभी कभी यह काम भी कर जाता था लोगों के जूंड बड़ी पगार वाली अच्छी नोपरियां चोड श्टार्टम में शामिल हो रहे थे एक चात्र जो मुझे पता था कि 1999 में छै अलग अलग कमपनियों को चला रहा था आम तोर पर इसे 40 वर्षी असना तक होने के बाद एक बार में आदे दरजन कमपनियों को शुरू करने के लिए पागल माना जाता है लेकिन 90 के उत्रार्द में लोग विश्वास कर सकते थे कि यह एक विजेता उद में था सभी को यह पता होना चाहिए था कि बूम एस्तिर था सबसे अधिक सफल कमपनियां एक तरह के एंटी विजनस मॉडल को गले लगाने लगी थी जहां वे पैसा खो देते थे जैसे संगीत बजने पर लोगों को नाचने के लिए दोश देना तरक हिन लगता है वैसे ही यह तरक इंतावी तरक संगत थी कि अपने नाम के पीछे डोट कोम जोड़ने से रातो रात आपका मुल्यत दोगों ना हो सकता है पेपाल बूम जब मैं 1999 में पेपाल चला रहा था तो मैं अपने कामों से डर गया था इसलिए नहीं कि मैं अपनी कमपनी में विश्वास नहीं करता था लेकिन इसा लग रहा था कि यहां पर हर कोई हर किसी पर विश्वास करने को तैयार था जहां भी मैंने देखा लोग कमपनी शुरू कर रहे थे और कमपनीों को बंद कर रहे थे एक परिचित विक्ति ने मुझे बताया कि कैसे उसने अपनी कमपनी को शुरू करने से पहले अपने बेडरूम से IPO की योजना बनाई थी उसे यह बिल्कुल भी अजीब नहीं लगा इस तरह के बतावर्ण में सैदान्तिक रूप से अभिने करना संकी लग रहा था कम से कम पेपाल के पास तो एक उप्यूक्त बड़ा मिशन था हम अमेरिकी डोलर की जगए एक नई इंटरनेट मुद्रा बनाना चाते थे हमारा पहला उत्पाद लोगों को एक पाम पीडिये से दूसरे में पैसे बेजना था इस विचार को दस सबसे खराब व्यवसाइक विचारों में से एक चुना हालांकि पत्रकारों को छोड़कर उस उत्पाद के लिए किसी का भी कोई उप्योग नहीं था पाम पीडिये अब भी एलोग प्रिये ही थे इसकी जगे एमेल पहले से ज़्यादा परसलन में था इसलिए हमने एमेल के दौरा पैसे बेजने और प्राब्ट करने का एक तरीका अपनाने का फैसला किया 1999 के आन्त तक हमारे एमेल से बुगतान के उत्पाद थे अच्छी तरह से काम करना शुरू कर दिया कोई भी हमारी वेब साइट पर लोगिन कर सकता है और आसानी से पैसे ट्रांसपर कर सकता है लेकिन हमारे पास प्रियाप्त गरहत नहीं थे विकास धीमा था और खर्च बढ़ गई पेपाल के काम करने के लिए हमें कम से कम दस लाग उप्योग करताओं के वल्यूम को अपनी ओरा कर्शित करने की आवशकता थी अगर विध्यापन किया जाए तो इसकी लागत कमाई से ज़्यादा थी बड़े बैंकों के साथ करार पर भावी नहीं हो रहे थे इसलिए हमने लोगों को साइनप करने के बगले में कुछ बुग्धान देने का फैसला किया हमने नई गरहक को शामिल होने के लिए दस डॉलर दिए और जब भी उसने किसी मित्र को साइनप करवाया तो हमने उन्हें रेफ्रल के तोर पर दस डॉलर ओर दिए इस से हमें सेंकड़ों हजार नए ग्रहक मिले जिनकी उरधी दर गुनात्मक थी बेशक इस तरह से ग्रहक बनाने की रणनी थी अपने आप में खर्चिली वै आई सुरक्षित थी जब आप लोगों को अपने ग्रहक बनने के रूप में बुक्तान करते हैं तब गुनात्मक उरदी के साथ साथ आप अपनी सरंसना लागत को भी बढ़ा लेते हैं। उस समय यह ऐसा मन्य लागत समान्य थी लेकिन हमने सोचा कि हमारी बढ़ी लागतें कम थी। एक बड़े कश्टमराधार के बाद पेपाल ने ग्राकों के लेंदेन पर एक छोटा सा स तुलक लगाकर अपने लाग के लिए एक आसान वे बहतरिन रास्ता निकाल लिया था। हम जानते थे कि हमें उस लक्षे तक पहुँचने के लिए और अधित दनाश्य की आफशक्ता होगी। हम यह भी जानते थे कि बून खत्म हो रहा था। चुकि हम आने वाले बुरे समय में व्यावसाई को जारी रखने के लिए अपने मिशन में निवेश्कों के विश्वास की अपेक्शन नहीं कर सकते थे। इसलिए हम धंज उटाने के लिए तेजी से काम कर रहे थे। 16 फरवरी 2000 को वाल स्टेज जनरल ने हमारे वाइरल विकास की सराना करते हुए एक कहानी सुनाई और इन्वेस्टर्स को सुझाओ दिया कि पेपाल की कीमत 500 मिलियन डॉलर के पार थे ही। हमने अगले महीने 100 मिलियन डॉलर जुटाई हमारे मुखे निवेस्टर्स को ने जनरल के मुल्यांकन को आधिकारिक रूप में स्विकार कर लिया। अन्य निवेसक निवेस की जल्दवाजी में थे एक डक्षन कोरियाई फरम ने बिना पहले कोई सोदेवाजी किये या किसी दस्तावेस पर हस्ताक्सर किये बिना मुझे 5 मिलियन डॉलर वायर किये थे। जब मैंने पैसे वापस करने की कोशिश की तो उन्होंने मुझे नहीं बताया कि इसे कहां भेजना है। मार्च 2000 में जब हमने अपने आपको मार्केट में स्तापित कर भेजना शुरू किया तब इसमें पेपाल को सफलता मिलने शुरू हो गई थी। जैसे ही हमने सोदे की डील फाइनल करना शुरू किया तब गूम का बुलूला फट गया। सीख सिखी। नासडग मार्च 2000 के मद्धे में अपने चरम सुचकांग 5048 पर पहुंच गया और फिर अपरेल के मद्धे में यही सुचकांग 3321 तक गिर गया। जब अक्टूवर 2002 में यह सुचकांग 1114 पर पहुंचा तब देश ने 90 के दसक के तकनिकी आशावाद के खिलाब किये गई बाजार के पतन की व्याख्या को सही माना। कार्नुकोपियन उमीद के अनुसाद इस यूग को मुर्ख लालत के यूग का पुने लेवल लगा दिया गया और इसे स्थाई माना गया। हर किशे ने भविशे को मौलिक रूप से एनिस्चित्ता के रूप में मानना सिखा और योजनाओं को तिमाईयों के बजाई वर्सों में मापा जाने लगा। वैस्वी करण ने भविशे की आसा के रूप में टेकनोलोजी को बदल दिया। 1990 के प्रोम ब्रिक टूप क्लिक विचार ने उम्मीद के अनुसार काम नहीं किया। निवेशक इंटो यानि हावास और ब्रिक्स यानि वैस्वी करण पर वापस लोट गए। नतीजा इस बार रियल इस्टेट के रूप में एक और भूम का फुल हुला। सिरिकोन वैली में पसे उद्मियों ने डौटकाम दुरगतना से चार बड़े सबक सीखे जो आज भी व्यापारी वर्ग को मार्क दर्शन देते हैं। पहला ब्रद शील प्रगती करें। बड़े लक्षों ने भूम के बुलबुले फुलाए इसलिए उन पर जाला निर्बन नहीं होना चाहिए। कोई भी जो कुछ महान करने में सक्षम होने का दावा करता है वह संदे में होगा। और जो भी कोई दुनिया को बदलना चाहता है वह अधिक विनमर होना चाहिए। छोटे वरद्शिल कदम एक मातर सुरक्षित मार्ग है। दूसरा नरव वैद लचिले रहो। सभी कंबनियों को हर समय लचिला होना चाहिए। आपको पता नहीं होता कि आपका व्यवसाई क्या करेगा और योजना बनाना ठकाऊ वे कठिन काम है। इसके बजाए आपको चीजों को पुन्रावर्ती करने की कोशिश करनी चाहिए। और उदमिता सीलता को जीरो से शुरू करना चाहिए। तीसरा, परतियों गिता में सुधार करें। समय से पहले एक नया बाजार बनाने की कोशिश मत करो। आपके पास एक वास्तविक व्यवसाई है। यह जानने का एक मातर तरीका है कि पहले से ही मौजूद ग्राहक से शुरुवात करना है। इसलिए आपको सफल परतिस परदियों द्वारा पहले से पहचाने जाने योग्य उत्पादों में सुधार करके अपने कंपनी का निर्मान करना चाहिए। चोथा, उत्पाद पर ध्यान के अंदिरित करें, बिक्री पर नहीं। यदि आपके उत्पाद को बेशने के लिए विग्यापन या सेल्स पोर्ज की आवशकता है, तो यह प्रयाप्त नहीं है। नई तकनीक मुख्य रूप से उत्पाद के विकास से संबंदित होती है। वित्रण के बारे में नहीं। किरावट के दोर में विग्यापन या प्रयाप्त होते हैं, इसलिए के वल टिकाओं तकनीक ही असल विकास है। ये सबग स्टार्ट अप दुनिया में सिधान्त बन गई है। जो लोग उन्हें अंदेखा करेंगे, उन्हें साल 2000 में आने वाली प्रोदोगी की दुरुगटना को आमंतरित करने वाला माना जाएगा। और फिर भी इसके विपरित सिधान्त शायद अधिक सही है। पहला तुच्छता से साहस का जोखिम उठाना बेहतर है। तूसरा योजना नए होने के तुलना में खराब योजना बेहतर है। तीसरा परतिस पर्दी बाजार लाग कम करते हैं। चोथा बिक्री उतनी ही महतोगून है जितने की उतपान। यह सच है कि प्रोदोगिकी में एक बबल था। नब्बे का उतराब्द अभिमान करने का समय था। लोग जीरो से एक तक जाने में विश्वास करते थे। लेकिन वास्तों में बहुत कम स्टार्ट अप वहां पहुंच रहे थे। और कई लोग इसके बारे में केवल बात ही करते थे। लेकिन लोगों ने सोचा कि कुछ नए करने से तो अच्छा है कि कुछ करने के तरीके खोजे जाएं। मार्च 2000 का बाजार अपने उच्छ सिखर पर था। कम स्पष्ट लेकिन अधिक महतफूर्ड यह सपलता की चोटी भी थी। लोगों ने इसमें वहुष्य द किया। हमें अभी भी नई तकनिक की आवशक्ता है और हमें इसे पाने के लिए कुछ 1999 की अभीमानी शहली और उत्सा की भी आवशक्ता होगी। अगली पीडी की कमपनियों का निर्मान करने के लिए हमें दुरुगणना के बाद बनाए कई वाच डोग जैसे सुभाव को त्यागना होगा। इसका मतलब यह नहीं है कि वीपरित विचार स्वेचालित रूप से सत्य है। इसके बजाए खुद से पूछें। व्यवसाई के बारे में आप जो कुछ जानते हैं वह पिछली गर्दियों के गलत प्रतिकरियों के रूप में आकार लेते हैं। अभी तक का स्वार यह है कि हमेशा भीड का विरोत नहीं करना चाहिए बल्कि खुद के लिए भी सोचना चाहिए। धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक.com आईए चलते हैं अध्याए तीन की ओर। आपका दिन शुब हो। अध्याए टीन हिंदी ओडियोबुक.com काम्याब कमपनियां अलग दिखती हैं। हमारे विरोधा वासिव प्रशन का व्यवसाइक संसकर्ण यह है कि कोई बड़ी कमपनी अपनी इमेज की इमारत क्यों नहीं बना रही है। यह सवाल दिखने में कठिन है क्योंकि आपकी कमपनी अधिक मुल्यवान होने के बावजूद अधिक वैल्यू बना सकती है। केवल वैल्यू बनाना प्रयाप्त नहीं है। आपको अपने द्वारा बनाए गई कुछ मुल्यों को भी अपनाने की आवशकता है। इसका मतलब यह है कि बहुत बड़े वैवसाई भी खराब वैवसाई हो सकते हैं। जो कम धन लेकिन लाव अधिक कमा रहा था। गूगल ने 2012 में एरलाइन्स की 160 बिलियन डोनर कमाई के मुकावले 50 बिलियन डोनर कमाई यानि अपने रेविन्यू का 21 परसेंट लाव कमाया। एरलाइन उध्यों के लाव मार्जिन से 100 गुना अधिक। गूगल अकेला इतना पैजा कमाता है जो अमेरिका की सभी एरलाइन्स के से 100 गुना अधिक है। एरलाइन्स एक दूसरे के साथ प्रतिस पर्दा करते हैं लेकिन गूगल अकेले खड़ा है। आर्थ सास्तरी अंतर को समझाने के लिए दो सरलिकर्थ माडल का उप्योग करते हैं परफेक्ट कमपिटिशन और मोनोपली। परफेक्ट कमपिटिशन को अर्थ सास्तर में आजर्च और डिफाल्ट स्तिती दोनों ही माना जाता है। जब प्रतिस्पर्धी बाजार संतुलित हो, तब उत्पादक अपूरती और उब बागता मांग समान होते हैं. प्रतिस्पर्धी बाजार में प्रतेक कंपनी समान मुले पर अपने उत्पादों को बेचती है, चुनकि किसी फर्म के पास कोई मार्केट पा़र नहीं है. में प्रवेस करेंगी आप उर्ती में वरदी करेंगी कीमते नीचे गिराई जाएंगी और इस तरह वो गुनाफे खत्म हो जाएंगी जो उन्हें पहले मिल रहे थे यदि बहुत से कंपनिया बाजार में प्रवेस करती हैं तो उन्हें नुकसान का सामना करना पड़ेगा कोई भी कंपनी आर्थिक लाब नहीं कमा सकती। मोनोपली परफेक्ट कंपिटिशन से एकदम वीपरीध है। परतिसफर्दी कंपनी को अपना सामान बाजार के द्वारा निर्धारित मुल्या पर वेजना पड़ता है। लेकिन मोनोपली बाजार का मालिक है। इसलिए यहें अपनी कीमतें खुद निर्धारित करता है। चुकि इसमें कोई परतिसफर्दा नहीं है। इसलिए इसके उत्पाद की मात्रा वेमुल्य तालमेल पर रहते हैं। जो इसके मुनाफे को हमेशा जादा रखते हैं। एक अर्थ सास्त्री को परतेक मोनोपली एक जैसी दिखाई देती है। भले ही यहें नियमों के अनुसार काम करके विवेक पूर्ण रूप से परतिदवंदियों को स्मप्त करता है। और सिर्ष पर रहकर अपना रास्ता खुद बनाता है। इस पुस्तक में हम आवैद या सरकारी पक्षपात की बात नहीं कर रहे हैं। मोनोपली से हमारा मतलब है कि कोई कमपनी वह सामान या सेवा परदान करें जिसे कोई दूसरा निकट वविश्य में उपलब्द नह करवा सके। जीरो से एक तक जाने का गूगल सबसे अच्छा उधारन है। सर्चिंजन के क्षेतर में साल दो हजार के दसक के आरंब से कोई भी इसका कम्पिटिटर नहीं है। यह निश्चित रूप से माइक्रोसोफ और याहू से अलग है। अमेरिकियों ने समाजवादी सोच, कमाई के बारे में सोच से हमें बचाने के साथ-साथ परतिसपरदा का मिधख दिया है। असल में पूंजी वाद और परतिसपरदा इससे विपरित है। पूंजी वाद पूंजी के संचेपर आधारित है। लेकिन पूर्ण परतिस परदा के तहप सभी मुनाफे निम्न हो जाते हैं। उद्मियों के लिए सबक सपस्ट है। यदि आप स्थाई मुल्यवान व्यावसाई बनाना चाहते हैं। तो पहले से ही परिबाशित कमोडिटी व्यावसाई ने बनाएं। वास्तों में दुनिया कितनी मोनोपोलिटिक्स है, वास्तों में कितनी कम्पिटिटिव है, यह कहना मुश्किल है। क्योंकि इन मामलों में हमारी आम सोच उल्जनवरी है। बाहर से देखने वालों को सभी व्यवसाई समान दिखाई दे सकते हैं। इसलिए उनके बीच केवल छोटे अंतर को समझना आसान है। लेकिन वास्तों इता उससे कहीं अधिक दुई आधारी है। सही परतिसपर्दा और एकादिकार के बीच एक बड़ा अंतर है। और अधिकांस व्यवसाई आम तोर पर किसी एक के ज़्यादा करीब होते हैं जो हम आम तोर पर महसूस करते हैं। ब्रहमानेक तरीकों से बाजार की स्थित्यों का वर्डन करने के पूर्वा ग्रह से आता है। दोनों एकादिकारियों और प्रतियोगियों को सच्चाई की और जुगाओ के लिए प्रोचसाहित किया जाता है। एकादिकार जूट बोलता है। मोनोपली करने वाले खुद को बचाने के लिए जूट बोलते हैं। वे जानते हैं कि अगर उनके इस एकादिकार के बारे में ज़्यादा बात की जाए तो ओडित, खातों की जांच और अन्य तरीके के कागजी हमले किये जा सकते हैं चुकि वे चाहते हैं कि उनके मौनोपली मुनाफ़े को निरंतर जारी रखा जाए वे अपने एकादिकार को छिपाने के लिए जो कुछ भी कर सकते हैं आम तोर पर अपने परतिस परदा के शक्ति का प्रियोग करके भी कर सकते हैं इस बारे में सोचें कि गूगल अपने व्यावसाई के बारे में कैसे बात करता है यहें निश्चित रूप से मोनोपली करने का दावा नहीं करता लेकिन क्या यहें मोनोपली करता है खेर यहें निर्वर करता है मोनोपली में गूगल मुख्य रूप से एक सर्च इंजन है मई 2014 तक इसका सर्च बाजार लगवग 68% था इसके निकतम पतियोगियों माइक्रोसोप्ट और याहू का सर्च मार्केट करमशे 19% और 10% था यदि आपको यह परियाप्त प्रवावशाली नहीं लगता है तो इस तर्थे बर विचार करें कि गूगल शब अब एक क्रिया के रूप में ओक्सपोर्ट अंग्रेजी शब्द कोस में आधिकारिक रूप से शामिल हो गया है बिंग के साथ भी यही होने जा रहा है माल लीजी हम कहते हैं कि गूगल मुख्य रूप से एक विग्यापन कमपनी है इससे चीजों में बदलावा जाएगा यूए सर्च इंजन विग्यापन बाजार सालाना 17 बिलियन डोलर का है ओनलाइन विग्यापन 37 बिलियन डोलर सालाना है पूरा यूए स विग्यापन बाजार 500 बिलियन डोलर है और वेस्विक विग्यापन बाजार 495 बिलियन डोलर का है तो अगर गूगल ने पूरी तरह से यूए सर्च इंजन विग्यापन का एका दिकार किया है तो यह वैस्विक विग्यापन बाजार का सिर्फ तीन पॉइंट चार परसेंट होगा इस तरह से ही गूगल विश्व परतिस परदा में एक छोटे से खिलाडी की तरह दिखाई देगा क्या होगा यदि हम गूगल को एक प्रोदोवी की कंपनी के रूप में दिखें यह कापी सही भी लगता है अपने सर्च इंजन के अलावा गूगल दरजनों अन्य सोफ्टेर उत्पाद बलाता है रोबोटिक कारें अंड्रोइट फोन आदी लेकिन गूगल के राजसों का 95% सर्च विग्यापनों से आता है इसके अन्य उत्पादों ने 2012 में सिर्फ 2.35 बिलियन डॉलर की कमाई की जो कि इसके तक्निकी उत्पादों का केवल एक प्रतिशत है चोंकि ओबोगता तक्निक बाजार दुनिया वर में 964 अरब डॉलर का है इसलिए गूगल 0.24% से भी कम काम मालिक होगा अगर एक अधिकार को छोड़ दे तो गूगल कुद को एक और तक्निकी कमपनी के रूप में तयार करे तो इसे सभी प्रकार के कामों से ध्यान अटाना पड़ेगा प्रतिश परदी जूट गैर एक अधिकारवादी इसके विपरित जूट बोलते है हम अपने सुमय के खेल में हैं जिसके हम रैफरी हैं इंटर्प्रेनर्स परतिश परदा के पैमाने को हमेशा कम करके पक्षपात पूर्ण व्यवहार करते हैं लेकिन यह स्टार्ट अप की सबसे बड़ी गलती है गातक प्रलोबन आपके बाजार को बेहत संकिर्ण रूप से वर्णित करता है ताकि आप इस पर परिवासा के अधार पर खावी हो सकें माल लीजिए कि आप एक रैस्तरा शुरू करना चाहते हैं लोपालो आल्टो में बिटिश खाना बनाता है यह काम पूरी मार्केट में कोई और नहीं कर रहा है बिटिस पोजन के लिए विसेश बाजार हो क्या होगा यदि सामान्य बाजार पालो आल्टो रैस्तरा बाजार ही हो और क्या होगा यदि आसपास के शहरों में सभी रैस्तरा इसी बाजार का हिस्सा हो ये कठिन प्रशन है लेकिन बड़ी समश्या यह है है कि आपको इसकी कोई आफशक्ता नहीं है कि आप सभी से यही प्रशन पूछें जब आप सुनते हैं कि अधिकतर नए रेस्तरा एक या दो वर्सों में फेल होकर बंध हो जाते हैं तो आपके मन में एक विचारा आता है कि आपका रेस्तरा और से कैसे अलग है आप लोगों को यह समझाने का प्रियास करेंगे कि आप इन सब से कैसे अलग हैं और यह आपके साथ नहीं होने वाला साल दो हजार एक में पेपाल के मेरे सैकर्मी और मैं अक्सर कास्तरो स्ट्रीट की माउदेन वियों में दोपेर का बोजन करने जाते थे यहां पर भारतिये, शूशी और बर्गरादी सभी परकार के बोजन थे इस रेस्तरा में उत्तर भारतिये और दक्षन भारतिये जैसे बोजन की स्ट्रेनिया भी थी यहां पर सस्ता और महगा सभी तरह के बोजनवी कल्प थी परतिस पर दिस्तानिय रेस्तरा बाजार के वीपरी पेपल उस समय दुनिया की एक मातर एमेल अधारित पेमेंट कमपनी थी हमने कास्त्रो स्ट्रीट के रेस्तरा की तुलना में कम लोगों को नोकरी पर रखा था लेकिन हमारा व्यवसाय उन सभी रेस्तराओं के तुलना में अधिक कमाता था एक नया दक्षिन भारतिय रेस्तरा शुरू करना ऐसे बनाने का एक मुश्किल तरीका है यदि आप परदिस परदी वास्तिक्ता को देखते हैं और चोटे-चोटे कारणों पर ध्यान के अंधित करते हैं तो शायद आपका व्यवसाय बने रहने की संभावना नहीं के बराबर होगी रचनात्मक उद्योग भी इसी तरह से काम करता है कोई पटकता लेका की है स्विकार नहीं करना चाता कि उसकी नई फिल्म की स्क्रिप्ट पहले से ही कहीं पर लिखी जा चुकी है इसके बजाए नई पिच यह है यह फिल्म पूरी तरह से नई तरीकों से वै विभिन रोमान्सक कारणामों से भरी होई है यह सच भी हो सकता है गैर एका दिकारवादी अपने बाजार को विभिन छोटे छोटे बाजारों के रूप में परिवासित करके अपने सीक्रेट्स को बताने में अती करते हैं इसके विपरीत मोनोपली करने वाले अपने बाजार को कई बड़े बाजारों के संग के रूप में तैयार करके अपने एकादिकार को छिपाते हैं। एक एकादिकारवादी संग की कहानी वास्तों में कैसी दिखती है। साल 2011 की कांगरे सुनवाई में गूगल चेर्मेन एरिक स्मिट की गवाही के एक बयान पर विचार करें। हम एक बेहत परतिसपर्दी मावल में काम करते हैं जिसमें जानकारी पाने के लिए उप बोगताओं के पास कई तरह के विकल्प मुझूद हैं। पी यार से अनुवादित साधी भाषा में। कूगल एक बड़े तालाब में एक चोटी मसली है। हमें किसी भी समय पूरी तरह से निगल लिया जा सकता है। हम वह मोनोपली नहीं हैं। जिसे सरकार डोन रही है। कुरूर लोग। परतिस परदी व्यावसाई के साथ समश्या मुनाफे की कमी से भी परे है। कल्प ना कीजिए कि आप माउंटन व्योके उस रेज्टरा को चला रही है। आप अपने दरजनों परतिस परदियों से अलग नहीं है। इसलिए आपको खड़े रहने के लिए कड़ी मेहनत करनी है। यदि आप कम मारजन के साथ अच्छा बोजन देते हैं तो आप शायद करमसारियों को सेलरी का बुगतान भी नहीं कर सकें। और आपको अपनी पूरी ताकत लगाने की आफशक्ता होगी। यही कारण है कि छोटे रेस्टरा ने दादी को रजिस्टर में काम करने और बच्छों को पीछे वरतन दोने के लिए रखा हुआ है। रेस्टोरेंट सबसे उंचे रेटिंग वाले पाइदान पर भी बेहतर परफॉर्म नहीं कर पाते हैं। जहां मिशेलिन के स्टार सिस्टम जैसी समिक्षा और रेटिंग वे तेज कम्पिटिशन के संस्कृति के माहुल को बना जा है। मिशेलिन ने अपने रेटिंग पर करार रखी लेकिन 2003 में लोईजो ने खुद को माल डाला। जब एक परतिसपर्दी फ्रांसेसी डाइनिंग गाइड ने उनके रेस्तरा को डाउन ग्रेड किया। परतिसपर्दी परिस्तितिक तंतर लोगों को कुरूरता करने या मोत को गले लगाने की और धकेल देता है। गूगल की मोनोपली अलग तरह की है। चुकि इसे किसी के साथ परतिसपर्दा करने की चिंता करने की आफशिक्ता नहीं है। इसलिए इसके करमचारियों, इसके उत्पादों और पूरी दुनिया पर इसके प्रभाव की देखवाल करने के लिए व्याफ़त तरीके हैं। गूगल का आदर्स वाक्य है। बुरा मत बनो। यह एक प्रांडिंग चाल है। यह यूँ कहें कि यह एसा व्याफ़ाई है जो नहीं टिकता वह अपने अस्तितों को खत्रे में डाल कर सफल रहा है। व्याफ़ाई में पैसा महतोपूर है या पिर यह सब कुछ है। एका दिकारवादी पैसे कमाने के अलावा अन्य चीजों के बारे में सुचते हैं। गैर एका दिकारवादी एसा नहीं कर सकते। परफेक्ट कमपिटिशन में व्याफ़ाई आज के मारजिन परकेंदरित होता है। यह संबवते लॉंग टरम फ्यूचर के लिए योजना नहीं मना सकता। रोजना की मारा मारी से केवल एक चीज़ व्याफ़ार को खड़ा रहने ते सकती है। वो है केवल मोनोपली लाव। मोनोपली पूंजी बाद सब के लिए आंटरिक मोनोपली अच्छी है। लेकिन बाहर के बारे में क्या? क्या समाज के बाकी हिस्सों में बुरे लाव आते हैं? असल में हाँ। लाव क्राकों के पर्ष से बाहर आते हैं और इसलिए मोनोपली दूद कारने लाइक है लेकिन केवले इसी दुनिया में जहां कुछ भी नहीं मदलता है एक स्थिर दुनिया में मोनोपली सिर्फ एक कमाई का तरीका है यदि आप किसी चीज़ के लिए बाजार को अपने गेरे में लेते हैं तो आप कीमत को बढ़ा सकते हैं दूसरों को आप से खरीगने के अलावा दूसरा कोई विकल्प नहीं होगा मशूर बोर्ड गेम के बारे में सोचें खिलाडी खिलाडियों के आसपास कुमते हैं बोर्ड कभी नहीं मदलता है एक बेतर परकार की रियल इस्टेट की खोज करके जीतने का कोई तरीका नहीं है गुणों के मुल्य हर समय तै किये चाते हैं इसलिए आप उन्हें अपनाने की कोशिश कर सकते हैं लेकिन जिस दुनिया में हम रहते हैं वहेक कतिशील है नई और बहतर चीजों का आविश्कार करना संभव है क्रियेटिव एका दिकारवादी दुनिया में नई खोजों के दौरा ग्रहाकों को अधिक विखल्प देते हैं समाज के बाकी हिस्सों के लिए ही नहीं बलकि वे इसे बहतर बनाने के लिए एक शक्तिसली इंजन की तरह काम करते हैं यहां तक की सरकार भी यह जानती है यही कारण है कि इसके विभागों में से एक नई आविश्कारों को पेटेंट देकर मोनोपली बनाने के लिए कड़ी मेहनत करता है और दूसरा उन पर एविस वसनिया मामलों पर मुगदमा चला कर शिकार करता है यह पुछना संभव है कि किसी को भी मोबाइल सोफ्टे और डिजाइन की तरह कुछ सोचने के लिए वास्तों में कानोनी रूप से लागू करने योग्य एक अधिकार से सम्मानित किया जाना चाहिए लेकिन यह स्भस्ट है कि आईफोन डिजाइन उत्पादन और विपणन से एपल के मोनोपली लाग की तरह कुछ अधिक लाग पैदा करने का इनाम करत्रिम नहीं है कराकों को वास्तों में स्मार्टपोन प्राप्ट करने के लिए ज़्यादा पैसों का बुगतान करने का विकल्प था जिसने वास्तों में काम किया नए एकादिकार की गती सिल्टा स्वें बताती है कि पुराने एकादिकार इनोवेशन क्यों नहीं करते हैं एपल के आई यूएस के उसाथ मोबाइल कम्प्यूटिंग के जनम ने माइक्रोसोप्ट के दसक के लंबे ओप्रेटिंग सिस्टम वर्चसों को नाटकिय रूप से कम कर दिया है इससे पहले 60 और 70 के दसक में IBM ने हाडवेर मोनोपली को माइक्रोसाफ्ट के सोप्टवेर मोनोपली द्वारा पीछे छोड़ दिया गया था बीच्वें स्ताबदी में AT&T के पास टेलिपोन सेवा पर मोनोपली थी लेकिन अब किसी को भी किसी भी प्रदाता से सस्ती सेलपोन योज ना मिल सकती है यदि मोनोपली व्यवसायों की परवर्ती प्रगती को रोपती है तो वे खतरनाक होंगे और हम उनका विरोद करेंगे प्रोग्रेस को चलाते हैं क्योंकि वर्सों या यहां तक दसकों तक मोनोपली लाव के साथ साथ इनोवेशन करने के लिए शक्ति साली पर उत्सान देता है मोनोपली इनोवेशन को सुरक्सित रख सकते हैं क्योंकि मुनाफ़ां उन्हें लंबी अवदी की योजना बनाने और मैतों का अकसी अनुसंधान पर योजनाओं को विद्पोशित करने में सक्षम बनाता है। वे यह भी जानते हैं कि परतियोगिता से बाहर हुई कम्पनियों के सपने तूड जाते हैं। अर्थ सास्त्री परतियोगिता को एक आदर्स तरीके के रूप में मानने के प्रति जुनुनी क्यों है। यह इतिहास का एक अवशेश मात्र है। अर्थ सास्त्रियों ने उन्निसमें स्ताबदी के बोतिक विदों के काम से गनिती अगरना की नकल्क बनाई है। वे व्यक्तियों और वेवसायों को अलग अलग रूप में देखते हैं। ने की एद्वितिय रचनाकारों के रूप में देखते हैं। उनके सिद्धान परफेक्ट कम्पेटिशन की संतूलन स्थिती का वर्णन करते हैं। क्योंकि मोडल के लिए यह आसान तरीका है। यह बहत्रेर बिजनस का परते निदितों नहीं करता है। लेकिन यह जानने लाइक है की 19. स्थाबदी की भोतिकी द्वारा परविश्यवानी की जाने वाली दिर्ग कालिन संतूलन एक एसा विचार था जिसमें सभी उर्जा समान रूप से वित्रित की जाती है और सब कुछ आराम के लिए किया जाता है जिसे ब्रमाण का गर्मी से अंत भी कहा जा सकता है। थर्मो डाइनामिक्स पर जो कुछ भी आपका विचार है यह एक शक्तिसाली रूपक है। व्यवसाय में संतुलन का मतलब स्टेसिस है और स्टेसिस का मतलब मोध है। यदि आपका उद्योग परतिसपर्दी संतुलन में है तो आपके व्यावसाई के अंत से दुनिया में कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला कुछ अन्य निर्विवाद परतियोगी हमेशा आपके जगह लेने के लिए तयार रहेंगे। सही संतुलन उस सुन्य का वर्णून कर सकता है जो अधिकास म्रमानग में है। यह कई व्यावसाईओं को भी चित्रित कर सकता है लेकिन हर नई रचना या कोज संतुलन से दूर होती है। आर्टिक सिदान के बाहर वास्त्युक दुनिया में हर व्यवसाई वास्तों में इस हद तक सफल होता है कि यह कुछ अलग नहीं कर सकता है। मोनोपली भी अपवाद नहीं है। मोनोपली हर सफल व्यवसाई में होती है। टल्स्टाई ने कहा है कि सभी खुश परिवार समान है, परतेक दुखी परिवार अपने तरीके से नाखुश है, वेवसाय में यह वीपरीत है, सभी काम्याव कमपनियां अलग-अलग हैं, परतेक एक अनुठी समश्या को हल करकी मोनोपली प्राप्त करती है, सभी ऐसे पल कम वे परतिस परदा से बसने में नाकाम रहती है, धन्यवाद, हिंदी ओडियोबुक डोट को, आईए चलते हैं अध्याए चार की ओर, आपका दिन शुब हो अध्याए चार, परतिस परदा की विचारदारा, हिंदी ओडियोबुक डोट को क्रियेटिव मोनोपली का मतलब, उस नए उत्पाद से है, जो सभी के लिए उप्योगी वे निर्माता के लिए लाबदाइक हो परतिस परदा का आर्थ है, किसी के लिए कोई लाब नहीं, और अस्तितों के लिए संगर्ष करने वाला तो फिर लोग परतिस परदा को अच्छा क्यों मानते हैं, इसका मतलब यह है, कि परतियोगिता सिर्फ एक आर्थिक अउधारना नहीं है, कि जिसके आधार पर व्यक्टियों और कंपनियों का बाजार में सोधा होता है किसी और चीद से अधिक परतियोगिता एक विचारधारा है, वह है विचारधारा जो हमारे समाज में फैली हुई है, और हमारी सोच को विकरत करती है हम परतिस परदा का प्रचार करते हैं, अंतरमन से इसे आउशक मानते हैं और इसके नियमों को लागू करते हैं और नतीजन हम इसके अंदर खुद को और ज़दा फसाते चले जाते हैं हम जितनी अधिक परतिस परदा करते हैं, उतना कम लाब कमाते हैं यह एक साधान सत्य है लेकिन हम सभी को इसे अंदेखा करने के लिए परशिक्षित किया गया है। हमारी सेक्षन एक परनाली परतिसपरदा के हमारे जुनून को चलाती है और इसे हमारे अंदर परतिविम्वित करती है। ग्रेड्स सुयं वी तो परतिक शातर की परतिसपरदात पत्ता को एक सटीक पैमाने पर मापने के लिए बनाए गए हैं। ज़्यादा अग प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों को उचस्तान और प्रमानपत्र मिलते हैं। व्यक्तिगत परतिवा और वरियताओं के बावजूद हम प्रते की विवा को वही विशे एक ही तरीके से पढ़ाते हैं जो चातर डिस्प पर बैठकर अच्छा नहीं सेखते हैं उन्हें कमतर महसूस करवाया जाता है। जबकि परिक्षा और असाइनमेंट जैसे पारंपरिक तरीकों में उतकरष्टा प्राप्त करने वाले बच्चे इस आजीव तरह के प्रकृतिक समानता के विविवित काम करने वाले सिस्टम में अपनी पहचान करते हैं। और यह तब बत्तर हो जाता है जब चातर इसके उच स्तर तक पहुन जाते हैं। उच वर्ग के चातर अपने सपने को पाने के लिए कड़ा कमपिटिशन करते हैं और आतव विश्वास से आगे बढ़ते हैं। पुछ विदैलियों में मैनेजमेंट और बेंकिंग जैसे पारंपरिक करियर के लिए चातर आज कमपिटिशन के बहुर में पूरी तरह फंस चुके हैं और इसके लिए बहुत महंगी महंगी तुशने भी रखते हैं। हम खुद के साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं। और प्रतिस परदा की। कनून के चातरों की दुनिया में पुरुसकार्स पस्ट हैं। हर साल हजारों सनाथों में से केवल कुछ दरजनों को सुप्रिम कोर्ट में कलर्क शिप मिलती है। एक साल के लिए सेंटरल अपिल कोर्ट में कलर्क लगने के लिए मुझे जस्टिस कैनेडी और स्केलिया के साथ कलर्क शिप के लिए इंट्यूर के लिए बुलाया गया। जस्टिस के साथ मेरी चर्चा अच्छी तरह चली थी। मैं इस आखरी पर्तियोगिता को जीतने के बहुत करीव था। मैंने सोचा अगर मुझे कलर्क शिप मिल गई तो मैं जीवन में सभल रहूंगा। लेकिन मैंने इसा नहीं किया और मैंने अपने इस करियर को बर्बाद कर लिया। 2004 में मैं पेपल के बंध होने के बाद अपने ला स्कूल के पुराने दोस्त के पास किया। ताकि वो मुझे मेरी एसपल कलर्क शिप एप्लिकेशन तयार करने में मदद करे। हमने लगवग एक दसक से बाचित नहीं की थी। उसका पहला सवाल यह नहीं था कि आप क्या कर रहे हैं या इतने लंबे अरसे बाद मिले हैं। इसके बजाए वह चिलाया और पूछा क्या आप कलर्क शिप खोने से खुश नहीं हैं। हम दोनों ही जानते थे कि जीतने वाली अंतिम परतिस्परदा मेरे जीवन को बदल देगी। अगर मैं वास्तों में सुप्रिम कोर्ड में कलर्क होता तो शायद मैं अपने पूरे करियर में कुछ नया करने की बजाए अन्य लोगों के व्यापारिक सोदों को लिखता और उन्हें तयार करता। यह कहना मुश्किल है कि यह कितना अलग होगा लेकिन आउसर लागत बहुत अधिक थी। सभी विद्वानों के पास उनके अतीत में एक अच्छा भविश्य था। युद्ध और शान्ति प्रोफेसर अकादमिक कट्गरा संस्कृति को कम करने की कोशिश करते हैं लेकिन मैनेजरों को युद्ध और व्यापार एक समान नजर आते हैं। एम्बीए के चात्र क्लाउज बिट्स और संटीजू को कापी करते हैं। युद्ध के जैसे शब्द हमारी रोजमरा की व्यवसाई भासा में प्रियोग किये जाते हैं। जैसे हम एक सेल्स पोर्स बनाने के लिए हेड हंटर शब्द का प्रियोग करते हैं। जो हमें कैप्टिव बाजार लेने और शिकार करने में सक्षम बनाता है। लेकिन वास्तों में यह प्रतिस परदा है। व्यवसाई नहीं यह युद्ध की तरह है। कथित रूप से जिसे बहतुर माना जाता है लेकिन अंततय वहविन आशकारी होता है। लोग एक दूसरे के साथ प्रतिस परदा क्यों करते हैं। कारल मार्क्स और सेक्सपियर लगवग हर परकार के संगर्स को समझाने के लिए दो माडल परदान करते हैं। मार्क्स के अनुसार लोग इसलिए लड़ते हैं क्योंकि वे एक दूसरे से अलग हैं। कमजोर संपन से लड़ता है क्योंकि उसके पास अलग-अलग भोतिक परिस्तितियों में पूरी तरह अलग वीचार और लक्षय होते हैं मत बेट जितना अधिक होगा संगस उतना ही बड़ा होगा इसके पीपरित सेक्ष्पियर के लिए सभी लड़ाकों को समान रूप से कम और ज़्यादा दिखता है यह बिल्कुल स्पस्ट नहीं है कि उन्हें क्यों लड़ना चाहिए क्योंकि उनके पास लड़ने के लिए कुछ भी नहीं है रोमियों और जूलियर्ट की शुरुवाती लाइन पर विचार करें दो घर, दोनों गरिमा में समान, दोनों घर एक जैसे फिर भी वे एक दूसरे से नफरत करते हैं आखिरकार वे इस बात को भूल जाते हैं कि उन्होंने क्यों लड़ना शुरू किया था वे वसाय की दुनिया में कम से कम शेक्सपियर बेहतर गाइट थाबित हुए हैं कमपनी के अंदर लोग अपने सहे कर्मियों से और कमपनी अपने परतिदूंदियों से बाजार परतियों किता में आगे निकलने के लिए हमेशा प्रियासरत रहते हैं संसार में लोग यह भूल जाते हैं कि उनके अपने क्या माइने हैं और उनके लिए क्या सही है इसके बजाए बस वो केवल अपने पर्तिद्वन्दियों पर ध्यान के निरिद करते हैं। आईए वास्टविक दुनिया में शेक्षपीर माडल का परिक्षन करें। रोमिय और जूलियट के आधार पर केट्स और स्मिट नामक एक प्रडेक्ट की कलपना करें। मौन्टे को माइक्रोसोप्त मानते हैं और कैपलेट को गूगल मान लेते हैं। अलफा युद दुवारा संसालित दो महान परिवार उनकी समानता के कारण उत्वन संघर्ष के बारे में चर्चा करते हैं। संघर्ष पहले केवल दिखने में एह परियारिया लगता है, वास्तों में यह पूरी तरह से टालने योग्या था। ये दोनों परिवार अलग अलग स्तानों से आये थे। मॉन्टेक हाउस ने ओपरेटिंग सिस्टम और आफिस सॉफ्टेर का निर्मान किया। हाउस आप कैपकलेट ने सर्च इंजन बनाया था। इनमें आपस में लड़ने के लिए क्या था। जाहिर है बहुत सारे स्टार्टप के रूप में प्रते कंपने सोतंतर रूप से समर्द होना चाहती थी लेकिन जैसे ही उन्होंने बढ़ना शुरू किया वैसे ही एक दूसरे पर ध्यान के अंदरित करना शुरू कर दिया। परेनाम विंडोस बनाम क्रॉम ओएस, बिंग बनाम गूगल सर्ट, एक्स्प्लोरर बनाम क्रॉम, ओफिस बनाम डॉक्स और सरफेस बनाम नेक्सेस। इस यूद के कार्ड मांट्यूग और कैपिलेट्स को इसके कीमत चुकाने पड़ी जो माइक्रोसोफ्ट और गूगल के प्रूटों की लागत थी इसी बीज एपल आया और उन सभी को पीछे छोड़ दिया जनवरी 2013 में एपल का मार्केट कैपिलिजम पांचो डोलर बिलियन था जबकि गूगल और माइक्रोसोफ्ट दोनों का इकठा मार्केट कैपिल चार सो स्तासट अरब डोलर का था सिर्फ तेन साल पहले माइक्रोसोफ्ट और गूगल एपल की तुलना में बड़ी फर्मे थी युद यानि कमपेटिशन एक महेंगा प्यापार है परतियों गिता पुराने अवसरों पर अधिक जोर देने का कारण बनती है जिन चीजों ने अतीत में काम किया है उनकी केवल हम नकल बनाते हैं आईए हम हाल ही में बने मोबाइल क्रेडिट कार्ड लीडर का विचार करें अक्टुबर 2010 में स्क्वाइर नामक स्टार्टप ने एक छोटा सफेद स्क्वाइर आकार वाला प्रडेक्ट जारी किया जो किसी भी क्रेडिट कार्ड को आईफोन के साथ स्वाइप करके पेमेंट स्विकार करने देता है मोबाइल हैंड सेट के लिए यह पहला और अच्छा पेमेंट परसेसिंग समाधान था परतियोगी तुरंत इसकी और आकरशित हुए नेट सेकुर्राम के कनाडाई कंपनी ने अपना खुद का कार्ड रीडर अर्द चंदरमा आकार में लूंच किया इंट्यूटी से बिलनाकार आकार में लाया मार्च 2012 में ईबे की पेपा लिकाई ने अपना खुद का कापी कैट कार्ड रीडर लॉंच किया यह एक तिर्बुज के आकार में था इसे यह समझ में आता है कि यह शेक्ष्पियर काल तब तक खतम नहीं होगा जब तक कि यह पुरातात्विक आकार से बाहर नहीं आ जाते हमें नगली प्रतिस परदा के खत्रियांशिक रूप से समझा सकते हैं कि सिलिकोन वैली में एक्षमता वाले वेक्ति आज क्यों लाब में है यदि आप सामाजिक संकेतों के प्रतिक कम संवेदन सील हैं तो आप अपने आसपास के हर किसी के समान काम करने की संभावना को कम करते हैं यदि आप प्रोग्रामिंग कंप्ट्र बनाने में रूची रखते हैं तो आप उन गतिवीदियों को अकेले आगे बढ़ाने से डरेंगे और इस तरह आप ऐविश्वस्निय रूप से अच्छा बनेंगे फिर जब आप अपने कोशल से कुछ शुरू करते हैं तो आप दूसरों के मुकाबले अपनी संभावना को कमानते हैं इससे आपको स्वस्ट रूप से परतिसपर्दा करने वालों से बचाया जा सकता है परतिसपर्दा लोगों को आउसर के परति ब्रहमित करती है जहां कोई भी अस्तितों नहीं है बूम 1990 के समय ऑलनाइन पालतु जानवरों के स्टोर बाजार में बहेंकर परतिसपर्दा थी यह पेट्स.com बनाम पेट्स्टोर.com बनाम पेटोपिया.com वह और भी दरजनों उधारंग थे प्रतेक कमपनी अपने परतिद्यूंदियों को पराजित करने के साथ साथ खुद भी अपने काम के प्रतिब्रहमित थी कुद्टे के खिलों ने ज़्यादा मुनाफ़ा दे रहे थे कौन सर्वस्रेस सूपर बाउल भी ग्यापन बना सकता है ये कमपनिया पूरी तरह से इस सवाल में खो गई कि ओनलाइन पालतु जानवरा पुरति बाजार सही जगए है भी या नहीं जीतना खारने से बहतर है लेकिन जब कोई युद लड़ने योग्या ही नहीं हो तो हर कोई हार जाता है इस डोट कॉम दूर गटना के बाद पेट्स डोट कॉम की तीन सो मिलियन डॉलर निवे स्पूंजी काईब हो गई दूसरे समय में पर्टि द्वन्दिता शिर्फ आजीब और विचलित थी लेरी एलिशन और एकल के सहसं स्तापक वे मुख्य कारेकारी अधिकारी और टॉम साइबेल और एकल के टोप सेल्जमेन जो 1993 में साइबेल सिस्टम स्तापना से पहले दोनों के मीच सेक्स्पियर के दौरा बताया गया संगर चल रहा था एलिशन का विश्वास साइबेल के विश्वास काथ के बाद से उठ गया था साइबेल अपने पुरो मालिक की छाया से ही नवरत करता था दो इनसान मून रूप से समान और मेहनती थे जो बेजने से प्यार वे नुकसान से नवरत करते थे इसलिए वे आपस में एक दूसरे से गरना करते थे एलिशन और से बेल ने नबे के दसक की दूसरी चैमाई में एक दूसरे को तोड़ने की कोशिश की एक समय तो एलिशन ने से बेल के मुख्यालियों में आईस्क्रिम सेन्वीज के लोडेड ट्रक भेज दिये ताकि सीविल के करमचारियों को अपने लिए काम करने के लिए मनाने की कोशिश की जा सके उनके रैपर पर लिखा था गर्मी निकत है और एकल यहां है अपने करियर को उजूल करने के लिए आई है आश्रिय जनक रूप से औरेकल ने जान बुझकर दुस्मनों को जमा किया एलिसन का सिधान यह था कि दुस्मन होना हमेशा के लिए अच्छा होता है जब तक कि यह खतरनाक नहें दिखने लगे जब तक कि कमपनी को दंकी देने जितना बड़ा नहें हो जाए उनिसोचानमे में इन्फॉर्मेटिक नामक एक छोटी डेटाबेस कमपनी ने औरेकल के रेड़ूड शोरेस मुख्यले के पास एक बिलबोर्ड लगाया जिस पर लिखा था चेतावनी डाइनसोर क्रोसिंग उत्तर के बाउंडरी मार्क पर एक और सुचना लिखी थी आपने रेड़ूड को पास किया है जिसे हमने भी किया था औरेकल ने भी एक विलबोर्ड लिखा था जो बताता था कि इन्फॉर्मेटिक का सोप्ट्वेर गोंगे से भी पीमा था फिर इन्फॉर्मिक सीईओ फिल वाइट ने विक्टिकत हमला करने का फैसला किया जब वाइट ने जाना कि लेरी एलेसन ने जादूई समुराई चलाना सीखा था तो उजने औरेकल के लोगों को एक तूटी हुई समुराई तलवार के साथ चितरित करने वाला एक नया बोर्ड लगवा दिया यह विग्यापन और एकल को एक कंपनी के रूप में भी नहीं मानता था यह एलेसन पर व्यक्तिकत हमला था लेकिन शायर वाइट ने पर्तियोगता के बारे में चिंता करने में कुछ अधिक समय लगा दिया वह बिलबोर्ड बनाने में व्यस्त था तब इन्फोर्मिक्स बड़े पैमाने पर अकाउंट को टाले में फंस गया और वाइट ने जल्दी अपने आपको सिक्योर्टीज दोगादरी के जुरुम में संगिय जेल में पाया यदि आप परत्युदंदी को हरा नहीं सकते हैं तो विले करना बेहतर हो सकता है मैंने 1998 में में अपने सहसं स्तापक मेक्स लेविनिन के साथ कंफिनिटी की शुरुवात की जब हमने 1999 के अंत में पेपाल उत्वाद जारी किया तो एलन मस्क का एक्स डोट कॉम हमारी एडी तक था हमारी कंपनियों के कारेले पालो आल्टो में युनिवेस्टी एवेन्यू के अलावा चार अन्य ब्लोक में थे और एक्स के उत्वाद ने हमारे फीशर को परतिबिम्भित किया है 1999 के अन्त तक हम पूरी तरह से युद में थे पेपाल में हम मेंसे कई ने सो गंटे तक साब्ताई काम किया इसमें कोई संदे नहीं था कि यह काम परतिकूल था इनका फोकस उदेश्य पर नहीं बलकि एक्स डोट कॉम को हराने पर था हमारे इंजिनियरों में से एक ने वास्तों में इस उदेश्य के लिए एक बंब तयार किया था जब उन्होंने एक टीम मिटिंग में इसे योजनावत तरीके से परस्तूत किया तब पता चला कि उनकी अत्यदिक नेंद की कमी का कारण क्या था लेकिन फर्वरी 2000 में एलन और मैं तेजी से बढ़ते तकनिकी बूम के बुलबले से डर गए थे हम एक दूसरे के बारे में सोच रहे थे कि एक वितिय दुर्गर्ना हम दोनों को हमारी लड़ाई खत्म होने से पहले ही परबात कर देगी हम मार्च के शुरू में एक कैपे में मिले जो लगबग हमारे कारेलियों के पास ही था तब हमने पचास-पचास पर्टिसत पर विले की बाचित की पर्टिद्वन्धिता के कारण विले से पहले अपने आपको कम आँखना आसान नहीं था लेकिन जहां तक बात समश्याओं की थी उनके चलते यह अच्छा था हम सेयुक टीम के रूप में डोटकों दूगटना से बाहर निकलने और फिर से एक सफल व्यवसाय बनाने में काम्याब रही कभी कभी आपको लड़ना पड़ता है आपको लड़ना और जीतना चाहिए कोई और विकल्प नहीं है और नहीं आप इसमें कोई दाओ चल सकते तोकड़ी मेहनत करें और इसे जल्दी खत्म करें इस सला का पालन करना मुश्किल हो सकता है क्योंकि आपका गरू और सम्मान रास्ते में आ सकता है महानता का मतलब है कि अंडे के चिलके सरी के कारणों के लिए भी इच्छा से लड़ना चीजों के लिए कोई भी लड़ता है सच्चे हीरो अपने व्यक्तिकत सम्मान को इतनी गंभिरता से लेते हैं कि वे उन चीजों के लिए लड़ेंगे जिन से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता यह दोहरा तर्क मानों प्रकृति का हिस्सा है लेकिन यह व्यापार में विनाशकारी है यदि आप प्रतिस पर्दा को एक विनाशकारी फोर्स के रूप में देखते हैं तो आप अधिक समझदार है अगला अध्याई एक मोनोपली व्यवसाई बनाने के लिए स्पस्ट सोच विक्सित करने के बारे में है नन्यवाद हिंदी ओडियोबुक टोटकॉम आईए चलते हैं अध्याई पांच की ओड़ आप का दिम शुब हो अध्याई पांच अंतिम लाप हिंदी ओडियोबुक टोटकॉम प्रतिस पर्दा प्रतियोगिता आपको एक अधिकार परदान करती है लेकिन भविश्या में एक अधिकार यानि मोनोपली ही एक महान व्यवसाई है ट्विटर के साथ न्यूव्यार्क टाइम्स कंपनी के मुल्या की तुलनागरें दोनों कुछ हजार लोगों को रोजगार देते हैं और लाकों लोगों तक समाचार पहुंचाते हैं हलांकि टाइम्स ने तो हजार बारा में 133 मिलियन डोलर कमाए जबकि ट्विटर ने पैसा खो दिया ट्विटर के लिए विशाल प्रीमियम क्या बताता है जवाब कैश प्लो है यह पहली नजर में विचितर लगता है कि टाइम्स लाब में था जबकि ट्विटर घटे में था लेकिन भविशे के एक महान व्यावसाई को कैश प्लो उत्मन करने की क्षमता वाले के रूप में परिभासित किया जाता है निवेशकों को उमीद है कि अगले दसक में ट्विटर मोनोपली लाब हासिल करेगा जबकि समाजार पत्रों की मोनोपली के दिन खक्म हो गई कहा गया है कि आज के व्यापार का मुल्य भविशे के कमाई गई सारे धन का योग है डिसकाउंटेट कैश प्लो मोडल की तुलना में कम विकास करने वाले व्यावसायों और उच व्रदी करने वाले स्टार्ट अप के बीच का अंतर सबसे महतोपूर्ण है कम व्रदी करने वाले व्यावसायों का अधिकास मुल्य निकट अधी में है एक पुराना एकोनिमिक बिजनेस अपने करन्ट कैश प्लो को पांच या अच्छे साल तक पनाई रख सकता है हलांकि करेबी फर्म को इसके मुनाफ़े में प्रतिस्परदा दिखाई देती है नाइट कलब्स या रेस्तरा इसके अच्छे उधारन है इनमें सफल लोग आज धन एकतर कर सकते हैं लेकिन अगले कुछ सालों में उनके कैश प्लो शायद कम हो जाएंगे जब गराहत, नए और ट्रेंड रियर विकल्पों की और मुड़ जाते हैं प्रोधोगी की कमपनियां अपोजिट ट्रांजेट्री का प्रियोग करती है वे अक्सर पहले कुछ वर्सों के लिए नुक्सान सहती है वैसे भी मुल्यवान चीजों को बनाने में समय लगता है और इसका मतलब रेविन्यू में देरी है अधिकांस तक निकी कमपनियों का मुल्य बहुष्य में कम से कम 10 से 15 वर्स तक लाप कमाने लगेगा मार्च 2001 में पेपॉल ने अभी तक लाप नहीं कमाया था लेकिन हमारे रेविन्यू सालाना सो परतिसर तक पढ़ रहे थे जब मैंने अपने भविश्य के कैश्फलों का अनुमान लगाया तो मैंने पाया कि कमपनिय का वर्तमान मुल्य 75 परतिसर जो कि साल 2011 और उसके बाद में उत्पन मुनाफे से होगा और मुश्किल से केवल 27 महिनों के लिए कारोबार में रहने वाली कमपनिय के लिए यह विश्वास करना कठिन था लेकिन यह कम आंकलन के रूप में सामने आया आज पेपाल साला ना लगबग 15 परतिसर की दर से आगे बढ़ता जा रहा है जो एक डसक पहले के डिसकाउंट रेर से कम है अब यह प्रतीत होता है कि कमपनिय का अधिकांश मुल्य 2020 और इसके बाद आएगा LinkedIn एक एसी कमपनिय का अच्छा उधारन है जिसका मुल्य दूर बविश्य में मौजूद है 2014 की शुरुवात में इसका बाजार पुझी करण 24.5 बिलियन डोलर था जो की एक अरब डोलर से कम रेविन्यू वाली कमपनिय के लिए बहुत अधिक था और जिसकी 2012 में शुद आए केवल 21.6 मिलियन डोलर थी आप इन नम्बरों को देख सकते हैं और निसकर्स निकाल सकते हैं कि निवेशक क्रेजी हो गए हैं लेकिन जब आप लिंक्टेन के अनुमानित फ्यूचर कैस्पलो पर विचार करते हैं तो यह मुल्याकन समझ में आता है भविश्य के मुनाफे का महतव सिलिकोन वैली में भी अनुमानित है एक कम्पनी के मुल्यवान होने के लिए इसे आगे बढ़ना चाहिए लेकिन कई उद्वी केवल अल्प कालिन विकास पर ध्यान के निरिद करते हैं उनके पास यह बहाना होता है कि विकास को मापना असान है लेकिन स्थाइद्व को मापा नहीं जा सकता जो साप्ताइक आंकड़ों मासिक राजसों लक्षियों और त्रेमासिक कमाई रिपोर्ट से ही प्रभावित रहते हैं हाला कि आप उन संख्याओं को अंदेखा कर सकते हैं कठिन से कठिन समश्याओं को नजरा अंदाज कर सकते हैं जो आपके व्यवसाई के स्थाइद्व को खत्रे में डाल देते हैं उधारन के लिए लंबी अवदी की चुनोतियों से जिंगा वैग रूपन परबंद को और निवेश को दोनों ने पेजी से अल्प कालिन व्रदी की है जिंगा ने फारू विले जैसे खेलों के साथ शुरुवाती जीत दर्ज की और नए रिलीज को गहराई से और नए रिलीज को साइकोमेट्रिक इंजन बनने का दावा किया लेकिन हॉलिवड स्टूडियो के सामने समान समच्चा के साथ दोनों समापतों हो गई आप विकरत सोताओं के लिए लोग प्रिय मनोरंजन की लगातार स्ट्रीम कैसे बना सकते हैं कोई भी नहीं जानता गुरुपन ने सेंकडों हजारों स्थानिय व्यावसायों के बीच तेजी से विकास किया लेकिन उन ग्रहकों के रिपीट ग्रहक बनने के लिए ग्रहक को राजी करना उनके विचार से कठिन था यदि आप अन्यस अभी को छोड़ निकट अवदी के विकास पर ध्यान के निरित करते हैं तो आपको सबसे महत्वकून सवाल यह करना चाहिए क्या यह व्यवसाई अभी भी एक दसक तक चलेगा अकेले नमबर आपको जवाब नहीं देंगे इसके बजाए आपको अपने व्यापार की गुनात्मक विशेस्ताओं के बारे में गंबिरता से विचार करना चाहिए मोनोपली की विशेस्ताइं बविश्य में बहुत बड़े कैश्वलो वाली कंपनी किस तरह दिखती है प्रतेक मोनोपली युनीक है लेकिन उन में आम तोर पर कुछ सांजी विशेस्ताइं होती है जैसे मालिकाना टेकनोलोजी, नेटवर्क प्रभाव, अर्थ व्यवस्ता के पैमाने और ब्रांडिंग व्यवसाई शुरू करने के लिए कोई भी सूची नहीं होती व्य मोनोपली के लिए भी कोई शोटकट उपलब नहीं है हलांकि आगे बताई गई विशेस्ताओं के अनुसार आप अपने व्यावसाई का विशलेशन करके इसे टिकाउ बनाने के तरीके के बारे में जान सकते हैं पहला मालिकाना प्रोधोगी की मालिकाना टेकनोलोजी कमपनी के पास सबसे वास्पिक लाब होती है क्योंकि यह आपके उतपाद की नकल को मुश्किल या कहें असंभव बनाती है उधरन के लिए गूगल की सर्च अलगोरिदम किसी और के मुकावले बेहतर परिनाम देता है बेहत कम समय में पेजलोड वैत्यदिक सटीक आटो सर्च परिनाम देने वाली टेकनोलोजी उतपाद को मजबूती और रक्षा सिल्टा परदान करती है किसी और के लिए ऐसा करना बहुत मुश्किल होगा जो साल 2000 के दसक में गूगल ने अन्य सवी सर्च इंजन कंपनियों के साथ किया थम रूल के अनुसार बेहतर मॉनोपली के लिए मालिकाना टेकनोलोजी अपने निकटम विकल्ब से कम से कम दसकुना बहतर होती है इसके अलावा किसी भी तक्निक में सुधार करके पाई कई परिनाम को विसेश रूप से पहले से बीड़ भरे वाजार में पेशना मुश्किल होगा टेनेक्स यानि उतकरष्ट परिनाम के लिए सुधार करने का सबसे स्पष्ट तरीका है कुछ नया आविश्टार करना यदि आप एक मुल्यवान तक्निक मनाते हैं जो पहले से उपलब्द ने हो तो मुल्य में सैधान्तिक रूप से अनंत वरदी होगी जैसे नींद की आवशक्ता को पूरा करने के लिए एक दवा या गंजेपन को दूर करने के लिए इलाज निश्चित रूप से यह मोनोपली बिजनस बनाने में बेहतरीन करम थाबित होगा या फिर आप पहले से उपलवत उतपादों को मूल रूप से बेहतरीन बना दें जो टैनेक्स तक बेहतर हो जाएं तो आप अपने आप ही परतिस परदा को खत्म कर देते हैं उधारन के लिए पेपाल ने इवे से कम से कम दस गुना बेहतर खरीदारी और विक्री की खरीदारी के लिए चेक बेहजने और साथ से आठ दिनों तक सामान का इंतजार करने की विवस्ता को पेपाल ने स्वाप्त कर दिया और अब खरीदारों को तुरत बुगदान करने का विकल्प दिया विक्रेताओं को तुरत उनकी पेमेंट मिलने लगी और चेक के विपरिद उन्हें फंट जल्डी से और सही समय पर मिलने लगे एमेजन ने अपने पहले टैनेक सुधार को विशेश रूप से देखने योगे बनाया उन्होंने कम से कम दस कुना किताबें किसी भी अन्य किताबों की दुकान से ज़्यादा पेश की 1995 से लाँच होते ही एमेजन परत्वी की सबसे बड़ी किताबों की दुकान होने का दावा कर सकता था क्योंकि खुदरा किताबों की दुकान के विपरिद एमेजन एक लाग किताबें बेच सकती है एमेजन को बोटिक रूप से किसी भी पुस्तक को स्टोर करने की आफशक्ता नहीं थी जब भी कोई गरहाग आप उर्थी करता से पुस्तक का अनुरोद करता था तो आप उर्थी करता गरहाग को सिधे पुस्तक भेश देता था यह quantum सुधार इतना प्रवावी था कि Amazon के IPO आने से तीन दिन पहले एक बहुती दुखी बानसे नोवल ने मुक्दमा दायर किया और दावा किया था कि Amazon खुद को दोखे से बुक प्रोकर कहता है आप बहतर यूनिक डिजाइन के मात्यम से 10X उधार भी कर सकते हैं 2010 से पहले टेबलेट कंप्यूटिंग इतनी खराब थी कि सभी व्यवारिक उदेशों के लिए इसका बाजार भी अस्तितों में नहीं था Microsoft Windows XP टेबलेट PC संसकर्ण प्रोडेक्ट को 2002 में और Nokia ने 2005 में अपना अपना इंटरनेट टेबलेट जारी किया लेकिन उन्हें उप्योग करना किसी दर्थ से कम नहीं था तब Apple ने iPad जारी किया डिजाइन सुधारों को मापना मुश्किल होता है लेकिन एसा लगता है कि एपल कम से कम इस परियनाम को बेहतरिन तरीके से पेश कर पाया और टेबलेट अनुपयोगी से उपयोगी हो गया दूसरा नेटवर्क प्रभाव नेटवर्क इफेक्ट उत्पाद को अधिक उपयोगी बनाते हैं क्योंकि अधिक लोग इसका उपयोग करते हैं उधारन के लिए यदि आपके सभी मित्र फेस्बुक पर हैं तो आपके लिए फेस्बुक में सामिल होने के लिए समझ में आता है अलग सोशल नेटवर्क जुनने से आप अकेले ही रह जाते हैं नेटवर्क इफेक्ट शक्तिशाली भी हो सकते हैं जब तक नेटवर्क आवशक रूप से बढ़ा नहीं हो और आपका उत्पाद अपने पहले उपयोग करताओं के लिए मुल्यवान नय हो उधारन के लिए 1960 में जैनेडू नामक एक क्विक सोटी कंपनी ने सभी कंप्यूटरों के बीच एक दो तरफा संचार नेटवर्क बनाया वर्ल्ड वाइड वेब का प्रारंबिक सिंक्रोनिक संस्करन तीन दस्कों से अधिक व्यर्थ प्रयासों के बाद जैनेडू समने र जिसके लिए हर कंप्यूटर को एक ही समय में नेटवर्क में जोडने की आवशक्ता होती थी और यह कभी नहीं होने वाला था विरोदवासी रूप में नेटवर्क प्रवाववे अवसायों को विसेश रूपजे छोटे बादारों से शुरू होना चाहिए जैसे फेस्बुक ने हावर्ड के चात्रों के साथ शुरुवात की मार्क जूबर्कर का पहला उत्पाद प्रत्वी के सभी लोगों को जोडने के लिए नहीं था बल्कि अपने सभी सहपाटियों को साइन अप करने के लिए डिजाइन किया गया था यही कारण है कि M.B. द्वारा सफल नेट्वर्क व्यवसाईयों को शायद ही कभी शुरू किया जाता है प्रारंबिक बाजार इतने चोटे होते हैं कि वे अक्सर व्यवसाई का उसर भी नहीं दिखते हैं मौनोपली व्यवसाई तब मजबूत होता है जब यह बड़ा होता है कभी कभी उत्वाद बनाने की निश्चित लागत विक्री से अधिक भी हो सकती है सौफ्ट्वेर स्टार्टप विशेश रूप से अर्थ व्यवसाई का आनंद ले सकते हैं क्योंकि उत्वाद की दूसरी कोपी बनाने की सीधी लागत सुन्य होती है कई व्यवसाई बड़े पैमाने पर बढ़ने के साथ सिमित फाइदे प्राप्त करते हैं विशेश रूप से सेवा व्यवसाई में मौनोपली बनाना मुश्किल है उधरन के लिए यदि आपके पास योग स्टूडियो है तब आप केवल कुछ निश्चित ग्रापों की सेवा करने में सक्षम होंगे आप अधिक पर्शिक्षकों को नोकरी पर रख सकते हैं और अधिक स्तानों पर विस्तार कर सकते हैं लेकिन इस से आपके मारजन काफी कम हो जाएंगे और आप कभी भी उस बिंदू तक नहीं पहुंच पाएंगे जहां पर भावशाली लोगों का एक कोर समुए लाकों अलग-लग ग्रापों की सेवा कर सकता है यह काम करने में एक सौप्टेयर इंजिनियर सक्षम है एक अच्छे स्टार्ट अप में अपने पहले ही डिजाइन में बड़े पैमाने पर निर्मित होने की ख्शमता होनी चाहिए ट्विटर पर पहले से ही दाई सो मिलियन से अधिक उप्योग करता है हलांकि अधिक हासिल करने के लिए इसे बहुत अधिक फीचर जोड़ने की आफशक्ता नहीं है और इसमें कोई कारण नहीं दिखता है कि इसे बढ़ना बंद कर देना चाहिए परिवासा के अनुसार एक कंपनी का अपने ब्रांड पर मोनोपली होता है इसलिए एक मजबूत ब्रांड बनाना मोनोपली का दावा करने का एक शक्तिशाली तरीका है आज का सबसे मजबूत तक्निकी ब्रांड है एपल हाइफोन और मैक बूक जैसे उत्पादों की आकरशक दिखने और ध्यान से चुने गई सामगरी एपल स्टोर का चिकना डिजाइन और उब उगता अनुवा उपकर करेबी नियंतरन सर्वव्यापी विग्यापन अवियान प्रीमियम निर्माता के रूप में मुल्य निर्धारन और स्टीव जॉग का विक्तिगत करिश्मा सभी एक दारना में योगदान देते हैं कि एपल अपने उत्वादों की उत्करिश्ट स्रेनी बनाने के लिए इतना अच्छा योगदान देता है कई ने एपल की सफलता से सीखने की कोशिस की है मुपतान विक्यापन, ब्रांडेट स्टोर्स, शांदर सामगरी, उच किमतें और यहां तक की न्यूंतम डिजाइन की भी नकल लेकिन सतै को चमकाने के लिए ये तकनिक मजबूत आंत्रिक इच्छा के बिना काम नहीं करती है एपल में हाडवेर और सॉफ्ट एर दोनों में स्वामित और वाली तरोदोगी क्यों का एक जटिल योग है यह उन सामगरीयों को उचित मेमाने पर निर्मान करता है जिससे इसके खरीदारों के लिए मुल्य निम्न हो जाता है और या अपने मजबूत नेटर परवाव का आनंद लेता है हजारों डेवल पर एपल उपकरणों के लिए सॉफ्ट एर बनाते हैं क्योंकि इसके सैंक्रों लाग उप्योग करता है और वे उप्योग करता हर समय नई एप्स की खोज करते रहते हैं ये अन्य मौनोपली लाग एपल के स्पार्कलिंग ब्रांड की तुलना में कमस्पष्ट है लेकिन मूलबूच सी दांत ही ब्रांडिंग को एपल की मौनोपली को प्रभावी टंग से मजबूट करते हैं उतपाद के वज़ाए ब्रांड के साथ शुरुआत खतरनाग है जब से मारिशा मेर याहू की सीईओ बनी है दो हजार बारा के मद्दे में उन्होंने इसे एक बार पिर से इंटरनेट पर लोग प्रिये बनाया और इसे पुनर जीवित करने के लिए काम किया है एक ही टूइट में याहू ने मेर की योजना का सारांस बता दिया यूजर के बाद उतपाद उतपाद के बाद ट्रैफिक और ट्रैफिक के बाद रेवेन्यू याहू ने अपने लोगों को डिजाइन जागरुक्ता का परदर्शन किया इसने टंबलर जैसे ओर्ट स्टार अप शुरू करकी युवा प्रार संगेक्ता व्यक्त की और इसने मेर की अपने स्टार पावर के लिए मीडिया का ध्यान भी अक्रशित किया लेकिन बड़ा सावाल यह है कि कौन से उत्पाद वास्तों में याहू को याहू बनाते हैं जब स्टील जोब एपल लोट आए तो उन्होंने एपल को काम करने के लिए एक अच्छी जगह नहीं बनाई उन्होंने टैनेक्स सुदारों के मुठी वराउसरों पर ध्यान के अंधरित करने के लिए उत्पाद लाइनों को घटा दिया आकेले ब्रांडिंग पर कोई भी प्रोदोगी कंपनी नहीं बनाई जा सक परती है लेकिन इसके काम करने के लिए आपको अपने बाजार को ध्यान से चुनने और जान बूज कर इसके विस्तार की जरूरत है चोटी मॉनोपली शुरू करो शुरुआत में प्रतेक स्टार्ट अप छोटा होता है प्रतेक मोनोपली बाजार के एक बड़े हिस्से पर हावी है इसलिए प्रतेक स्टार्टप को बहुत छोटे बाजार से शुरू करना चाहिए कारण सरल है एक बड़े बाजार की तुलना में एक छोटे बाजार पर हावी होना आसान है यदि आपको लगता है कि आपका प्रारंबिक बाजा बहुत बढ़ावो सकता है तो यह लगवग निश्चत रूप से है छोटे का मगलब महतव ही नहीं है हमने इसका पेपाल में जल्दी परियोग किया था हमारा पहला उत्पाद लोगों को पाम पेलोट के माधन से एक दूसरे को पैसे भेजने में मदद करता था यह दिल्चस्प तक्नीक थी और कोई भी ऐसा नहीं कर रहा था हलांकि दुनिया के लाखों पाम पेलोट उप्योग करता किसी विशे स्थान पर केंदरित नहीं थी उनके पास यह बहुत कम उप्योगी भी था और वे अपने उप्करणों का कभी-कभी उप्योग करते थे किसी को भी हमारी उत्पाद की अफ्शक्ता नहीं थी इसलिए हमारे पास कोई क्राहत भी नहीं था उस सबक के साथ हमने इबे पर अपनी जगहीं तै किये जहां हमें हमारी पहली सपलता मिली 1999 के अंत में इबे के पास कुछ हजार हाई पाउर सेनर थे और केवल तीन महीने के प्रियास के बाद हम उनमें से 25 पर 30 सबकी से वा कर रहे थे लाखों बिक्रे उबेविक्तियों के ध्यान के लिए पर 30 परदा करने की कोशिस करने के बजाए वास्तों में हमारे उत्वाद की आवशक्ता वाले कुछ हजार लोगों तक पहुँचना बहुत असान था स्टार्ट अप के लिए एकदम सही लक्षे बाजार विशेश रूप से केंदरित लोगों का एक छोटा समू है और जिनको कोई भी परतिसपर्दी सेवा परदान नहीं कर रहा होता है कोई भी बड़ा बाजार खराब विकल्प है और परतिसपर्दी कंपनियों द्वारा पहले से ही पेश किया जाने वाला एक पड़ा बाजार भी बदतर है यही कारण है कि यहां हमेशा खत्रे का जंडा बुलंद रहता है जब उद्दमी सो अरब डोलर के बाजार का एक प्रतिसपर्द करने के बारे में बात करते हैं व्यवहारिक रूप से एक बड़े बाजार में या तो एक अच्छे स्टार्टिंग पॉइंट की कमी होगी या फिर यहें परतिसपर्दा के लिए खुलेगा इसलिए कभी भी एक परतिसपर्द तक पहुँचना मुश्किल है और यहां तक की यदि आप एक छोटे से लाप को प्राप्त करने में सफल हो भी जाते हैं तो आपको केवल इसकी रोशनी से संतुष्ट होना होगा गला काट परतियोगिता का मतलब है कि आपका मुनाफ़ा सुनने है स्केलिंग अप अनुपातिक रूप से बढ़ें एक बार जब आप अपना बाजार पनाते हैं और उस पर हावी हो जाते हैं तो आपको दीरे देरे इसका थोड़ा व्यापक बाजारों में विस्तार करना चाहिए एमेजन बताता है कि यह कैसे किया जा सकता है जेब बेजोस की संस्तापक दरश्टी कभी आनलाइन खुद्रा विक्रेताओं पर हावी थी लेकिन उन्होंने जान बुझकर किताबों के साथ शुरुआत की सुची में लाखों किताबें थी लेकिन उनमें सभी का आकात लगबग समान था वेशिप करने में आसान थी और कुछ सबसे दुरलब बेची जाने वाली किताबें कम से कम किसी भी खुद्रा स्टोर में रखने से जारा लाबदाइक थी जिसने और ग्रहकों को आकरशित किया एमेजन एक किताबों की दुकान से दूर स्थित किसी के लिए या कुछ मंगाने के लिए परमुक समाधान बन गया एमेजन के पास दो विकल्प थे पुस्तकों को पढ़ने वाले लोगों की संख्या का विस्तार करे या समान बाजारों में विस्तार करे उन्होंने बादवाले बाजार विकल्पों को चुना सीडी, वीडियो और सोप्ट एर एमेजन ने तब तक चीजों को जोड़ना दीरे दीरे जारी रखा जब तक कि वहर दुनिया की सामान्य दुकान नहीं बन गया इसके नाम ने कुद को कंपनी की सेलिंग रन निती को शांदार ढंग से एकिकरत कर दिया एमेजन ने अपने नाम के नहीं वर्षावन की जय विवित्दा की तरही दुनिया की हर किताब को सुची बद करने के अपने पहले लक्षे को पूरा किया और अब यह दुनिया की हर तरह की चीजों के लिए खड़ा है ईबी ने भी छोटे बाजारों पर हावी होने से शुरुआत की जब 1995 में उसने अपने दिलामी बाजार को लौच किया इसे पूरी दुनिया को एक बार में अपनाने की अफशक्ता नहीं थी इसने बेनी बेवी जैसे तिवर रूची समू के साथ अच्छा काम किया एक बार जब इसकी बेनी बेवी बेनी बेवी व्यापार में मोनोपली हो गई तो ईबे सीरे खिलो ना कारों या ओद्योगिक मार्केट्स को सुची बत करने के लिए इसमें कूद नहीं गया यह चोटे चोटे शोटे शोंकियों को खुगा करता रहा जब तक कि यह ओनलाइन व्यापार करने वाले लोगों के लिए सबसे विश्वेशनिय बाजार नहीं बन गया इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि आइटम क्या है कभी कभी स्केलिंग अप के लिए चिपी बादाईं भी होती है हाल ही के वर्सों में इबी ने सबक सीखा है सभी बाजारों की तरह निलामी बाजार खुद को प्रकर्टिक मानुपले के लिए उधार देता है क्योंकि खरीदार वहां जाते हैं जहां विक्रेता होते हैं और इसके विपरित भी सही है लेकिन इबी ने पाया कि निलामी मॉडल सिक्के और टिक्टों जैसे व्यक्तिकत रूप से विशिष्ट उतपादों के लिए सबसे अच्छा काम करता है यह कमोडिटी उतपादों के लिए कम काम करता है लोग पेंसिल या क्लेनेक्स पर बोली नहीं लगाना चाते इसलिए उन्हें एमेजन से खरीबना अधिक सुईदाजनक है इबी के पास अभी भी एक मुल्यवान मोनोपली है बाजार सही डंग से और धीरे-धीरे विस्तार करने के लिए नुम्मुती देता है सब से सफल कमपनिया ज़्यादा प्रगती करती है पहले एक विशिष्ट जगे पर हावी होती है और फिर समानांतर बाजारों के लिए स्केलप करती है उनके संस्तापक कहानी का एक हिस्सा होते है Don't disturb सिलिकोन वैली व्यावधान से ब्रहमित हो गई है मूल रूप से व्यावधान कला का एक शब्द है यह वर्णन करने के लिए कि कैसे एक फरम कम कीमत पर कम उत्पाद बेश करने के लिए नई तकनीका उप्योग करती है समय के साथ उत्पाद को बेहतर बना सकती है और अन्तताप पुरानी तकनीका उप्योग कर मुझूदा कमपनियों दोरा पेश प्रीमियम उत्पादों से टक कर ले सकती है यह लगबग तब हुआ जब पीसी के आगमन ने मेन फ्रेम कंप्यूटरों के लिए बाजार में बादा डाली पहले पीसी एप्रसंगिक लग रहे थे फिर वे प्रभावी हो गए आज मुबाइल डिवाइस पीसी के लिए यही काम कर रहे हैं हलांकि व्यवधान ने हाल ही में नई रूप में प्रस्तूत किसी भी चीज़ के लिए एक बज वर्ड में ट्रास्पो गिप्ट हो गया है यह प्रतीत होता है कि यह मामूली माइने रखता है क्योंकि यह एक इंटर्प्रेनर की आतम समझ को स्वभाविक रूप से प्रतीस पर दरीके से खराब करता है इस अवधाना को मौझूदा कमपनियों के लिए खत्रों का वर्ण करने के लिए तैयार किया गया है इसलिए स्टार्ट अवधान का मतलब है कि वे खुद को पुरानी फर्मों की आँखों के माद्यम से देखते हैं यदि आप अपने आपको अंदे की फोर्च से लड़ने वाला सोचते हैं तो अपने रास्ते में आने वाली अनावशक बादाओं को पार करना आसान है लेकिन यदि आप वास्तों में कुछ नया बनाना चाहते हैं तो सरजन का कारिया पुराने उद्यों की तुलना में कहीं अलिक महत्वपूर्ण है जो शायद आपके द्वारा बनाए गए उत्पादों को पसंद नह करें दरसल अगर आपकी कंपनी को पहले से ही मौजुदा फर्मों के विरोध का सामना करतना पड़ता है तो यह पूरी तरह से नया नहीं हो सकता शायद यह मौनोपली बनने वाली भी नहीं है व्यवधान भी ध्यान आकर्शित करता है एसे सरारती लोग भी हैं जो परेशानी की तलास करते हैं और पिर इसे पा लेते हैं शरार्ती बच्चे प्रिंसिपल के ओफिस में बेचे जाते हैं शरार्ती कमपनिया अकसब जगड़े चुंती हैं जिने वे जीत भी नहीं सकती नेप्स्टर के बारे में सोचें यह नाम ही परेशानी का मतलब था नेप्स्टर के तत्कालिन की शोगर संस्तापक शोन फेनिंग और शान पारकर ने 1999 में शक्ति साली संगीत रिकोर्डिंग उद्योग को बादित करने की दमकी दी अगले वर्स अगले वर्स उन्होंने टाइम्स पत्रिका के कवर पर भी जगए पाली इसके डेर साल बाद उन्हें अदालत में दिवालिया गोशित कर दिया गया पेपाल को विक्टन कारी के रूप में देखा जा सकता था लेकिन हमने किसी भी बड़े पर्तिद्वन्दी को सीधे चुनोती देने की कोशिस नहीं की यह सच है कि हमने इंटरनेट बुगतान के लिए विजा के विवसाई को नुकसान पहुंचाया आप अपने विजा कार के उप्योग के बजाए ऑनलाइन खरिदने के लिए पेपाल का उप्योग कर सकते हैं लेकिन चुकी हमने उल्बुगतान के लिए बाजार का विस्तार किया इसलिए हमने विजा को हमारे मुकावले ज़ादा व्योवसाई दिया यूएस रिकॉर्डिंग उद्योग के साथ नेप्स्टर के नेगटिव संगर्स के विपरीद हमारा संगर्स समगर गतिशिल और सुद्ध सकारात्मक था जैसे ही आप अपने समकक्ष बाजारों में विस्तार करने की योजना तयार करते हैं तो बादित ने हों और ने किसी को करें यथा संभव परतिस परदा से बचें जो डटेगा वही कमाएगा आपने शायद पहले लाव के बारे में सुना होगा यदि आप बाजार में पहली बार प्रवेश कर रहे हैं तो आप परतिस परदा करने के लिए महतोपूर्ण बाजार की हिस्सेदारी हासिल कर सकते हैं लेकिन पहले चलना एक रन्नेती है लक्षे नहीं वास्तों में बविश्य में नगत फ्लो पैदा करना क्या माइने रखता है आखिरी प्रेरिक बनना बेहतर है अर्थात एक विशिष्ट बाजार में आखिरी महान विकास करने के लिए और वर्सों या यहां तक कि दर्सकों के मोनोपली लाग का आनंद लेना बेहतर होता है एसा करने का तरीका एक महतव कांचित दिर्ग कालिंद रिष्टी की और एक छोटे से बाजार पर हावी होना और वहां से आगे बढ़ना है कम से कम इसमें व्यवसाई सतरंज की तरह है ग्रेंड मास्टर चोसे राउल ने इसे अच्छी तरह से कहा है सफल होने के लिए आपको सब कुछ से पहले यानि एन गेम अपने उपर होने वाले आखिरी हमले का अध्यान करना होगा धन्यवाद हिंदियोडियोगुक.com आईए चलते हैं अध्याई 6 की ओर आपका दिन शुब हो अध्याई 6 आप एक लोटरी टिकेट नहीं है हिंदियोडियोगुक.com व्यवसाई में सबसे महत्वकून सवाल यह है कि क्या सफलता भग्या या कोशल से आती है सफल लोग क्या कहते हैं सफल लोगों के बारे में लिखने वाले एक लेखक मेलकम ग्लेडवेल ने आउट लायर्स में घुशना की कि भग्या और उसके फाइदे सफलता का परिनाम है वारेन बपेट ने कुद को भग्याशाली कलब के सदश्य तो जेव बेजोस एमेजन की सफलता को एव शुशनिय ग्राहों के कारण और चुटकला कहते हुए कहते हैं कि इसके लिए आदा भाग्ये आदा समय और बाकी दिमाग उतरदाई था बिल गेर्स दावा करते हैं कि वह भग्ये शाली था इसी कोशल के साथ पैदा हुआ था शायद यह सपस्ट नहीं है कि यह वास्तों में संबव है यार नहीं शायद यह लोग रन्नितिक रूप से विनमर थे हालांकि क्रमबद इंटरप्रेनर्शिप की घटना सभलता की व्यक्या करने की हमारी प्रोवर्ती पर सवाल उठाने लगती है सेंक्टों लोगों ने कई मिलियन डॉलर के व्यवसाय शुरू किये लेकिन इन में से कुछ ही मल्टी मिलियन डॉलर कमपनी बना पाई जैसे स्टीव जोब्स, जैक डॉरेस और एलन मस्क आधी अगर सभलता ज़ादा तर भाग्या की कारण मिलती तो शायर इस परकार के उद्मियों का अस्तित्व ही नहीं होता जन्वरी दो हजार तेरा में ट्विटर और स्वायर के संस्तापक जैक डॉरेस ने अपने दो मिलियन फोलावर्स को ट्विट किया सभलता कभी अचानक नहीं मिलती अधिकांस जवाब स्पस्ट रूप से नकारात्मत थे दे अट्लांटिक में ट्विटर का संधर्ब देते हुए रिपोर्टर एलेक्सिस मैड्रिगल ने उनके ट्विट का जवाब देते हुए लिका था कि बहुत से इंगलिश पुरुशों ने कहा सफलता कभी अचानक नहीं मिलती है यह सच है कि पहले से ही सफल लोगों के पास नई चीजें करने के लिए समय नेटवर्ग, धन और अनुभव है लेकिन शायद हमने उन्हें खारिच करने में बहुत जल्दी कर दी जो अपनी योजना के अनुशार सफल हुए है क्या इस पहस को निश्वक्ष रूप से सुज़ाने का कोई तरीका है दुर्भाग्य से कोई तरीका नहीं है क्योंकि कंपनिया एक्स्पेरिमेंट नहीं है उधारन के लिए हमें फेस्बुक के बारे में साइंटिफिक उतर पाने के लिए 2004 में पीछे जाना होगा और दुनिया की एक अगजार कोपी बनानी होगी और प्रतेक कोपी में फेस्बुक को फिर से शुरू करना होगा ताकि यह देखा जाए कि यह कितने बार सफल होगा लेकिन यह प्रियोग असंबव है प्रतेक कमपनी एद्वितिय परिस्थितियों में शुरू होती है और हर कमपनी केवल एक बार शुरू होती है जब सेंपल एक होता है तो आंकड़े काम नहीं करते बीसमी स्थाबदी के उतरार्दमे ग्यान के पुनर जागरन के साथ किस्मत को महारत, प्रभूत्तव और नियंत्रित करने वाली माना जाती थी हर कोई इस बात पर सहमत था कि आपको वह करना चाहिए जो आप कर सकते हैं उस पर ध्यान के अंद्रित नहीं करें जो आप नहीं कर सकते राल्फ वाल्डो इमर्शन ने इस प्रकरती पर लिखा है कमजोर इनसान भाग्ये और परिस्तियों में विश्वास करते हैं और मजबूत इनसान कारण और प्रभाव में विश्वास करते हैं 1912 में उसके बाद दक्षन दुरो तक पहुंचने वाले पहले खोज करता रोल्ड अमुन से ने लिखा विजे उनका इंतजार कर रही है जिनके पास कुछ करने का होसला है जिसे लोग भाग्ये कहते हैं कोई भी कह सकता है कि दुर्भाग्ये मौजूद नहीं था लेकिन पहले की पीडियों ने अपना भाग्ये बनाने के लिए कड़ी मेहनत में विस्वास किया अगर आपको लगता है कि आपका जीवन बस एक करिश्माई गटना से बदलने वाला है तो इस पुस्तक को क्यों पढ़ा जाए यदि आप लोटरी जीतने वाले लोगों के बारे में कहानिया पढ़ रहे हैं तो स्टार्ट अप के बारे में सीखना बेकार है कहानिया आपको बता सकती हैं कि उन्होंने अपने जादूई कर्तब कैसे किये लेकिन यह नहीं बता सकती कि कैसे जीता जाई जब हम इस तरह के इतियासिक प्रशनों पर बहस करते हैं तो भाग्य को भूत काल में दर्साया जाता है बविशे के बारे में और भी महतोपोन प्रशन है क्या यह डिजाइन और चांस का मामला है क्या आप अपना बविशे नियंतरित कर सकते हैं आप भविशे को स्थिर मानते हैं या आइनिश्चित यदि आप भविशे को मानते हैं तो इसे आप समझने और आकार देने के लिए पहले से ही काम पर लगे होंगे लेकिन अगर आप भविशे को आइनिश्चित समझते हैं तो आप इसे आकार देने की कोशिस करना छोड़ देंगे बविश्य के एनिश्चित द्रिष्टिकोन बताते हैं कि आज हमारी दुनिया में सबसे अधिक निश्क्रिय क्या है जब लोगों के पास ठोस योजनाओं की कमी होती है तो वे विभिन विकल्पों के पॉर्टपोलिय कथा करने के लिए और चारिक नियमों का उप्योग करते हैं यह आज के अमेरिकियों के विवहार का वर्णन करता है मेडल स्कूल में हमें अतिरिक्त पाठ्यकरम गतिविदियां करने के लिए प्रोचाइट किया जाता है हाई स्कूल में महतव कांख्ष छात्र सब कुछ जानने के लिए और भी कठिन परतिस परदा करते हैं जब तक एक छात्र कालेज जाता है तब तक वह एक दसक में पूरी तरह से अज्यात भविश्य के लिए तयार हो जाता है आखिरकार विशेश रूप से कुछ भी नहीं बनता इसके वीपरीद एक दरड़ संकलवान इंसान अनेक तरब ध्यान बटकाने की बज़ाई एक लक्षा चुनता है कुछ अलग करने के लिए अथक काम करने की बज़ाई वहे एक मोनोपली बनाने का वास्विक प्रियास करता है यूवा लोग आज ऐसा नहीं कर रहे हैं क्योंकि उनके चारों और हर कोई एक निश्चित दुनिया में विश्वास को चुका है इसलिए कोई भी केवल एक विश्चित में उतकरश्टा प्राप्त करने के लिए शिक्षा नहीं ले रहा है वहे तो बस विकल्पों को चमडे की गेंद की तरह लपकता है और इसके बाद दूसरे विकल्प आने पर पहले को छोड उसे लपकने के चक्र में रहता है आप भविश्य के बहतर या बत्तर होने की कल्पना कर सकते हैं आशावादी लोग भविश्य का स्वागत करते हैं और निराशावादी से डरते हैं इन सभी संभावनाओं को देखने के बाद चार परकार के विचारुत्पन होते हैं पहला एनिश्चित निराशावाद प्रतेक संस्कृति में और पूरे इतिहास में कुछ सुवानियुक और लगवग सभी लोगों की आउनती की वे निराशावाद की कहानिया होती है आज भी निराशावाद दुनिया की विशाल हिस्सों पर हावी है गंबिर निराशावादी समय में भी एक उम्मीद की केर्ण हमेशा मौजूद रहती है लेकिन हमें पता नहीं कि इसे कैसे पहचाना जाए यह योरोप के 1970 के दसक का वर्णन करता है जब महादवी एप्रतेक्स नोकरशाई का शिकार हो गया आज पूरा यूरो जोन धीमी गती से संकट में जा रहा है और इसका कोई विवारिश नहीं है यूरोपियन चेंडरल बेंक सुधार के लिए कुछ वे नहीं कर रहा है यूएस ट्रेजरी ने डोलर पर इस स्वर में हमें विश्वास है प्रिंट किया है ECB यूरो पर किक देकेंड डाउन दर रोड भी प्रिंट कर सकता है यूरोपियन लोग गटनाओं पर एसे प्रतिकरिया करते हैं जैसे वे उम्मीद करते हैं कि चीजें और वियदे खराब होने जा रही है एनिस्चित निराशावादी यह नहीं जान सकते कि ए परियारिय गिरावट तेज होगी या धिमी विनाशकारी होगी या क्रमिक होगी जो भी कुछ कर सकता है वह बस इसके होने का इंतजार कर रहा है इसलिए वह इस दोरान खा सकता है पी सकता है और अरंद ले सकता है असीम निराशावाद निश्चित निराशावादी मानते हैं कि भविश्य और بھی गहराफ हो सकता है लेकिन चूंकि यह अंदकार में होगा इसलिए उन्हें इसके लिए तयार रहना चाहिए शायद आस्टरिया की बात यह है कि चीन आज दुनिया में सबसे निश्चित निश्चावादी जगए है जब अमेरिकी देखते हैं कि चीनी अर्थविवस्ता तेजी से बढ़ रही है तो हम कल्पना कर सकते हैं कि एक आतम विश्वासी देश अपने भविश्य को समारने में महारत हासिल कर रहा है लेकिन इसा इसलिए है क्योंकि अमेरिकन अभी भी भविश्य को लेगर आशावादी है और यह मानते हैं कि चीन पर अपने आशावाद को थोप सकते हैं चीन के दृष्टी कौन से आर्थिक विकास परियापत तेजी से नहीं हो रहा है हर किसी दूसरे देश को डर है कि चीन का वियापार दुनिया वर में फैल रहा है चीन एक मातर ऐसा देश है जो डरता नहीं है चीन का प्रारंबे काथार बहुत कम है इसलिए वह तेजी से बढ़ सकता है चीन के बढ़ने का सबसे आसान कारण है कि वहे वही काम करें जो पस्चिम पहले से ही कर चुका है और यह वही है जो चीन कर रहा है अधिक कारखानों और गगन्चुम्भी इमारतों के निर्मान के लिए और अधिक कोईला जलाना वैवैसी ही निश्चिद योजनाओं को लागू करना लेकिन चीन की बड़ती आवाधी के कारण संसाधनों की कीमतों में बढ़ोतरी होना जिससे अमीर देशों के जियुन स्तर की बराबरी करना चीन के लिए आसान नहीं है और चीनी इसे जानते है यही कारण है कि चीनी नेतर तो चीजों के बद्दर होने को लेकर आतंकित है प्रतेक वरिष्ट चीनी नेता ने अपने बच्पन में अकाल का अरुवग किया है इसलिए जब पॉलित प्यूरु वह विश्य को देखता है जिसमें आपदा से इंकार नहीं किया जा सकता चीनी जन्ता भी जानती है कि बहरी लोगों को चीन में लाने के लिए आमंतिक किया जा रहा है लेकिन वे उन आमीर चीनी लोगों पर ध्यान नहीं दे रहे हैं जो देश से बहार अपना निवेश बहज रहे हैं गरीब चीनी वे सब कुछ बचा सकते हैं जिसके वे आशा करते हैं कि उनके लिए परियाप्त होगा चीन में हर वर्ग के लोग भविश्य के गहतक परिणामों को लेकर गंभीर है अनंत आशावाद एक निश्चित आशावादी का वविश्य उजवल होगा यदि उसके पास वविश्य की योजना है और वहे इसे बहतर बनाने के लिए काम करता है सत्रवें स्तावदी से 1950 और 60 के दसक तक निश्चित आशावादियों ने पस्च्च में दुनिया का नितरतव किया वेग्यानिकों, इंजिनियरों, डॉक्टरों और व्यापारियों ने दुनिया को अमीर, स्वस्त और पहले की कल्पना की तुल्ना में अधिक लंबे समय तक जीवित रहने लाइक मना दिया जैसा कि कारल मार्क्स और फ्रेडरिक एंजल्स ने उननिस्वें स्थाबदी के बिजनस क्लास को सपष्ट रूप से देखा था सभी पिछली पीडियों की तुल्ना में इस पीडियों ने अधिक विशाल उत्पादच ताक्तों का देर्मान किया मानव, मशिनरी, उद्ध्योग और क्रेशी, रसायन, नेविएशन, रेलवे, इलेक्टिक टेलिगरा, खेती के लिए पूरे मादुविवों का अपस में जुडाओ, नदियों का कैनलाइजेशन सामाजिक शरम से पूरी आबादी के लिए प्रकरती की टाक्तों को अधिन कर जन मानस के लिए उप्योगी बनाया है प्रतेक पीडी के आविसकारक और दूरदर्शी अपने पूरू वर्टियों को पीछे छोड़ रही थे 1843 में लंदन के लोगों को एक नई खुदाई सुरंग दवारा थेमस नदी के नीचे अपना पहला क्रोसिंग बनाने के लिए आमंत्रित किया गया था 1869 में स्वेज नहर ने केपाफ गुड होप के दोर से युरेशियन शिपिंग यातायत को बचाया 1914 में पनामा नहर ने अटलांटिक से प्रसान तक मार्ग कम कर दिया यहां तक की ग्रेट डिप्रेशन भी स्वेज अमेरिका में निरंतर प्रगती में बादा डालने में नकाम रही जो हमेशा दुनिया की सबसे दूर दराज के निश्चित आशावाजियों का घर रहा है Empire State Building 1939 में शुरू हुई थी और 1931 में स्माप्त हुई Golden Gate Breeze 1933 में शुरू हुआ और 1937 में पूरा हुआ Manhattan पर योजना के द्वारा जो 1941 में शुरू हुई वे 1945 तक दुनिया का पहला पर्माणूंबं तैयार कर चुका था अमेरिकियों ने रीमेक करना जारी रखा पे टाइम में दुनिया का चेहरा Interstate राज मार्क पर ना लिका 1956 में निर्मान शुरू किया और पहली 20,000 मील की सड़क 1965 तक ट्राइविंग के लिए खोल थी ही ऐसे मित्य योजना भी इस ग्रै की सते से परे चली गई नासा का अपोलो कारेकरम 1901 में शुरू हुआ और 1922 में समाप्त होने से पहले चंदर मापर इंसान को भीच चुका था बड़ी योजनाई सिर्फ राजनेटिक नेताओं या सरकारी वेग्यानिकों के लिए रक्षित नहीं थी 1940 के उत्राद में जौन रेबर नामके कैलिफोर्निय इनागरीक ने पूरे सेन फ्रांसिस को खाड़ी ख्षे तरकी बोतिक बुगोल को फिर से बनाने की शुरू करने की तैयारी की रेबर एक स्कूली सिक्षक शोक्या रंगमच निर्माता और एक सेल्प मेड इंजिनियर था प्रमान पत्रों की कमी से अंजान उन्होंने सारोजनिक रूप से खाड़ी में दो विशाल बांध बनाने पीने के पानी और सिंचाई के लिए बड़े ताजे पानी की जीलों का निर्मान करने और विकास के लिए 20,000 एकड़ भूमी का पुने उपजव बनाने का प्रस्ताव रखा भले ही उनके पास कोई व्यक्तिकत अधिकार नहीं था फिर भी लोगों ने रेवर योजना को गंबिरता से लिया कैलिफोर्निया में समाचार पत्र संपादगी अपोर्डों दोबारा इसका समर्थन किया गया था अमेरिकी कांग्रेस ने अपनी व्यवहारियता पर सुनवाई की आर्मी कोर आफ इंजिनियर्स ने इसे अनुकरन करने के लिए एक गुभादार सालसिटो गोदाम में खाड़ी के टेड़ एकर के पैमाने का मोडल भी बनाया इन परिक्षणों ने तक्निकी कमियों का खुलासा किया इसलिए योजना को पूरा नहीं किया गया था लेकिन क्या आज कोई भी इस तरह की द्रिष्टी को गंबिरता से ले सकता है 1950 के दसक में लोगों ने बड़ी योजनाओं का स्वागत किया और पूछा कि क्या वे काम करेंगी आज एक स्कुली सिक्षक से आने वाली एक भव्य योजना क्रंकरी के रूप में खारिश कर दी जाएगी और किसी भी 37 साली इनसान से आने वाली लंबी दूरी की द्रिष्टी को है ब्रीज के रूप में स्वागत करवाया जाएगा आज अभी भी उस साल सिटी वेराउस में बेवाडल पर काम कर सकते हैं लेकिन आज यह सिर्फ एक परियाटन का अकर्शन है बविश्य के लिए बड़ी योजनाई केवल पुरातन जिगाशा बन कर रहे गई है 1950 के दसक में अमेरिकियों ने सोचा कि भविश्य के लिए बड़ी योजनाई वेग्यानिकों के लिए छोड़ी जानी चाहिए 1970 के दसक में एक संक्षिप निराशावादी चरण के बाद 1982 के बाद से एनिश्चिप निराशावाद ने अमेरिकी सोच पर प्रभुत्तव बनाई रखा जब एक लंबा बुल बाजार शुरू हुआ और विद भविश्य में आने के लिए इंजिनरिन तरीके के लिए रूट को ग्रहन कर रहा था एक एनिश्चिप ताशावादी के लिए भविश्य बेहतर होगा लेकिन वह नहीं जानता कि वास्तों में कैसे होगा इसलिए वह कोई विसिस्ट योजना नहीं बनाएगा वह भविश्य से लाब की उम्मीद करता है लेकिन इसे ठोस रूप से डिजाइन करने का कोई कार्ण नहीं दिखता है एक नया उत्पाद बनाने के लिए वर्सों काम करने के बजाए एनिश्य ताशावादी पहले से याविश्कार किये गए लोगों को पुनर विवस्तित करते हैं बैंकर पहले से ही मौजूद कमपनियों की पूंची सरंचनाओं को पुनर व्यवस्तित करके पैसे कमाते हैं, वकील पुरानी चीजों पर विवादों को हल करते हैं या अन्य लोगों को उनके मामलों की सरंचना में मदद करते हैं और निजी इक्विटे निवेशक और प्रब कोई आश्चरिया की बात नहीं है कि ये फिल्ड सभी उच डिगरी धारकों की ऐसमान संक्या को आकर्शित करते हैं दो दसकों से रेज्यूमे बनाने के लिए एक उचित उच्वर्ग प्रकरिया उन्मुक करियर की तुल्मा में अधिक उचिते नाम जो पा रहे हैं हाल के सनात्कों के माता पिता अक्सर उन्हें स्थापित पत पर आगे बढ़ता देखकर खुश होते हैं बेबी बून के अजीब इतियास ने एनिश्चित काली नाशावाजियों की एक पीडी का निर्मान किया ताकि इतनी आसानी से परगती की जा सके कि जिसके वे हकदार ह हैं चाहे आप 1945 या 1950 या 1955 में पैदा हुए थे आपके जिवन के केवल 18 वरसों के लिए हर साल चीजें बहतर होती है लेकिन इसका आपके साथ कुछ लेना देना नहीं था तकनिकी प्रगति स्वेचाले त्रोप से बढ़ती परतीत होती है इसलिए भूमर्स बड़ी उमीदो के साथ बढ़े हुए लेकिन उन्हें पूरा करने के लिए कुछ विजिस्ट योजनाई बढ़ी फिर जब 1970 के दसक में तकनिकी प्रगति रुक गई तो अधिकांस ऐसमान बूमर्स के बचाओं में आये ऐसमानता बढ़ी वेसक्ता का हर साल अमीर और सफल के लिए स्वेचा की राए को आकार देते हैं उनके बद्धे आशावाद पर सवाल उठाने के लिए बहुत कम कारण देखते हैं चूंकि ट्रेक किये गई करियर उनके लिए काम करते हैं इसलिए वे कलपना नहीं कर सकते कि वे करियर ट्रेक उनके बच्चों के लिए भी काम करेंगे या नहीं मैलकम ग्लेडवेल का कहना है कि आप अपने भाग्यशाली व्यक्तिकत संदरब को समझे विना बिल केर्स की सबलता को समझ नहीं सकते वह है एक अच्छे परिवार में बढ़ा हुआ कंप्यूटर परियोक साला से सू सचित एक नीजी स्कूल गया और पाल एलन को बच्पन के दोस्त के रूप में पाया लेकिन शायद आप बलकर के रूप में अपने एतियासिक संदरब को मैकवल ग्लेडवेल को नहीं समझ सकते जब बेवी भूमर्ज बड़े होते हैं और यह समझाने के लिए किताबें लिखते हैं कि क्यों एक या कोई अन्य व्यक्ति सफल होता है तो वे मोके से निदारित किसी व्यक्ति विशेश के संदरब की शक्ती को इंगित करते हैं लेकिन वे अपने पसंदीदा स्पस्टी करण के लिए भी बड़े सामाजिक संदरब को याद करते हैं पूरी पीडी बच्पन से सीखने के मोके की शक्ति को खत्म करने और योजना के महतव को कम करने के लिए सीखा है पहले गलेडवेल स्वे निर्मित व्यवसाई की मिथक की एक विरोधा वासिया लोचना कर रहे हैं लेकिन वास्तों में यह उनकी स्वें की पीडी के पारंपरिक दर्श्टिकों को इंगित करता है हमारा सुतंत्र आशावाद एक निश्चित आशावादी भविशय के लिए इंजिनियरों को अंत्रिक्स में आवास और पानी के नीचे शहरों और बस्तियों को डिजाइन करने की आवशकता है और एक एनिश्चित आशावादी भविशय अधिक बैंकरों और वकिलों को आगमन के लिए कहता है विद एनिश्चित कालिन सोथ का प्रतीक है क्योंकि पैसा बनाने का यही एक मतर तरीका है जब आपको पता नहीं होता कि धन कैसे कमाया जाए अगर वे लास्पूल नहीं जाते हैं तो ब्राइट कोलेज के सनातक वॉल स्टेट जाते हैं क्योंकि उनके पास करियर के लिए कोई वास्पूल की ओजना नहीं है और एक बार जब गोल्ड मेंट पहुंचे तो उन्हें पता चला कि विद के अंदर भी सब कुछ एनिश्चित है यह अभी वी आशावादी है यदि आप हारने की उम्मीद करते हैं तो आप बाजारों में नहीं खिलेंगे लेकिन मुलिक सिदान्त यह है कि बाजार समझ से परी है आप कुछ विशेष्ट या वास्टविक नहीं जान सकते एसी स्टेटी में विवी दी करन बेहद महत्वून हो जाता है विद की एनिश्चित्ता विचित्र हो सकती है इस बारे में सोचे कि सफल उदमी जब अपनी कंपनी को वेजते हैं तो उस समय क्या होता है वे पैसे के साथ क्या करते हैं यह वितिय दुनिया में इस तरह दिखता है संस्थापकों को यह पता नहीं होता कि अब इसके साथ क्या करना है इसलिए वे इसे एक बड़े बैंक को दे देते हैं बैंकरों को यह पता नहीं होता कि इसके साथ क्या करना है इसलिए वे इसे संस्थागत निवेश्कों के पोर्टफोलियों में डाइवर्सिफाई कर फैलाते हैं संस्तागत निवेशकों को पता नहीं है कि उनकी इस पूंजे के साथ क्या करना है इसलिए वे स्टोक के पूर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करते हैं कंपनिया प्री कैश्फलों उपन करने के लिए अपने शेर कीमत बढ़ाने की कोशिस करते हैं वे लाबाश जारी करते हैं और शेर वापस करिकते हैं और इसी चक्र को धोराते हैं किसी भी समय श्रंखला में किसी को भी पता नहीं है कि असली अर्थव्यवस्ता में पैसे के साथ क्या करना है लेकिन एक एनिश्चित दुनिया में लोग वास्तों में ऐसी मिद्विकल पसंद करते हैं आप जो कर सकते हैं धन उससे अधिक मुल्यवान है पैसा केवल निश्चित वविश्य ही पैसे को खत्म करने का साधन होता है यहे खुद खत्म नहीं होता एनिश्चित राजनिती पहले राजनिता चुनाओं के समय अधिकारिक तोर पर जन्ता से जुड़ते थे लेकिन आजबे हर पल जन्ता के विचारों से जुड़े होते हैं अधुनिक मद्दान से राजनिताओं को अपनी छवी को पुरू वर्ती सारजनि निगराई से मेल काने में सक्षम बनाता है इसलिए अधिकांस ऐसा ही करते हैं नाट सिल्वर की चुनाओं वहिश्यवाणिया उलेखनिया रूप से सकीक हैं लेकिन यहे भी उलेखनिया है कि अब हर चार साल में कितनी बड़ी कहानी पंती है इस बारे में सांकी किये वहिश्यवाणियों से हम सब और अधिक पर भावित हुए हैं कि देश हम दस या बिस साल की तरह दिखने के बारे में दूर दर्सी बहुश्यवाणियों के मुकाबले सबताहों में सोच रहा है और यह सिर्थ चुनावी पर किरिया नहीं है सरकार का चरीतर भी बहुत एनिस्चित हो गया है सरकार परमाणों हत्यार और चंदर अन्वेंशन जैसे समश्याओं के जटिल समादानों का समन्वे करने में सक्षम होती थी लेकिन आज एनिस्चित काल के 40 वर्सों बाद सरकार मुख्य रोप से बीमा करती है बड़ी समश्याओं के समादान, चिकित्सा, सामाजिक सुरक्षा और अन्य हस्तांतन बुक्तान कारे गुर्मों को आगे बढ़ाती है इसमें कोई आस्टिया की बात नहीं है कि 1905 से एंटाइटेल्मेंट खर्च हर साल विवेक पूर्ण खर्च किया है विवेक पूर्ण खर्च बढ़ाने के लिए हमें विस्ष्ट समच्चाओं को हल करने के लिए निश्चित युजनाओं की आवशकता होगी लेकिन एंटाइटेल्मेंट खर्च के एंश्चित तरक के अनुसाब चीजों को बहतर बनाने के लिए हम ज्यादा खर्च कर रहे हैं एनिस्चित कालिन दर्शन आप सिर्फ राजनिती में ही नहीं बलकि राजनितिक दर्शनिकों के विचारों के एनिस्चित कालिन दरिश्टी कोण में देख सकते हैं जिनके विचार लेफ्ट और राइट दोनों तरह के ही हैं प्राचिन दुनिया का दर्शन निराशावादी था प्लेटो, अरिस्टोटल, एपिक्यूरस और लुक्रिटिस सभी ने मानुक्षमता पर सक्ट सिमाई स्विकार की एक मातर सवाल यह है था कि हमारे दुखत भग्या का सामना कैसे किया जाए आदुनिक दार्शनिक जादातर आशावादी थे दाईं और हरबर स्पेंसर से केंदर में हेगल और बाईं और मार्क्स तक 19. स्थावदी में प्रग्ति के विश्वास को साजा किया गया इन विचारकों ने मोतिक रूप से बेहतर तरीके से मानव जीवन को बदलने के लिए मोतिक प्रग्ति के उमीद की वे निश्चित आशावादी थे 20. स्थावदी के उत्रार्द में एनिश्चित काली इंदरसन सामने आई दो प्रमुक राजनितिक विचारक जोन रॉल्स और रावर्ट नोजिक को आम तोर पर कठोर विरोधी के रूप में देखा जाता है समानतावादी बाईयोर रावल निश्पक्षता और वितरन के प्रशनों से चिंतिप थे सोतंतरतावादी अधिकार पर नोजिक ने व्यक्तिकत आजाती को अधिक्तम करने पर ध्यान के नरित किया वे दोनों मानते थे कि लोग शांती से एक दूसरे के साथ मिल सकते हैं इसलिए पूरूरूजों के विपरीट वे आशावादी थे लेकिन स्पेंसर या मार्क के विपरीट राल्स और नोजिक एनिश्चित आशावादी थे उनके पास बहुश्य का कोई विसिष्ट दरिश्टिकोन नहीं था उनकी एनिश्चित अके विविन रूप थे रावल ने अग्यानता के गुवट के साथ नियाएका शिधान्त शुरू किया निश्पक्ष राजनितिक तर्क दुनिया के ग्यान के साथ किसी के लिए असंबव मना जाता है क्योंकि यह ठोस रूप से मौजूद है एदिवितिया लोगों और वास्टविक टेकनोलोजी की हमारी वास्टविक दुनिया को बदलने की कोशिश करने के बजाए राल्स ने निश्पक्षता के साथ अंतर नहीं तस्तिर समाज के बारे में कल्पना बहुत कती जीलता के साथ की नोजिक ने राल्स की पैटर्न अवधारना का विरोध किया नोजिक के लिए किसी भी स्वेचिक विनिमे की अनुमती दी जानी चाहिए और कोई सामाजिक पैटर्न रख रखाओ उचित ठहराने के लिए प्रयाप्त नहीं हो सकता राल्स की तुलना में अच्छे समाज के बारे में उनके पास कोई ठोस विचार नहीं था दोनों ने प्रक्रिया पर ध्यान के मृत किया आज हम बाएं उत्तरदाई, समानतावाद और उदारवादी विक्तितों के बीच मत बेदों को अती रंजित करते हैं क्योंकि लगवग हर कोई अपना सामान्य एनिश्चित तरिश्चिकोंड रखता है दर्सन, राजनिती और व्यापार में प्रक्रिया पर बहस भी एक बेहतर बर्विश्य के लिए ठोस योजना बनाने के लिए अन्तहीन रूप से एक तरीका पन गया है एनिश्चित जीवन हमारे पूर वजों ने मानव जीवन को समझने और विस्तार करने की मांगती उन्निस सु इस्ताबदी में कोज करता हूने फलोरिडा के जंगलों में जबाने वाले फ़मारे को खो जा फ्रांसिस बेकन ने लिखा था कि जीवन की लंबाई को एक महान दवा की शाखा माना जाना चाहिए 1960 के दसक में रोबर्ट बायल ने विज्ञान के वविशे के लिए जवान रहने के रहशे पर अपनी प्रसिद सागने को जंता की सामने रखा चाहे मुगोली कान्वेंशन या प्रियोग शाला नुसंधान के माद्यम से पुनर जागन के सरवत्तम काल में मृत्यू के बारे में सोचा गया था हमने अभी तक जीवन के रहशे को उजागर नहीं किया है लेकिन उन्निस्वें स्ताबदी में बीमा करताओं और सांख्य की विदों ने सफलता पुर्वक मृत्यू के बारे में एक रहशे प्रकट किया जो आज भी हमारी सोच को नियंद्रित करता है उन्होंने पाया कि इसे गनित्य संभावनाओं में कैसे व्यक्त किया जाई मोटलेटी चार्ट यानि जीवन सारनी हमें किसी दिये गए वर्ष में मरने की हमारी संभावना बताती है पिछली पीडियों को इसके बारे में कुछ नहीं पता था हालांकि बेहतर भी मानुबंदों के बगले में हमने दिरगाईयों के बारे में रह्षों की खोद छोड़ दी है मानव जीवन काल की वर्तमान सरंकला के व्यवस्तित ग्यान की यह सीमा प्राकरतिक प्रतीत होती है आज हमारे समाज को दोनों विचारों से पार जाना है कि मदत्यू दोनों एपरियारिय और एनिश्चित है इस बीच जीव विग्यान के एजेंड़ों को आकार देने के लिए अनेक संबवध रिष्टी कोन आ गई है 1928 में स्कोटिस विग्यानिक अलेकजेंडर फ्लेमिंग ने पाया कि एक रहषय में जिवानी उरोधी का वक एक पैट्री डिश पर उगया गया था जो वह अपनी प्रियोग साला में रखना भूल गए थे उसने दुरुगट नावश पेनिसिलिन की खोज की विग्यानिकों ने तब से मोके की शक्ति का उप्योग करने की मांग की आदुनिक दवा की खोज का लक्षे फ्लेमिंग की अलग अलग परिस्तितियों में एक मिलियन गुना बढ़ाना है फार्मेसिटिकल कमपनियां सटीग दवा खोजने की उम्मीद करते हुए एनिस्चित योगिकों के सईयोजन के माद्यम से एनिस्चित रूप से खोज करती है लेकिन यह काम नहीं कर रहा है और साथ ही इसका इस्तेमाल भी नहीं किया जाता है पिछली दोस्त आपडियों में नाटकिय परगती के बावचूद हाल के दस्कों में बायो टेकनोलजी ने निवेसकों या मरेजों की अपेक्षाओं को पूरा नहीं किया है नई दवाओं की संक्या से अधिक सूचना फ्रोदोकी की पहले से कहीं अधिक तेजी से बढ़ी है आस बायो टेक के लिए बड़ा सवाल यह है कि क्या यह कभी भी इसी तरह की प्रगती करेगा बायो टेक स्टार्ट अप है निश्चित का लिन सोच का एक बड़ा उधारन है शोद करता उन चीजों के साथ प्रियोग करते हैं तो सरीर के सिस्टम के जैसे काम करते हैं इस बारे में निश्चित सिदानतों को परिश्कर्द करने के बजाए उनункि पर काम करते हैं जीव विग्यानी कहते हैं कि उन्हें इस तरह से काम करने की आवशक्ता है क्योंकि आंतरिक जीव क्यान कठिन है उनके अनुसार IT स्टार्ट अप काम करते हैं क्योंकि हमने कम्प्यूटर स्वे मनाया है और उन्हें विश्वस्निय रूप से हमारे आदेशों का पालन करने के लिए डिजाइन किया गया है बायोटेक मुश्किल है क्योंकि हमने अपने शरीर को डिजाइन नहीं किया है और जितना अधिक हमने के बारे में सीखते हैं उतना अधिक वेज़ जटिल होते जाते हैं लेकिन आज यह आच्छिय करना संभव है कि जीव विज्ञान की वास्तुई कठिनाई बायोटेक स्टार्ट अप के लिए सामन्य रूप से व्यापार के लिए एनिस्चित द्रिष्टिकोन के लिए बहाना बन गई है इसमें शामिल अधिकांस लोग अंततै कुछ चीजों को काम करने की उम्मीद करते हैं लेकिन कुछ सभलता के लिए जरूरी तिवरता के स्टर के साथ एक विशिष्ट कमपनी बनाना चाते हैं यह उन प्रोफेसरों के साथ होता है जो अक्सर पूर्ण कालिक करमचारियों के वज़ाई पार्ट टाइम सलाकार बन जाते हैं यहां तक की अपने स्वें के सोच से शुरू होने वाले बायोटेक स्टार्ट अप के लिए भी फिर हर कोई प्रोफेसरों के एनिश्चित द्रिष्टिकों का नुस्वन करता है सोतंतरतावादियों के लिए यह दावा करना आसान है कि भारी विनी में बायोटेक को पीछे रखता है लेकिन एनिश्चित आशावाद बायोटेक के भविश्य के लिए और भी बड़ी चुनोती पैदा कर सकता है एनिश्चित आशावाद भी संभव है हमारे एनिश्चित का लिन आशावादी निरने कि इस तरह का भविश्य बनाएंगे यदि एक परिवार मचद कर रहा है तो कम से कम वह बाद में खर्च करने के लिए पैसे की उम्मीद दो कर सकता है और यदि अमेरिकी कमपनिया निवेश कर रही है तो वे भविश्य में नई संपत्ति के पुरुसकारों का फाइदा उठाने की उम्मीद कर सकते हैं लेकिन अमेरिकी परिवार लगबग कुछ भी बचा रहे हैं और अमेरिकी कमपनिया नई परियोजनाओं में निवेश किये बिना अपने बैलेंस सीट में धेर सारादा निकठा कर रही है क्योंकि उनके पास भविश्य के लिए कोई ठोस योजना नहीं है भविश्य के अन्यती निविचार काम कर सकते हैं जब आप भविश्य में भविश्य का निर्मान करते हैं तो ऐ सिमित आशावाद काम करता है ऐ सिमित निराशावाद निर्मान के द्वारा काम करता है जिसे किसी भी चीज़ की उमीद किये बिना कोपी किया जा सकता है ऐ निश्चित निराशावाद एनिश्चित निराशावाद काम करता है क्योंकि यह आत्म निर्वर है यदि आप कम उमिदों के साथ एक स्केलर है जो की यह है लेकिन एनिश्चित आशावाद सौभावी क्रूप से असम्भव पत्तित होता है अगर कोई इसके लिए योजना नहीं बनाता तो भविश्य बेहतर कैसे हो सकता है असल में आधुनिक दुनिया में अधिकांस लोगों ने पहले चही इस सवाल का जवाब सुना है योजना के विना प्रगती वह है जिसे हम विकास कहते हैं डार्विन ने स्वें लिखा था कि जीवन किसी भी विक्ति के इरादे के विना प्रगती करता है प्रतेक जीवित चीज किसी अन्य जीव पर केवले एक एनिश्चित पुनरावर्ती है और सरवत्तम पुनरावर्तियां हमेशा जीतती है डार्विन का सिदान त्रिलो बाइट्स और डाइनोसोर की उत्पत्ति को समझाता है लेकिन क्या इसे डोमेन तक बढ़ाया चासकता है जो बहुत दूर है जैसे न्यूटनियन बोतिकी ब्लैक होल या विग बैंक को समझा नहीं सकता यह स्पस्ट नहीं है कि डार्विनियन जीविग्यान को एक बहतर समाज बनाने या किसी नए व्यवसाई को कैसे तयार करना है यह समझना चाहिए फिर भी हाल के वर्षों में डार्विनियन रूपक व्यापार में आम हो गए है पत्रकार परतिसपर्दी बाजार में कोर्पोरेट अस्तितों के लिए परतियोगी फरिष्थितिक तंतर में शब्दाबली अस्तितों का आंकलन करते हैं इसलिए डिजिटल डार्विनवाद, डोटकॉम डार्विनवाद और क्लिक वेस्ट का उत्तर जीविता जैसे सिर्शक मन गए हैं यहां तक की इंजिनिरिंग संसालिद सिलिकोन घाटी में भी इस पल के बज़वर्ड एक छोटा स्टार्टप बनाने के लिए कहते हैं जो जिसे हमेशा बदलते परियावन के लिए अनुखुलित और विक्षित कर सकते हैं उद्मियों को बताया जाएगा कि कुछ भी पहले से ही ज्यात नहीं किया जा सकता है हमें यह जानना चाहिए कि ग्रहाद क्या चाहते हैं वे नियुन्तम व्यवहारिय उतुपाद से अधिक कुछ नहीं बनाते हैं और सफलता के लिए अपना रास्ता फिर्शे शुरू करते हैं लेकिन छोटी शुरुवात एक परनाली है लक्षे नहीं पहले से मौजूद चीजों में छोटे बदलाओ करना आपको स्थानिय अधिक्तम ले जा सकता है लेकिन यह आपको वेस्विक अधिक्तम खोजने में मदद नहीं करेगा आप एक एप का सबसे अच्छा संस्कर्ण मना सकते हैं जो लोगों को अपने आईपॉन से टोईलेट पेपर ओर्डर करने देता है लेकिन एक बोल्ड प्लान के बिना पुनरावर्ती आपको जीरो से एक तक नहीं ले जा पाएगा यह कंपनी एनिश्चित काली नाशावादी के लिए सबसे अजीब जगए है आपको ऐसा करने की योजना के बिना अपने व्यवसाई को सफल होने की उमीद क्यों करनी चाहिए दार्विन वाद अन्य संदर्व मों में एक अच्छा सिधान्थ हो सकता है लेकिन स्टार्ट अप में गुद्धिमान डिजाइन सबसे अच्छा काम करता है डिजाइन की वापसी इस मोके पर डिजाइन को प्रात्मिक्ता देने का क्या आर्थ होगा आज अच्छी डिजाइन एक संदर्य अनिवारेता है यह सच है कि हर महान उद्धमी पहले और सबसे पहले एक डिजाइनर है कोई भी जिसने आई डिवाइस या मैक बुक को देखा है उसने दरश्य और अनुभरी पूरुन्टा के साथ स्टीव जोग के जुनून का नतीजा महसूस किया है लेकिन नोकलियों से सीखने के लिए सबसे महतोफून सबक सुन्दरिया सास्तर से कोई लेना देना नहीं है टिजाइन की गई सबसे बड़ी बात उसका प्यवसाय था एपल ने नई उत्वादों को बनाने और प्रवावी डंग से वित्रित करने के लिए निश्चित बहु वर्षिया योजनाओं की कलपना की और उन्हें लागू किया निउन्तव व्यवारी उत्वादों को भूल जाओ जब से उन्होंने 1976 में एपल शुरू किया जबस ने देखा कि आप साउधानी पूरु की योजना के माद्यम से दुनिया को बदल सकते हैं ने की फोकस समूपर्ति करिया को सुनकर या दूसरों की सबलताओं की नकल बना कर लंबी अवदी की योजना अक्सर हमारी एनिश्चित कालिन अल्प कालिन दुनिया दौरा कम मुल्यांकन की जाती है जब पहला इपार्ट अक्तुवर 2001 में जारी किया गया था तो उद्ध्योग विशलेसकों के दौरा मैकिन्तोस को उप्योग करताओं के लिए एक अच्छी सुविधा से अधिक नहीं देखा जा सकता था जो दुनिया के बाकी हिस्टों में कोई फर्क नहीं डालेगा जाब्स ने आई पैड को पोर्टेबल पीसी उपकरणों की एक नई पिड़ी की योजना बनाई लेकिन अधिकास लोगों के लिए यह है रहश्य एद्रश्य था योजना की शक्ती नेजी कमपनियों के मुल्याकन की कठनाई बताती है जब एक बड़ी कमपनी सफल स्टार्ट अप हासिल करने का प्रस्ताव देती है तो यह लगबग हमेशा बहुत अधिक या बहुत कम परदान करती है संस्थाफक के बलतब बेचते हैं जब उनके पास कमपनी के लिए कोई ठोस द्रिश्य कोन नहीं होता है इस मामले में अधिक रहन करता शायद अधिक मुगदान करता है मजबूत योजनाओं के साथ निश्चित संस्थाफक बेचते नहीं है जिसका मतलब है कि परस्ताओ परियाप्त नहीं था जब याहू ने जुलाई 2006 में एक बिलियन डोलर में फेस्बूक को खरेने की पेसकस की तब मैंने सोचा कि हमें कम से कम इस पर विचार करना चाहिए लेकिन मार्क जूबर कर बोर्ड की बैठिक में चले गए और गोशना की ठीक है दोस्तों यह सिर्फ एक उपचारिकता है इसे दस मिनट से अधिक समय नहीं लेना चाहिए हम स्पस्ट रूप से इसे बेचने नहीं जा रहे हैं मार्क ने देखा कि वह कंपनी को कहां ले जा सकता है लेकिन यहूँ एसा नहीं कर पाया एक अच्छी निश्चित योजना वाले व्यवसाई को हमेशा एसी दुनिया में कमा का जाता है जहां लोग भविश्य को एनिश्चित रूप से देखते हैं आप एक लोटरी टिकेट नहीं है हमें एक निश्चित भविश्य में अपना रास्ता खोजना है और पश्च में दुनिया को ऐसा करने के लिए सांस्कृतिक करांती से कम कुछ भी नहीं चाहिए कहां से शुरुवात करें जोन राल्स को दर्सन विबागों में विस्तापित होने की आफशकता होगी मेलकम गलेडवेल को अपने सिदांतों को बदलने के लिए राजी किया जाना चाहिए और राजनेताओं को राजनीती से प्रेरित किया जाना चाहिए लेकिन चाहे हमारे राजनेता कुछ भी कहते हैं दर्सन के प्रोफेसरों और गलेडवेल दुनिया को अपने तरीके से प्रस्तूप करते हैं उन भीड़ वाले क्षेत्रों में बल्लाओ करना बेहद मुस्किल है जहां अच्छे इरादों के साथ मस्दिश्क काम कर रहे हैं एक स्टार्टप ने केवल अपने जीवन के बारे में बल्कि यह इस दुनिया के छोटे से हिस्से के रूप में सबसे बड़ा प्रियास है जिस पर आप निश्चित निकुनता प्राप्त कर सकते हैं यह संभावना के अन्याए पूर्ण अध्याचारों को खारिज करके शुरू होता है बस आप एक लोटरी टिकेट मातर नहीं है धन्यवाद हिंदी ओडियोगुक डोट कॉम आईए चलते हैं अध्याए साथ की ओर आपका दिन शुब हो अध्याए साथ पैसे का पीछा करें हिंदी ओडियोगुक डोट कॉम पैसा पैसा बनाता है जिसके पास है उसे और अभिक दिया जाएगा और जिसके पास कम है उससे लिया जाएगा अलबर्ट आइस्टीन ने वही देखा जब उन्होंने कहा कि चक्रवर्ती ब्याज दुनिया का आठवा आजूबा है सबसे बड़ी गनितिय खोज या यहां तक कह सकते हैं कि यह ब्रमान्ड में सबसे शक्ती शाली शक्ती है आप जिस भी परिवासा को पसंद करते हो आप इस संदेश को नजर अंदाज नहीं कर सकते गातिय व्रदी को कभी कम मत समझें असल में इस बात का कोई सबूत नहीं है कि आइस्टीन ने इन उधार्णों में से किसी को कहा हो लेकिन यह गलत फहिमी संदेश को मजबूट करती है जीवन भर की प्रतिभा के मूलधन का निवेश करने के बाद आइस्टीन ने उन चीजों के लिए स्रेप रप्त करके कबर में जाने तक प्याज कमाना जारी रखा है ज़्यादातर बातें भुला दी जाती है दूसरी और आइस्टीन और सेक्सपियर जैसे कुछ चुनिदा लोगों को लगातार संदर्बित किया जाता है और उनको हमेशा याद किया जाता है हमें आस्टरिय नहीं होना चाहिए क्योंकि कम ही अक्सर ऐसमान परिनाम प्राप्त करते हैं 1906 में अर्थसास्त्री विल प्रेडो पैरेतों ने पाया कि पैरेतों सिधान्त या कहें 80-20 नियम जब उन्होंने देखा कि इटली में 20% लोगों के पास 80% भूमी का स्वामी तव है उन्होंने प्रकतिक रूप में एक ऐसी घटना देखी कि उनके बगीचे की 20% जगय पर बोई गई मटर से 80% उत्पाधन हुआ यह ऐसा अधन रूप से स्टार्क पैटर्न है जिसमें एक छोटे से बीजने सभी बादाओं को पार करते हुए पोधे बाहर निकलते हैं जो हमें प्रकतिक और सामाजिक दुनिया में हर जगय दिखते हैं सबसे विनाशकारी भूकम सेंउक्त रूप से सभी छोटे भूकमपों की तुल्ना में कई गुना अधिक शक्तिशाली होता है सबसे बड़े शहरों ने भी छोटे छोटे शहरों को एक साथ रखा है और इसी तरह मौनोपली व्यवसाई भी लाकों एविवाजित परतियोगियों की तुल्ना में अधिक मुल्यवान होते है आइस्टिन ने कहा या नहीं कहा लेकिन इसे शक्तिशाली नियम इसलिए नाम दिया गया क्योंकि गातिय समय करन ऐसमान वितरन का वरन करते हैं ब्रमान का यही नियम है यह हमारे आसपास पूरी तरह इसे परिभाशित है कि हम आम तोर पर इसे नहीं देखते हैं यह अध्याई हमें सिखाता है कि जब आप पैसे का पालन करते हैं तो शक्ति का नियम कैसे दिखाई देता है वेंचर पूंजी में जहां निवेश प्रारंभी चरण की कमपनियों में गातिय व्रदी से लाब उठाने का प्रयास करते हैं कुछ कमपनियान ने सभी की तुलना में तेजी से अधिक मुल्य पराप्त करती है ज़्यादा तर व्यवसायों को वेंचर पूंजी से निपटने की जरूरत नहीं होती लेकिन सभी को वास्तों में एक बात पता होना चाहिए कि वेंचर पूंजी पती इसे समझने के लिए संगर्स करते हैं हम एक सामान्य दुनिया में नहीं रहते बलकि एक शक्ती के कानून के दरगत रहते हैं वेंचर कैपिटल का पावर वेंचर कैपिटलिस्टिक प्रारंबिक चर्ण की कमपनियों को वादा करने से पहचान, निधी और लक्षय का लाब रखते हैं वें इंस्टिटूशनल और अमीर लोगों से धंज उटाते हैं और इसे एक फंड में पूल करते हैं और प्रोद्योगी की कपनियों में निवेश करते हैं उनका मानना है कि इससे वे अधिक मुल्यवान बन जाएंगे यदि वे इससे बाहर निकलते हैं तो वे रिटर्न पर लगबग 20% कटोकी करते हैं एक वेंचर फंड तब ही पैसा बनाता है जब उसके पॉर्टफोलियों में कमपनिया अधिक मुल्यवान हो जाएं या सारवजनिक हो जाती है या बड़ी कमपनियों दवारा खरीदी जाती है वेंचर फंडों की आम तोर पर 10 साल की उम्र होती है क्योंकि सफल कमपनियों के बढ़ने और बाहर निकलने के लिए समय लगता है लेकिन अधिकांस वेंचर समर्थिट कमपनिया आईक्यों नहीं लाती या अधिक रहत नहीं होती है लेकिन सब से आई सफल वो रहती है जो आम तोर पर शुरू होने के तुरंत बाद इसे शुरू करती है इन शुरुवातिया सबलताओं के कारण एक वेंचर फंड आम तोर पर पहले ही पैसे खो देता है वेंचर कैपिटल उमीद करते हैं कि सफल पोर्टपोलियो कमपनिया अपने गहतिया विकासदर को प्रभावित करने स्केल करने पर फंड के मुल्य को नाटकीय रूप से कुछ वरसों के समय में बढ़ा देगी बड़ा सवाल यह है कि यह अधिगरेन कब होगा अधिकास के लिए जवाब कभी नहीं होता अधिकास स्टार्टप विफल हो जाते हैं और अधिकास फंड उनके साथ ही विफल हो जाते हैं प्रतेक venture capital जानता है कि उनका काम उन कमपनियों को ढूंड़ना है जो सफल होंगी हालां कि अनुववी निवेशक भी इस गठना को केवल सता ही समझते हैं वे जानते हैं कि कमपनियां अलग हैं लेकिन वे अंतर को कम समझते हैं गलती यह उमीद करने में है कि venture return सामन्य रूप से वित्रित किया जाएगा यानि बुरी कमपनियां ऐस वल हो जाएंगी मद्यम लोग प्लैट रहेंगे और अच्छे लोग दुगुना या चारगुना return पाएंगे इस blend pattern को मानते हुए निवेशक एक विविद पोर्टपोलियो इकठा करते हैं और उमीद करते हैं कि वे विजयता रहेंगे लेकिन यह प्रार्पना दृष्टिकॉन आम तोर पर पूरे पोर्टपोलियो को बिना किसी hit के फ्लोप कर देता है एसा इसलिए है क्योंकि वेंचर रेटर समगर वितरन का पालन नहीं करते हैं इसके बजाए वे एक पावर ला का पालन करते हैं कुछ छोटी कमपनियों ने मूल रूप से सभी से बहतर प्रदर्शन किया यदि आप बहुत कम कमपनियों की एकल मनोदोसा की खोज के बजाए डाइवर्सिफिकेशन पर ध्यान के निर्थ करते हैं जो अत्यदिक मुल्यवान हो सकते हैं तो आप उन दुल्लब कमपनियों को पहली जगे पर रखेंगे फाउंडर्स फंड में हमारे परिणाम इस स्कैव प्रेटर्ण को चित्रित करते हैं फेस्टुक 2005 के फंड में सबसे अच्छा निवेस था यह अकेला अन्य सभी संयूट पोर्पोलियों की तुल्ला में अधिक लाबदायक रहा दूसरा सबसे अच्छा निवेस पेलेंटियर फेस्बुक को छोड़ दूसरे निवेसों को योग से अधिक रेटर्ण के साथ कमाई की यह पैटर्न ऐसा मान्य नहीं है हम इसे अपने सभी अन्य फंडों में भी देखते हैं वेंचर कुझी में सबसे बड़ा रहश्य यह है कि सफल फंड में सबसे अच्छा निवेस सेंट फंड के पूरे शेश के बराबर या बेहतर परदर्शन करता है यह वेंचर कैपिटल के लिए दो बहुत अजीव नियमों का परियाई है सबसे पहले केवल उन कंपनियों में निवेस करें जिन के पास पूरे फंड के मुल्य को वापस करने की क्षमता है यह एक डरावना नियम है क्योंकि यह संभावित निवेस की विशाल वहुमत को समाप्त करता है यही नियम संक्या दो हो जाती है क्योंकि नियम संक्याईक इतनी प्रतिबंदित हैं कि कोई अन्य नियम नहीं हो सकता गोर करें जब आप पहले नियम को तोड़ते हैं तो क्या होता है एंडरसन होरोविट्स ने 2010 में इंस्टाग्राम में धाई लाग डोलर का निवेश किया जब फेस्बुक ने दो साल बाद एक बिलियन डोलर में इंस्टाग्राम को खरीदा तो एंडरसन ने 78 मिलियन डोलर की कमाई की एक साल में 292 में गुना ज़्यादा रिटर्न यहे एक ऐसा धारन वापसी है जो वैली के सर्वस रेश फर्म की परतिष्टा को उप्युक्त बनाती है लेकिन एक अजीव तरीके से यहे लगवग प्रियाप्त नहीं है क्योंकि एंडरसन होरोविट्स के पास डेट बिलियन डोलर का फंड है अगर उन्होंने केवल ढाई लाख डोलर के चेक लिखे हैं तो उन्हें बाकी बचे धन पर कमाने के लिए 19 इंस्टाग्राम ढूना होगा यही कारण है कि निवेशक आम तोर पर विद पोशन की किसी भी कमपनी में बहुत अधिक धन डालते हैं वेंचर कैपिटल को उन कमपनियों से केवल मुठी भर मिलना चाहिए जो सफलता पूरवक जीरो से एक तक चले जाएंगे और फिर उन्हें हर संसादन के साथ वापस ले लेंगे बेशक कोई भी निच्ची तुरूप से पता नहीं कर सकता कि कौन सी कमपनिया सफल होंगी इसलिए सर्वस्टेस्ट वेंचर कैपिटल फर्मों के पास पॉर्टपोलियों भी हैं हालंकि एक अच्चे वेंचर पॉर्टपोलियों में प्रतेक कमपनी के पास बड़े स्थर पर सफल होने की एक शमता होनी चाहिए संस्ताफक फंड में हम एक फंड में पांस से साथ कमपनियों पर ध्यान के नरीद करते हैं जिन में से प्रतेक को लगता है कि यह अपने एद्वितिय मुलिक सिधानतों के आदाहर पर मल्टी बिलियन डॉलर का व्यावसाय बन सकता है जब भी आप एक व्यापार के पदार्थ से वितिय सवाल पर जाते हैं कि यह एक विविद हेजिंग रन निती में फिट बैठता है या नहीं वेंचर निवेस लोटरी टिकेट खरीवने की तरह दिखता है और एक बार जब आप सोचते हैं कि आप लोटरी खेल रहे हैं तो आप पहले ही मनोवग्यानिक रूप से हारने के लिए तयार हैं क्यों लोग शक्ति के कानून को अंदेखा करते हैं सबी लोगों का पेशे वर वेंचर कैपिटल क्यों शक्ति के कानून को देखने में विफल रहेगा एक बात के लिए यह समय के साथ ही स्पस्ट हो जाता है और यहां तक की प्रोदोग की निवेशक भी वर्तमान में रहते हैं दस कमपनियों में एक अधिकार बनने की क्षमता के साथ एक फर्म पहले से ही ऐस समान्य रूप से अनुशाशित पोर्टोलियों में निवेशकी कल्पना करें गातियव रदी से पहले यह कमपनियां बहुत समान दिखाई देती है अगले कुछ वर्षों में कुछ कम्पनिया ऐस अपल हो जाएंगी जबकि अन्य सपल होने लगेंगी मुल्यवान अलग हो जाएंगे लेकिन खातियव रदी और रेखिय विकास के बीच का अंतर ऐस पस्टो होगा हालंकि दस वर्षों बाद और फोलियो विजेताओं और हारने वालों के बीच अंतर नहीं किया जाएगा इसे एक प्रमुक निवेश और बाकी सब के बीच विवाजित किया जाएगा लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता कि सत्ता कानून के अंतिम परिनाम कितने स्पस्ट हैं यह दैनी का नुबव को पतिविम्बित नहीं करता है चुकि निवेशक अपना अधिकांस समय नई निवेश करने में वे कमपनियों के शुरुवाती चरणों में भाग लेते हैं इसलिए जिन कमपनियों के साथ वे काम करते हैं वे ओसत होती हैं निवेशकों और उदमियों को हर दिन समझने वाले अधिकांस मतभेद सपलता के सापेक्षिस्तरों के बीच होते हैं ने कि घातिय प्रभुतव और विफलता के बीच और चूंकि कोई भी निवेश पर छोड़ना नहीं चाता है इसलिए वेंचर कैपिटल आम तोर पर सबसे अधिक समझ्या ग्रस्त कमपनियों पर अधिक समय बिताते हैं क्योंकि सटीक रूप से सपल होने की उन्हीं की संभावना होती है यदि तेजी से बढ़ते स्टार्ट अप में विशे सग्यता रखने वाले निवेशक भी शक्ती के नियम को याद करते हैं तो यह आस्चरिय की बात नहीं है कि ज़्यादातर लोग इसे याद करते हैं पावर लाड डिस्ट्रिबूशन इतना बड़ा है कि वे साधे द्रिष्टी में छिपाते हैं उधारन के लिए जब सिलिकोन वैली के बाहर ज़्यादातर लोग वेंचर कुझी के बारे में सोचते हैं वे केवल ABC के शोट टैंक की तरह चोटे दिखते हैं आखिरकार US में प्रतेक मर्स एक परतिसद से कम नई वैवसाय शुरू हुए वेंचर विद पोशन प्राप्त हुआ और वेंचर कैपिटल को कुल निवेश खाता GDP का 0.2 परतिसद प्राप्त हुआ लेकिन उन निवेशों के परिणाम ऐसमान भूप से पूरी अर्थ व्यावस्ता को प्रेदित करते हैं वेंचर समर्थित सभी निजिक शेत्र की कमपनिया 11 परतिसद नोकियों को जनम देती हैं वे GDP के आश्य जनक 21 परतिसद के बराबर राष्ट्रिय वराजसों उत्पन करती हैं दर असल दरजनों सबसे बड़ी तक्निकी कमपनिया वेंचर समर्थित होती हैं साथ में अन्य सभी तकनिकी कंपणियों की तुलना में उन बारा कंपणियों का मुल्य दो ट्रिलियन डोलर से ज़ादा था शक्ति के नियमों का कैसे उक्योग करें निवेश कानून निवेशकों के लिए ही नहीं बलकि सभी के लिए महतवपून है क्योंकि हर कोई एक निवेशक है एक उद्धमी स्टार्टप पर अपना समय बिदा कर एक बड़ा निवेशक करता है इसलिए प्रतेक उद्धमी को इस बारे में सोचना चाहिए कि क्या उसकी कंपनी सफल होने जा रही है और ज़्यादा मुल्यवान हो रही है प्रतेक व्यक्ति अनिवारिय रूप से एक निवेशक भी है जब आप एक करियर चुनते हैं तो आप अपने विश्वास पर कारिय करते हैं कि आप जिस परकार के काम करते हैं, वह अब से आगे आने वाले दसकों तक मुल्यवान बने रहेंगे। भविश्य के मुल्य के सवाल का सबसे आम जवाब एक विविद पोर्टपोलियो है, अपने सभी अंडों को एक टोपरी में ने रखें, सभी को बताया गया है। जैसा कि हमने कहा, यहां तक की सबसे अच्छे वेंचर निवेशकों के पास पोर्टपोलियो भी हैं, लेकिन जो निवेशक शक्ति के कानून को समझते हैं, वे उतना ही कम निवेश करते हैं। इसके वीपरिद, लोक ग्यान और वित्य शिक्षा दोनों द्वारा स्विकार किये गए पोर्टपोलियो की तरह, डाइवर्सिफिकेशन के स्रोत के रूप में सक्टे बाजी को शक्ति मानते हैं। लेकिन जीवन एक पोर्टपोलियो नहीं है, स्टार्टप संस्तापक के लिए वे और किसी भी व्यक्ति के लिए भी नहीं, एक मुद्दमी, खुद को डाइवर्सिफिकेशन नहीं दे सकता, आप एक ही समय में दर्जनों कम्पनियों को नहीं चला सकते, और फिर उम्मीद क करते हैं कि वे अच्छी तरह से काम करेंगी, कम स्पस्ट लेकिन यह उतना ही महतोपूर्ण है कि एक व्यक्ति अपने जीवन को इतने विविद्दा नहीं दे सकता कि वे दर्जनों कम्पनियों को एक साथ समान रूप से चला सके, हमारे स्कूल इसके विवरित सिखाते हैं, एक प्रकार के होमोजेनाइजड जेनरिक ग्यान, अमेरिकी स्कून पर नाली से गुजरने वाले हर कोई पावर लानियमों में सोचना नहीं सिखता है, हर हाई स्कूल के विशे किया होदी पंतालिस मिनट ही होती है, प्रतेक छात्र एक समान गती से आगे बढ़ता है, और ग्यान के अनसार करमबद कैटलोग को डिजाइन किया गया है, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या करते हैं, जब तक आप इसे अच्छी तरह से पूरा करते हैं, तब तक पता चलता है कि यह तो पूरी तरह से गलत था, आपको कुछ ऐसा करने पर ध्यान देन चाहिए जो आप कर रहे हैं, लेकिन इससे पहले आपको इस बारे में सोचना चाहिए कि बविश्य में यह मुल्यवान होगा या नहीं, स्टार्ट अप दुनिया के लिए इसका मतलब है कि आपको अपने खुद की कंपनी शुरू नहीं करनी चाहिए, बले ही आप ऐसा दान रूप से परतिस बासाली हो, यदि कुछ भी है, तो बहुत से लोग आज अपनी कंपनियों को शुरू कर रहे हैं, जो लोग सब्ता कानून को समझते हैं, वे एक नई उद्ध्यों की स्थापना के समय, दूसरों से अधिक संकोच करेंगे, वे जानते हैं कि तेजी से मिकाओं में मतवेदों को दूर करेंगे, यदि आप पूरी तरह से अपने वेंचर को फंड देते हैं, तो आपके पास सो प्रतिसत एक्विटी हो सकती है, लेकिन यदि यह भिफल हो जाती है, तो आपके पास सो प्रतिसत कुछ भी नहीं होगा, इसके विपरीब 0.01 प्रति के लिए पावर ला को याद रखना चाहिए, सबसे महतवपूर्ण चीजें एक वचन है, जैसे कि हमने अध्याई पांस में चर्चा की थी, एक बाजार शायद अन्य सभी की तुलना में बेहतर होगा, एक वितरन रन्निती आम तोर पर अन्य सभी पर खावी होगी, इसके ल आलंकि आप ऐसी दुनिया पर भरोसा नहीं कर सकते, जो आपके लिए अपने फैसलों को सटीक रूप से फ्रेम करने के लिए पावर ला से इंकार कर दे, इसलिए सबसे महतव कूर बात यह है, कि यह शायद ही कभी स्वस्ट होगा, यह भी लुप तो हो सकता है, लेकिन आईये चलते हैं अध्याए आठ की ओर, आपका दिन शुब हो अध्याए आठ रहस्य हिंदियोडियोबुक डोट कोम आज के सबसे प्रसिद और परिचित विचार कभी न कभी अग्याद थे, जैसे त्रिकोन की गनितिय संबंद खोजने से पहले, असंख्या सालों तक अग्याद ही थे, पाइथा गोर्ष को इसी समझने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ी, यदि आप पाइथा गोर्ष की न आज उनकी गनितिय खोज इतनी सामान्य हो गई है कि इसे हम मेडल स्कूल के विद्यार्थियों को सिखाते हैं, एक पारंपरिक सत्य महत्वपून हो सकता है, उधारन के लिए प्रात में गनित सीखना आवशक है, लेकिन यहे आपको आयाम नहीं देता है, यहे कोई रहशे नहीं है, हमारे विरोधवासी प्रशन को याद रखें, क्या आप कोई ऐसा महत्वपून सत्या जानते हैं, जिससे बहुत कम लोग सहमत हों, यदि हम पहले से ही, जिसमें हम रहते हैं, उस प्राकरतिक दुनिया को समझते, पहले से ही इसमें विद्यवान, पारंपरिक चुका होता, तो यहां कोई अच्छा जवाब नहीं होता, अगर दुनिया में भविशे के रहशे मुझूद नहीं होते, तो हमारे विरोधवासी विचारों के कोई माइने नहीं होते, बेशक एसी कई चीजें हैं, जिने हम आज तक समझ नहीं पाई, लेकिन उन में से शाय कुछ चीजों को समझना असंबव हो सकता है, जिने हम रहशियों के रहशे कह सकते हैं, उधारन के लिए, स्ट्रिंग सिधान्त, मरमांड की भोतिकी का वर्णन करता है, स्ट्रिंग नामक यह आयामी वस्तु को हिलाने के मामले में है, क्या स्ट्रिंग सिधान्त सकते हैं, आ हो सकता है समझ सके क्या यह मुश्किल है या यह एक असंबव रह्षय है अंतर माइने रखता है आप मुश्किल चीजें प्राप्त कर सकते हैं लेकिन असंबव को नहीं हमारे विरोदावासी प्रशन के वियर वसाइक संसकर्ड को याद करें कोई मुल्यवान कमपनी कोई इमारत क्यों नहीं बना रही है हर सही उत्तर एक जरूरी रह्षय है कुछ महतोपूर्ण है और कुछ अग्याद कुछ करना मुश्किल है लेकिन करने योग्यभी है अगर दुनिया में कोई रह्षय है शेश है तो शायद कई विश्व व्यापी कमपनिया शुरू होने वाली है यह अध्याई आपको रह्षयों के बारे में सूचने उन्हें ढूनने में आपकी मदद करेगा लोग रह्षयों को क्यो नहीं समझ रही है अधिकांस लोग इसे व्यभार करते हैं मनों खोजने के लिए कोई रह्षय ही नहीं बचा है इस विचार का एक चरम परते निदी टेड कांसिस्की है जिसे कुख्यात रूप से अनाब उमर कहा जाता है कांसिस्की ने हर्वर्ड में 16 वर्स की उमर में दाखिला लिया वह गनित में पिएजडी करने के लिए चला गया और यूसी बरकले में प्रोफेसर बन गया उसने 17 साल की उमर में ही प्रोफेसरों, टकनेशियनों और व्यपारियों के खिलाब पाईब बमों के द्वारा एक आधकवादी अभ्यान छेडा हुआ था 1995 के उत्राद तक अधिकारियों को पता नहीं था कि अनावंबर कौन था या कहा था इसका सबसे बड़ा संकेत तब मिला जब उसने 35,000 शब्दों का गोशना फतर लिखा और गुमनाम रूप से प्रेस को मेल किया था FBI ने उमीद करते हुए इसे प्रकाशित करने के लिए कुछ परमुक जमाचार पत्रों से इसे चापने के लिए कहा यह काम कर गया कांसिस्की के भाई ने उसकी लिखने की शैली को पहचान लिया और उसे बदल दिया आप उमीद कर सकते हैं कि लेकन शैली ने पागलपन के स्पष्ट संकेत दिखाई है लेकिन गोशना पत्र बेहत कमजोर था कांसिस्की ने दावा किया कि खुशी के लिए प्रतेख व्यक्ति को ऐसे लक्षों की आवशक्ता होती है जिन के लिए प्रियास की आवशक्ता होती है और कम से कम अपने कुछ लक्षों को प्राप्त करने में सफल होने की आवशक्ता होती है उसने मानव लक्षों को तीन समूमें विवाजित किया पहला लक्षे जो निनुतम प्रियास से पूर्ण हो सकते हैं दूसरा लक्षे जो गंभीर प्रियास से पूर्ण हो सकते हैं तथा तीसरा लक्ष है जो पूर्ण नहीं हो सकते हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई कितना प्रियास करता है यह आसान, कठिन और असम्बव की आतम चेतना है कांसिस्की ने तर्क दिया कि आदूनिक लोग उदास इसलिए हैं क्योंकि पूरी दुनिया की कठोर समझ्चाई हल वो चुकी है आसान या आसम्बव इसमें से क्या करना बाकी है और इन कारियों का पीछा करना बेहद ऐसंतोस जनक है आप क्या कर सकते हैं यहां तक की जिसे बच्चा भी कर सकता है आप क्या नहीं कर सकते यहां तक की जिसे आइस्टिन भी नहीं कर सकता कांसिस्की का विचार मौजुदा संस्तानों को नश्ट करना सभी तकनिकों से चुटकारा पाने और लोगों को शुरू करने और कड़ी समश्यों पर काम करने देना था कांसिस्की के तरीके क्रेजी थे लेकिन तकनिक में एविस्वास की हानी हमारे चारों तरफ है है शहरी कल्चर के चिनों के खुले पन पर विचार करें ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी हैडल बार मूँचे और विनाईल रिकोर्ड प्लेयर आदी के समय में वापस पहुं जाते समय अगर लोग भविश्य के बारे में आशावादी ने होते यदि करने योगे सब कुछ हो चुका हो तो आपको इन उपलवदियों के लिए जलन महसूस हो सकती है केवल अंत्रकवादी और हिप्स्टर ही नहीं बल्कि सभी कट्रपंती भी इसी तरह सोचते हैं उधारन के लिए धार्मी कट्रपंत कठिन प्रशनों के लिए मद्यमार की अनमुती नहीं देता इसमें कुछे से आसान सत्य हैं जिन से बच्चों के चकित होने की उमीद है जैसे भगवान के रहशे हैं जिने समझाया नहीं जा सकता सत्या कठोर है लेकिन पाकंडी चूट बोलते हैं परियावरण वाद के आदुनिक धरम में आसान सत्या यह है है कि हमें परियावरण की रक्षा करनी चाहिए इसके अलावा प्रकर्ति माद सर्वसरेष्ट है और इसके सवाल भी नहीं है निस्वार्त भाव से सभी इसकी पूझा करते है चीजों का मुल्य बाजार द्वारा निर्धारित किया जाता है यहां तक कि एक बच्चा भी स्टोप प्राइस देख सकता है लेकिन क्या वहे उन कीमतों को समझ सकता है बाजार इससे कहीं ज़्यादा बड़ा है यदि आप 18 स्टाबदी में बड़े हुए होते तो वहां पर अभी भी खालिस्तान होते विदेशी सहासिक यात्राओं की कहानियों को सुनने के बाद आप समय एक खोजगरता बन सकते थे यह शायद 19 और 20 सदी की शुरुवात में सच था इसके बाद नेशनल जियोग्राफी की फोटोग्राफी ने हर पश्चे में को दिखाया कि प्रत्वी पर सबसे अधिक विदेशी सुतंतरस्तान भी है आज खोजगरता जाता दर इत्यास की किताबों और बच्चों की कहमियों में पाई जाते है माता पिता उमीद नहीं करते कि उनके बच्चे समुंदरी डाकू या सुल्तान बनने की बजाए खोजगरता बने शायद आज भी दरजनों जनजातियां एमेजन के गहरे जंगलों में निवास करती है और हम जानते हैं कि माहा सागरों की गहराई में एक आखिरी सांसारिक सीमा भी है लेकिन अग्यात पहले से कम आसान लगता है प्रकर्तिक तत्या के साथ साथ बहुतिक सीमाईं घट कई है चार सामा जिगरू जहनों ने रहशों में विश्वास को खत्म करने की शाजिसरची है सबसे पहले व्रहद शीलंता जोटा कदम दर कदम आगे बढ़ना है यदि आप परिक्षा में शामिल ही नहीं होते हैं तो आपको कुछ सीखने और पूरा करने पर कोई क्रेडिट या प्रमान पत्र प्राप्त नहीं होता है लेकिन इसके विपरीद यह सब करने पर आपको एग रिड मिल जाई तब क्या होगा यह प्रिक्रिया कक्षा दर कक्षा चलती जाती है यही कारण है कि आम तोर पर प्रकाशक आपका पीछा करते हैं और नई अकादमिक सीमाओं को चूने के बजाए उनकी संक्या में बढ़ोधरी होती जाती है दूसरा जोकिम ग्रणा है लोग रहशों से ड़ते हैं क्योंकि वे गलत होने से डरते हैं परिवासा के अनुसार रहशे की पुष्टी मुख्यदारा के द्वरा नहीं की गई है यदि आपके जीवन का लक्षे कभी कोई कलती नहीं करना है तो आपको रहशों की तलास नहीं करनी चाहिए सब कुछ सही करना मतलब अकेले रहना और किसी का विष्वास नहीं करना पहले से कहीं ज़़ा कठिन होगा अकेले और गलत होने की संभावना ऐसे हैनी हो सकती है तीसरा परसंता है सामाजी का विजात वर्ग की सबसे स्वतंतर और नई सोच का पता लगाने की ख्षमता है कि वे कम से कम रहशों में विश्वास करते हैं यदि आप पहले से ही किये गई सब कुछ पर विश्वास कर सकते हैं तो एक नया रहशे क्योग हो जा जाई प्रते गिरावट के समय में सिर्ष कानून, विद्यालियों और बिजनेस स्कूलों में डीन आने वाले वर्ग का स्वागत करते हैं उसी नहीत संदेश के साथ आप इस कुल इन संस्थान में शामिल हुए हैं आपकी चिंताएं खत्म हो गई है, आप जीवन के लिए तयार हैं लेकिन शायद यह इसी चीज है, जो केवल तभी सच है, जब आप इसमें विश्वास नहीं करते हैं चोथा, सम्तल्ता, यानि फ्लेटनेस है वैस्वी करन की प्रगती के रूप में, लोग दुनिया को एक सजाती है, अत्य अधिक परतिस पर दिवाजार के रूप में देखते हैं दुनिया सपाट है, इस दालना को देखते हुए, जो कोई भी गुप्त की तलास करने की महतव का अंक्षा रखता है, वह पहले खुछ से पूछेगा अगर कुछ नयाकोजना संबव था, तो क्या स्मार्ट और अधिक रसनात्मत लोगों में से, कोई भी इसे पहले क्यों नहीं खोच सका संदे की यह आवाज, लोगों को एसी दुनिया में रहशों की तलास शुरू करने से भी रोप सकती है, जो कि किसी भी व्यक्ति के लिए कुछ एद्वितिय योगदान करने की बहुत बड़ी जगे हो सकती है इन प्रवर्तियों के परिनाम का वर्नन करने का एक आशावादी तरीका है, आज आप एक पंथ शुरू नहीं कर सकते हैं, 40 साल पहले लोग इस विचार के लिए अधिक जाग रूपते की सभी ग्यान व्यापक रूप से ग्यात नहीं थे कमिनिष्ट पार्टी से हरे कृष्णा तक बड़ी संख्या में लोगों ने सोचा कि वे कुछ प्रभुध नोकर्शाओं में शामिल हो सकते हैं जो उन्हें रास्ता दिखाएंगी बहुत कम लोग आज ऐ पारंपरिक वीचारों को गंबेता से लेते हैं जिने मुख्यदारा में प्रगती के संकेत के रूप में देखा जाता है हमें खुशिर होती है कि अब कम ही क्रेजी समुदाए बचे हैं फिर भी लाब बहुत हुआ है हमने खोजे जाने वाले रहष्यों पर आस्चरिय की बहुनाद छोड़ दी है सवमयधानिक दुनिया यदि आप रहष्यों में विश्वास नहीं करते हैं तो आपको दुनिया कैसी देखने चाहिए आपको विश्वास करना होगा कि हमने पहले से ही सभी महान प्रशन हल कर लिये है यदि सब सही है तो हम और आत्म निर्वर होने का जोखिम उठा सकते हैं दुनिया में भगवान के स्वरक जैसा सब कुछ नहीं है उधारन के लिए रहष्यों के बिना दुनिया न्याय की एक पूर्ण समझ का आनंद लेंगी पते का आनंद में एक नैतिक सब्ट्या शामिल होता है जो बहुत कम लोगों के द्वारा जल्दी से पहचाना जाता है एक लोगतांत्रिक समाज में एक गलत अभ्यास तब तक जारी रहता है जब तक अधिकांस लोग इसे अन्याय पूर्ण नहीं मानते सबसे पहले उन मुलन वादियों के वल एक छोटे से समूझ को पता था कि गुलामी एक बुराई थी आज यह विचार सही रूप में परपरिक बन गया है लेकिन यह 19. सदी की शुरुवात में एक रहषय था यह कहने के लिए कि आज कोई रहषय नहीं छोड़ा गया है इसका मतलब यह होगा कि हम समाज में रहते हैं जिसमें कोई छिपा हुआ अन्याय नहीं है अर्थ सास्तर में रहषयों में एक विश्वास कुशल बाजारों में विश्वास की ओर ले जाता है लेकिन वित्य पुलबुले के अस्तितों से पता चलता है कि बाजारों में एक साधारन एक शमताप हो सकती है जब अधिक लोग दक्ष्टा में विश्वास करते हैं तब बड़े बुलूले प्राप्तों होते हैं 1999 में कोई भी इस बात पर विश्वास नहीं करना चाहता था कि इंटरनेट तरकीन रूप से इसे अधिक था 2005 में प्रोपर्टी बाजार के बारे में भी यही सच था फेड चेर्मेन एलन गरिन स्पैन को स्थानिय बाजारों में ऐस वानता के संकेत को स्विकार करना था लेकिन उन्होंने कहा कि देश के लिए घर की कीमतों में एक भी बुलबुला दिखाई नहीं देता है बाजार परी लक्षित होता है जानकार जानकारी पर सवाल नहीं उठाया जा सकता फिर घरों की कीमतें देश बर में गिर गई और 2008 के विटिय संकट ने ट्रेलियन डोलर को मिटा दिया भविश्य में कई रहष्यों का अस्तितों सामने आएगा अर्थ सास्त्रियों ने अंदेखा करके आसाने से गायब नहीं कर पाएंगे क्या होता है जब कोई कमपनी रहष्यों पर विश्वास करना बंद कर देती है हेवलेट पैकार्ड की उदास्चिन गिरावट एक चेटावनी कहानी बताती है 1990 में कमपनी 9 बिलियन डोलर की थी फिर आविश्टार का एक दसक आया 1991 में एच पी ने दुनिया का पहला किफाईती कलर प्रिंटर डेस्क जेट 500 से जारी किया 1993 में उसने ओमनी बुक लॉंच किया जो पहले शांदार लैपटोप में से एक था अगले वर्ष हेच पी ने आफिस जेट जारी किया जो दुनिया का पहला ओल इन वन प्रिंटर, फैक्स, कॉपियर था इस निरंतर उतपाद विस्तार से साल 2000 के मद्या तक एच पी 135 विलियन डालर की हो गई थी लेकिन 1999 के एंत में जब एच पी ने आनिवारी अरूप से एक नया प्रांडिंग अभियान पेश किया तो उसने चीजों को घुजना बंद कर दिया 2001 में कमपनी ने एच पी सेवा एक गुरशाली प्रामर्श और शोक लौच की 2002 में एच पी का कॉमपैक के साथ विले हो गया संभवत है क्योंकि यह नहीं पता था कि ओर क्या करना है 2005 तक कमपनी की मार्केट कैप 70 बिलियन डॉलर हो गई थी जो उसकी सिर्फ 5 साल पहले ही थी एच पी का बोर्ड ऐसा भलता का सुक्षम दर्शी था यह दो गुटों में विवाजित था जिन में से के वले नई तकनिक के बारे में परवा करता था उस गुट का ने तरतव टॉम पार्किस ने किया था जो कि एक इंजिनियर था वह पहली बार 1963 में एच पी में बिल हेवलेट और डेव पैकड के व्यक्तिकत अनुरोद पर कमपनी के शोध विवाग को चलाने के लिए आया था 2005 में 73 साल की उमर में परकिंस आशावाद की अपनी पिछली उमर के साथ समय यात्रा करने वाले विजिटर भी हो सकते थे उन्होंने सोचा कि बोर्ड को सबसे आशाजनक नई परदोगिकियों की पहचान करनी चाहिए और फिर एच पी को उन्हें बनाना चाहिए लेकिन परकिंस के गुट के परतिदवन्दी पेट्रिशय डून के नेतरतों में अपने परतिदवन्दी के लिए हार गया यापार द्वारा बैंकर डून ने तरक दिया कि भविश्य की तक्निक के लिए योजना तयार करना बोर्ड की योग्यता से परे था उसने सोचा कि बोर्ड को पहरेदार की तरह अपने भूमे का निभानी चाहिए और उसे देखना चाहिए कि क्या आकाउंट विवाग में सब कुछ ठीक था क्या लोग सभी नियमों का पालन करते थे इसी दोरान बोर्ड के किसी गुश्पेटिये ने प्रेस को जानकरी लीक करना शुरू कर दिया जब यह कुलाशा हुआ कि डूर्ड ने श्रोथ की पहचान करने के लिए आवैद वाइल टेप्स की एक सरंकला की व्यवस्ता की तो विरोथ पिछले ऐसंतों से बग कर था और बोर्ड अपानित हुआ था तकने की रहशों की तलाश छोड एचपी में गपशब चोरों पर थी नतीजन दो हजार बारा के अंत तक एचपी सिर्फ 23 बिलियन की रहे गई 1990 की मुद्रास्पीती की तुलना में यह अपने निचले स्तर पर थी सीक्रेट्स का मामला आप खोजे बिना रहशे नहीं पा सकते हैं एंड्रियू विल्स ने इसका प्रदर्शन जब किया तब उन्होंने अन्य अगने तक क्यों दोबारा 308 वर्सों की निश्पक्स जांज के बाद फर्मेट के अंतिम प्रेमे को शाबिक किया जो कि निरंतर विफल्टा की असंबाव कारियों ने इसे करने की जित को और बड़ी की हो प्रेडे फर्मेट ने 1637 में अनुमान लगया कि किसी भी पूर्णांग A, B और C समीकर्ण को जमा दो से अधिक पूर्णांग के लिए समीकर्ण को संतुष्ट नहीं कर सकते हैं उन्होंने इसके सबूत होने का दावा किया लेकिन वो इसे लिखने के बिना ही गुजर गई इसलिए उनका अनुमान लंबे समय तक गनित में एक बड़ी अनसुलसी समश्या बनी रही विल्स ने 1995 में अनुमान लगाया कि वह समाधान के करीब था उन्हें सबल होने के लिए परतिभा की आवशक्ता थी लेकिन उन्हें रहशों में विश्वास की वी आवशक्ता थी अगर आपको लगता है कि कुछ असंबव है तो आप इसे हासिल करने की कोशिज भी शुरू नहीं करेंगे रहशों में विश्वास एक प्रभावी सत्य है वास्तो एक सत्य यह है कि विज्याद, चिकित्सा, इंजिनियरिंग और सभी परकार की तकनीक में खोजने के लिए कई और रहशे बाकी है लेकिन वे केवल निरंतर कोश करताओं को ही मिलेंगे हम आज के पारंप्रे की विशों के निर्दारित मामूली लक्षों तक नहीं पहुंच पाए हैं बलकि महतव का उंक्षाएं एकनी है कि वैग्यानिक करांती के सबसे साहसी दिमाग भी उन्हें सीधा गोशित करने से ही चकते हैं हम कैंसर, डिमेशिया और उम्र की पाचन संबंदी सभी बिमारियों का इलाज कर सकते हैं हम जिवासम इदन दन पर संगर्च से दुनिया को मुक्त करने वाली उर्जा उत्वन करने के नए तरिकों को खोच सकते हैं हम प्रत्विकी सतय पर और आस्मान में चलने के लिए तेजी से तरीकों का आविस्कार कर सकते हैं हम यह भी सीख सकते हैं कि इसे कैसे पूरी तरह से बचाएं और नई सीमाओं को कैसे व्यवस्तित करें लेकिन हम उन रहशों को कभी नहीं सीखेंगे जब तक कि हम उन्हें जानने और खुद को देखने के लिए मजबूर नहीं करते हैं व्याबार के बारे में भी यही सच है महान कम्बनियों को दुनिया के काम के बारे में खुले लेकिन एपरत्यासित रहशों पर बनाया जा सकता है सिलिकोन वैली स्टार्टप पर विचार करें जिसने हमारे चारों और की अतिरिक्त क्षमता का उप्योग किया है जिसे अक्सर अंदेखा किया जाता है एरवेब से पहले यात्रियों के पास फोटल के कमरे के लिए उच कीमतों का बुगधान करने के अलावा बहुत कम विकल्प था और संपत्ति मालिक आसानी से और विश्वस्नी रूप से अपनी एप्रियाप्त जगे किराई पर नहीं दे सके एरवेब ने एपरत्यासित अपूर्ती और एपरत्यासित मांग देखी जहां अन्यों ने कुछ भी नहीं देखा निजी कार से वाउं, एलवाई एक्टिक और उबर के बारे में भी यही सच है कुछ लोगों ने कल्पना की कि उन लोगों को आसानी से जोड़ कर अर्बोन डोलर का व्यावसाई बनाना संभव है जो वहाँ उन्हें चलाने के इच्चुक लोगों के साथ जाना चाते हैं हमारे पास पहले से ही राज्या लाइसेंस प्राप्ट, टेक्सिका और निजी लिमोजिन थे केवल विश्वास और रहशों की तलास करके आप समुदाई से परे साधे द्रिश्टी में चिपे अवसर देख सकते हैं यही कारण है कि फेस्बुक सहीद कई इंटरनेट कमपनियों को अकसर कम करके आंका जाता है उनकी साधगी रहशों के लिए खुद ही तर्क है यदि पूरो निरिक्षन में इतनी प्राथ मिक्ता वाली अंतर द्रिश्टी महत्वपोर्ट और मुल्यवान व्यवसायों का समर्थन करती है तो अभी भी कई महान कमपनियों को शुरू करना होगा सीक्रेट कैसे खोजें दो प्रकार के रहशे है प्रकर्तिक रहशे और लोगों के बारे में रहशे प्रकर्तिक रहशे हमारे चारों और मुझूद है उन्हें खोजने के लिए बोतिक दुनिया के कुछ अंदिखे पहलों का द्यान करना चाहिए लोगों के बारे में रहशे अलग-अलग है वे एसी चीजे हैं जिने लोग खुद के बारे में नहीं जानते हैं या वे चिपाते हैं क्योंकि वे दूसरों को बताना नहीं चाते हैं जब हम इस बारे में सोचते हैं कि किस तरह की कमपनी बनाना है तो पूछने के लिए दो अलग अलग प्रशन है प्रकृति आपको क्या रहशे नहीं बता रही है लोग आपको क्या रहशे नहीं बता रहे है यह मानना असान है कि प्रकृतिक रहशे सबसे महतवपून है जो लोग उनकी तलास करते हैं वे आधिकारी के रूप से बहवीत लग सकते हैं यही कारण है कि मोतिकी PSD के साथ काम करना बेहद मुश्किल है क्योंकि वे सबसे मौलिक सत्या जानते हैं उन्हें लगता है कि वे सभी सचाईयों को जानते हैं लेकिन क्या विद्धुतिय चुम्बकिय सिधानत को स्वेच आलित रूप से समझना आपको एक महान विवास अलाकार बनाता है क्या गुरुत्वा अकर्शन सिधानतवादी आपके व्यवसाई के बारे में अधिक जानकरी देता है पेपाल में मैंने एक बारे एक बोटिकी PSD इंजिनियर का सक्षात कर लिया मेरा पहला सवाल पूरा होने से पहले ही वह चिलाया रुको मुझे पहले से ही पता है कि आप क्या पूछने जा रही है लेकिन वह गलत था यह अब तक का सबसे आसान बे मतलब का निर्ने था लोगों के बारे में रहश एप एक्षा करत कमजोर है शायद एसा इसलिए है क्योंकि आपको उन प्रशनों को पूछने के लिए दर्जनों उच डिग्रियों की आवशक्ता नहीं है जो उन्हें उजागर करते हैं लोगों को किस बारे में बात करने के अनुमती नहीं है वर जित क्या है कभी कभी प्रकर्तिक रहषों की तलास और मानुरहषों की तलास में एक समान सचाई होती है फिर मोनोपली रहषचे पर विचार करें परतिस पर्दा और पूंजी वादे एक दूसरे के विरुद हैं यदि आप इसे पहले से ही नहीं जानते तो आप इसे प्रकर्तिक अनुबव जन्य तरीके से खोच सकते हैं कॉर्परेट लाब का मात्रात्म का ध्यान करें और आप देखेंगे कि वे परतिस पर्दा से समाप्त हो गई है लेकिन आप मानव दृष्टी कोन भी ले सकते हैं और पूछ सकते हैं लोग कमपनियों के बारे में क्या नहीं कहते हैं आप देखेंगे कि एकादिकारवादी जान से बचने के लिए अपनी एकादिकारस्तिती को कम करते हैं जबकि 35 पर्दी फर्म रननेतिक रूप से अपनी विसिस्ट टाको अतिरंजित करती है पर्मों के बीच अंतर केवल सताय पर छोटे लगते हैं वास्तों में वे बहुत बड़े हैं रह्ष्यों को देखने के लिए सबसे अच्छी जगए है जहां उन्हें कोई और नहीं देख रहा हो जादतर लोग केवल उसी के संदर्ब में सोचते हैं जो उन्हें सिखाया जाता है स्कूली सिख्षा का लक्षे पारंपरी ज्यान परदान करना है आप पूठ सकते हैं कि क्या कोई ख्षेतर है जो महतोपूर्ण है जिसे मानकी करत और संस्तागत नहीं किया गया है उधारन के लिए बोटिकी सभी परमुख विश्व द्यालों में एक वास्तिक परमुख विश्य है और यह अपने ही तरीकों से तैय है बोटिकी के वीपरिज जोतिस हो सकता है लेकिन जोतिस में कोई फर्क नहीं पड़ता पोशन के बारे में क्या सभी के लिए पोशन महत्वपूर्ण है लेकिन आप हावर्ण में इसे मुख्यव विश्य के तोर पर नहीं ले सकते अधिकांस सिर्च वैग्यानिक अन्यक शत्रों में जाते है अधिकांस पड़ियत धिन तीस या चालिस साल पहले किये गए थे और अधिकांस गंभी रूप से तुर्टिपूर्ण है खाद्या पिर्यामेट जिसने हमें कम वसा और भारी मात्रा में अनास खाने के लिए काहा था शायद वास्विक विज्यान की तुलना में बिक फूर्ड द्वारा लोगिं का एक उत्वाथ था इसका मुख्य पर वाओ हमारी मोटापा महामारी को बढ़ाना है सीखने के लिए बहुत कुछ है हम मानो पोशन के बारे में जानते हुए दूर दराज के सितारों के बोधिकी के बारे में और जान सकते हैं यह आसान नहीं होगा लेकिन यह सबस्ट रूप से असंबल नहीं है बिलकुल उस तरह का क्षेतर है जो रहशे पैदा कर सकता है सीक्रेट्स के साथ क्या करें अगर आपको कोई रहशे मिलता है तो आपको एक विकल्ब का सामना करना पड़ता है क्या आप किसी को बताते हैं या आप इसे अपने पास ही रखते है यह रहशे पर निर्वर करता है कुछ लोगों की तुलना में अधिक खतरनाक है जैसे फाउस्ट वांगर बताते है कुछ जो जानते थे कि क्या सिखा जा सकता है शोव पर अपना पूरा दिल लगाने के लिए परियाप्त मुर्क और जिन्होंने बहुनाओं को भीर के सामने पर कट किया मानव जाती ने हमेशा उसे कुरूस पर चड़ाया और जला दिया जब तक कि आपके पास पूरी तरह से पारंप्रिक मानेताई ने हो तब तक सब कुछ बताने का शायदी कवी एक अच्छा विचार है तो आप किसे बताते हैं, जो आपको चाहिए, वो नहीं है ववारी करूप से, किसी को भी बताने और हर किसी को बताने के बीच, हमेशा एक सुनेरा मतलब होता है और वह भी एक कमपनी के बारे में सबसे अच्छे उद्मियों को यह पता है हर महान व्यवसाई एक रहसे के आसपास बनाया गया है जो बाहर से चिपा हुआ है एक महान कमपनी दुनिया को बदलने की एक जाल की तरह है जब आप अपना रहसे साजा करते हैं तो सुनने वाला एक चाल साज बन जाता है जैसा कि टॉकियन ने दे लार्ड आफ दा रिंग्स में लिखा था सडक शुरू होने पर दर्वाजे के नीचे की और चली जाती है जीवन एक लंबी यात्रा है पिछले यात्रियों के चरणों से चिन हिप सडक की द्रिष्टे में कोई अंत नहीं है लेकिन बाद में कहानी में एक और कविता प्रकट होती है अभी भी कोने में और इंकजार कर सकते हैं एक नई सडक या एक गुप्त द्वार की और हलांकि हम उसे आज तक पार नहीं कर पाई कलम इस तरह से आ सकते हैं और चलने के लिए छिपे रास्ते डूंग लें जो चंदर माया सुर्या से परे हो सडक अनंत नहीं है छिपे वे रास्ते अपला लो धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक डोट को आईए चलते हैं अध्याए नो की ओर आपका दिन शुब हो अध्याए नो नीव हिंदी ओडियोबुक डोट को हर महान कंपनी एद्वितिय है लेकिन कुछ चीजें है जो प्रतेग व्यवसाय के शुरुआत में सही होने चाहिए मैं इस पर इतनी बार जोर देता हूँ कि मेरे दोस्तों ने चिड़कर इसे थील का कानून उपनाम दिया है इसकी निव पर बना स्टाट अप गड़वडा नहीं सकता शुरुआत खास है वे बाद में आने वाले सभी के कुनात्मक रूप से अलग है यह 13.8 विलियन साल पहले हमारे ब्रमांड की स्थापना में सच था अपने अस्थितों की शुरुआती माइक्रो सेकेंड में प्रमांड दस की घात 30 दस लाख ट्रिलियन के कारक द्वारा विस्तारिक था जैसे जैसे ब्रमांड यूगाई पुर्वे कुछ इक्षणों में चले गई तब के भोटिकी के बहुत से नियम आज से भिन थे 227 साल पहले अमेरिका की स्थाबना में भी यह सच था समयधानिक सम्मेलन में संस्थाब को दुवारा कुछ महिनों के दोरान एकत्तर किये गए मौलिक प्रशन पहस के लिए खुले थे केंदर सरकार के पास कितने शक्ति होनी चाहिए केंदर में परती निदितों कैसे किया जाना चाहिए समझोते पर जो कुछ भी आपके विचार फिला डेलफिया में गर्मियों में पहुंचे उन्हें तब से बगलना मुश्किल हो गया है 1791 में बिल आफ राइट्स की मंजूरी मिलने के बाद हमने समीधान में केवल 1712 सोजन किया है आज कैलिफॉर्निया का सीनेट में अलासका के समान पर तिनिदितों है बहले ही यह पचास उनाधी का बादी बाला हो गया है शायद यह एक सुवीधा है एक तूटी नहीं लेकिन जब तक सेयुक्त राजय अमेरिका मौजूद है तब तक हम शायद इसके साथ बंग गए है एक और समयधानिक समेलन असंबव है आज हम के वल छोटे प्रशनों पर दहस कर सकते हैं कमपनिया इस तरह के देशों की क्रह है खराब नेने या जैसे जैसे आप गलत सांजेदार चुनते हैं या गलत लोगों को नोकरी पर लेते हैं उधारन के लिए उनके द्वारा गलत किये जाने के बाद सही करना बहुत कठिन होता है इस से पहले कि कोई भी उन्हें सही करने की कोशिस करेगा दिवालिया होने के आसार हो सकते है एक संस्थापक के रूप में आपका पहला काम पहली चीजों को सही तरीके से करना है क्योंकि आप एक दोस्पोन ने उपर एक महान कंपनी नहीं बना सकते संस्थापकों का चुनाव जब आप कुछ शुरू करते हैं तो पहला सवाल यह होता है कि आपके दोरा किये जाने वाले पहले और सबसे महतकों ने को किसके साथ चुरू करना चाहिए एक सहस संस्थापक का चैन करना शादी करने जैसा ही होता है और संस्थापक संगर्स आखिर तलाग के रूप में बाद में बहुत बद सूरत दिखता है हर रिस्ते की शुरुआत में आशावाद बहुत अधिक होता है क्या गलत हो सकता है इस बारे में सोचने के लिए यह अनौपचारिक होता है इसलिए लोग इसे नहीं सोचते हैं लेकिन अगर संस्थापक ऐसेहनिये मत बेत विक्षित करते हैं तो कंपनी पीडित बन जाती है 1999 में ल्यूप नोसेग पेपाल में मेरे सह संस्थापकों में से एक थे और मैं आज भी उनके साथ संस्थापक निदी में काम करता हूँ लेकिन पेपाल से एक साल पहले मैंने एक कंपनी ल्यूप में निवेस किया था जो किसी ओर के साथ चुरू हुई थी यह हैं उनका पहला स्टाट अप था यह हैं मेरे पहले निवेस में से एक था हम एयसे किसी ने भी इसे मैसूस नहीं किया लेकिन उद्धम शुरुआट से ऐस अपल होने के साथ बरबाद हो गया क्योंकि ल्यूक और उसके सहज संस्तापक एक भयानक मैच खेल रहे थे ल्यूक एक शानदार और सन की विचारक है उनका सहज संस्तापक एक M.B.A. था जो 90 के दसक की सोने की दोड़ में चूकना नहीं चाहता था वेक नेट और कारक्रेम में मिले थोड़ी देर के लिए बात की और एक साथ कंपनी शुरू करने का फैसला किया यह वेगास में स्लाट मशिनों पर मिरने वाले पहले वेक्ति से शादी करने से बहतर नहीं है आप जेकपाट जीच सकते हैं लेकिन शायद यह काम नहीं करेगा उन्होंने कंपनी उड़ा दी और मैंने अपना पैसा खो दिया अब जब मैं स्टार्ट अप में निवेश करने पर विचार करता हूँ तो मैं संस्तापक टेमों का अध्यन करता हूँ टकनिकी क्षमताओं और कम्पलिमेंटरी सकिल्स महाइने रखते हैं लेकिन यह भी कि संस्तापक एक दुजरे को कितनी अच्छी तरह से जानते हैं और वे कितनी अच्छी तरह से एक साथ काम करते हैं संस्तापकों को एक कंपनी शुरू करने से पहले एक प्रागेती आसिक विचार सांजा करना चाहिए अन्यथा वे सिर्फ पासा फेंक ही खेल रहे हैं स्वामितव, पग और नियंतरन वो सिर्फ संस्तापक नहीं है जिने साथ आने की आवशक्ता है आपकी कंपनी में हर किसी को अच्छी तरह से काम करने की जुरूरत है सिलिकोन वेलियू दारवादी कह सकता है कि आप खुद को एक वातर स्वामितों में सीमित करके इस समश्य को हल कर सकते हैं फ्रायर्ट, जंग और हर तुसरे मैनोवग्यानिक के पास एक सिधान्त है कि प्रतेक वेक्टी को अपने आपके खिलाब कैसे विवाजित किया जाता है लेकिन कम से कम व्यवसाए में स्वें के लिए काम करने से गारंटी मिलती है दुरूर्भाग्यवस यह भी आपको सिमित करता है कि आप किस परकार की कंपनी बना सकते हैं एक टीम के विना जीलो से एक तक जाना मुश्किल है एक सिलिकोन वेली अराजकवादी कह सकता है आप सही अलाइनमेंट प्राप्ट कर सकते हैं जब तक आपके वल सही लोगों को नियुक्त कर लेते हैं जो बिना किसी मारकदर्सक सारजना से शांती पुर्वक उबहेंगे कारियस तल पर सेरेंडी पिटी और यहां तक की मुक्त रूप से अराजकटा को तुनिया के बाकी हिस्सों द्वारा किये वे सभी पुराने नियमों को बाधित करने में मदद करना चाहिए और वास्तों में यदि पुरुस स्वरग दूद थे तो कोई भी सरकार जरूरी नहीं होगी लेकिन अराजक कमपनियों ने याद किया कि चेम्स मेडिसन ने क्या देखा पुरुस स्वरग दूद नहीं है यही कारण है कि अधिकारी जो कमपनियों और निदेशकों को नियंतिर्ट करते हैं उन्हें नियंतिर्ट करने के लिए अलग अलग भूमिकाई होती है यही कारण है कि एक कमपनी पर संस्तापकों और निवेसकों के डाओं को उपचारिक रूप से परिवासित किया जाता है आपको अच्छे लोगों की आवशक्ता है जो साथ मिलते हैं लेकिन आपको लंबी अवदी के लिए सभी को गटबंदन में रखने में मदद करने के लिए एक सरंचना की भी आवशक्ता होती है किसी भी कमपनी में मिस अलाइनमेंट के संभावित स्रोतों की उमीद करने के लिए तीन अवधारनों के बीच अंतर करना उप्योगी है स्वामितव, कानोनी रूप से कमपनी की इक्वीटी का मालिक कौन है? कवजा, जो वास्तोमें दिन दर दिन आधार पर कमपनी चलाता है नियंतरन, आउप्चारिक रूप से कमपनी के मामलों को कौन नियंतरित करता है? स्टार्टप संस्तापकों, करमचारियों और निवेशकों के बीच स्वामितव आमटित करता है कंपनी के संचालन करने वाले प्रबंदक और करमचारिक अब जेकान अंद लेते हैं और निदेशक मंडल जिसमें आमतोर पर संस्तापक और निवेशक शामिल होते हैं नियंतन का उपयोग करते हैं सिधांत रूप में यह विभाजन सुचारू रूप से काम करता है भाज स्वामितव से वित्य उच्छाल निवेशकों और स्रमिकों को अकर्शित करता है और पुरुशकार देता है प्रभावी कबजा संस्ताफक और करमचारियों को प्रेदित करता है और इसका तात्परिय है कि वे समान हिस्सा प्राप्त कर सकते हैं वेवारिक रूप से विभिन कारियों के बीच इन कारियों को वित्रित करना समझ में आता है लेकिन यह गलती करन के आउसरों को भी बढ़ाता है अपने चरम पर मिस अलाइनमेंट देखने के लिए बस DMV पर जाएं मान लीजिए कि आपको एक नया ड्राइविंग लाइसिस चाहिए समयधनिक रूप से यह प्राप्त करना आसान होना चाहिए DMV एक सरकारी एजनसी है और हम एक लोगतांत्रिक कंतंत्र में रहते हैं सबी शक्तियां लोगों में रहती है जो सरकार में उनकी सेवा करने के लिए परतिनिटियों का चुनाव करती है यदि आप नागरिक हैं तो आप DMV के हिस्सा स्वामी है और आपके परतिनिदी इसे नियंद्रित करते हैं इसलिए आपको चलने और आपको जो चाहिए उसे प्राप्ट करने में सक्षम होना चाहिए बेशक यह इस तरह काम नहीं करता है हम लोग DMV के संसादनों का स्वामितव कर सकते हैं लेकिन स्वामितव केवल कालपनिक है DMV संसालित करने वाले कलर्क और चोटे समूग आलांकि वे अपनी चोटी-चोटी सक्षियों के वास्तिव कबजे का अनंद लेते हैं यहां तक कि राजयपाल और विधाई का DMV पर मामुली नियंतरन के आरोप में कुछ भी नहीं बदल सकते नोकरशाही चर्च अपने स्वें के जड़तव में कुछ भी कर सकते हैं इसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि यदिकारियों ने क्या कदम उठाए हैं वे किसी के लिए उतरदाई नहीं DMV सभी के साथ गलत है नोकरशाह आपके लाइसेंसिक अनुबव को अपने विवेका नुसार सुखद या दुखद बना सकते हैं आप राजनितिक सिदांत लाने और उन्हें याद दिलाने की कोशिस कर सकते हैं कि आप मालिक हैं लेकिन आपको बेहतर सेवा मिलने की संभावना नहीं है बड़े नेगम DMV से बेहतर काम करते हैं लेकिन वे अभी भी स्वामितों और कवजे के बीच गलत तरीके से गुमरा करने के लिए मिस अलाइन है जनरल मोटर जैसे एक बड़ी कमपनी के CEO उधारन के लिए कमपनी के कुछ शेरों का मालिक होगा लेकिन कुल का केवल एक छोटा सा हिस्सा होगा इसलिए वे स्वामितों के मुल्या के बजाए कबजे की शक्ति के माद्यम से कुछ को पुरुशकुट करने के लिए प्रोटसाइट किया जाता है अच्छे तिमाही पर इनामों को पोश्ट करना उनके लिए उच वेतन और कॉर्परेट जेट रखने के लिए प्रयापत होगा मिस अलाइन में तब भी हो सकता है जब उसे शेर धारक मुल्य के नाम पर स्टाक मौजे मिलते हैं यदि वह स्टाक शार्ट टम परदर्सन के लिए इनाम के रूप में बाता है तो उसे योजना में निवेस करने की बजाए लागत में कटोती करने के लिए और अधिका कर्शक और अधिका असान लगेगा जो बविशे में दूर सभी शेर धारकों के लिए अधिक मुल्य पैदा कर सकता है कार्पोरेट डिगचों के विप्रेट शुरुवाती स्टार्ट अप चरनिक निच्छोटे होते हैं ती संस्ताफकों के पास आम तोर पर स्वामितव और कबजे दुनों होते हैं स्वामितव और नियंतरन के बीच एक स्टार्ट अप विश्पोर्ट में अधिकांज संगर्स बोर्ड पर संस्ताफक और निवेशकों के बीच है समय के साथ संगर्स की सवामा बढ़ जाती है क्योंकि हितों में गिरा उटाती है एक बोर्ड सदश्य अपनी कंपनी के लिए जीत हासिल करने के लिए जितनी जल्दी हो सके कंपनी को सारवजनिक करना चाता है जबकि संस्ताफक निजी रहना और व्यावसाई बढ़ाना पसंद करेंगे बोर्ड रूम में कम ही बहुत है बोर्ड जीतना चोटा होगा निर्देशकों के लिए आम सहमती तक पहुंचने और प्रभावी निरिक्षन करने के लिए यह है आसान होगा हलांकि उस प्रभावशालिता का आर्थ है कि एक छोटा बोर्ड किसी भी संगर्ष में प्रबंदक का जोड़तार विरोध कर सकता है यही कारण है कि बुद्धिमानी से चैन करना महतोपूर्ण है आपके बोर्ड का हर सदश्य माइने रखता है यहां तक की एक समच्छा यह है कि निवेसक आपके दर्द का कार्ण मनता है और आपकी कंपनी के बविशे को भी खत्रे में डाल सकता है तीन लोगों का बोर्ड आधर से है जब तक आपकी कमपनी सारुजनिक रूप से आयोजित नहीं होती है तब तक आपका बोर्ड पांच लोगों से अधिक नहीं होना चाहिए सरकारी नियम प्रभावी रूप से अनिवारिया है कि सारुजनी कमपनियों के पास बड़े बोर्ड हों उसत नोसरश्य हों लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए अब तक आप सबसे खराब काम यह कर सकते हैं कि आप अपने बोर्ड को बढ़ा बना सकते हैं यह असब्य प्रवेक्षकों को अपने बोर्ड में दर्जनों लोगों के साथ एक गयर लाबकारी संग्ठन दिखाई देता है तो वे सोचते हैं देखो कि इस संग्ठन के लिए कितने महान लोग परतिबत हैं यह बेहद अच्छी तरह से चलना चाहिए दरसर एक बड़ा बोर्ड बिल्कुल भी प्रवावी निरिक्षक नहीं होता है माइक्रो डारेक्टर वास्तों में संग्ठन को चलाते हैं यदि आप अपने बोर्ड से उस तरह के मुक्त रिजन चाहते हैं तो इसे विशाल आकार तक बनाएं यदि आप एक प्रवावी बोर्ड चाहते हैं तो इसे चोटा रखें आप बस में हैं या बस से बाहर हैं एक सामान्य नियम के अनुसार आपको अपनी कमपनी में शामिल हर व्यक्ति को पूर्ण कालिक शामिल करना चाहिए कभी कभी आपको इस नियम को तोड़ना होगा उधारन के लिए आम तोर पर इसका अर्थ बाहरी वकीलों और लेखाकारों को लेने से होता है हलांकि जो विश्टाक विकल्प को नहीं रखता है या आपकी कमपनी से नियमित वेतन नहीं पाता है वह मुल रूप से गलत तरीका है मारजन पर वे निकट पविश्य में मुल्या का दावा करने के पक्षपात पूर्ण होंगी पविश्य में और अधिक बनाने में आपकी साहिता नहीं करेंगे यही कारण है कि भरती सलाकार काम नहीं करते हैं पार्ट टाइम करमचारी काम नहीं करते हैं यहां तक कि दूरस्त रूप से काम करना भी टालना चाहिए क्योंकि जब भी सह करमी एक साथ पूरे समय में एक इस्तान पर नहीं होते हैं तो मिस अलाइनमेंट हो सकता है यदि आप नेरने ले रहे हैं कि किसी को बोर्ड में लाने के लिए निर्ने लेना बाइनल होता है किन केसी ने सही कहा था आप या तो बस में हैं या आप बस से बाहर हैं कैश मुख्य नहीं है लोगों के लिए पूरी तरह से प्रतिबद होने के लिए उन्हें उचित रूप से मुआवजा दिया जाना चाहिए जब भी एक उदमी मुझे अपनी कंपनी में निवेश करने के लिए कहता है तो मैं उससे पूस्ता हूँ कि वह कुद को कितना बुगतान करना चाता है यह सैंकडों स्टार्ट अप में निवेश करने के लिए एक कंपनी CEO का बुगतान कम करती है मैंने देखा है कि यह एक मातर स्पस्ट पैटर्न में से एक है किसी भी मामले में शुरुआती चरण के CEO को नहीं उद्दम समर्थित स्टार्ट अप प्रति वर्स डेट लाग डॉलर से अधिक वेतन प्राप्त करता है इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि वह इसका गूगल पर उप्योग करता है या उसके पास एक बड़ा मोंगेज और भारी निजी स्कूल फीस है यदि एक CEO प्रति वर्स तीन लाग डॉलर एक अठा करता है तो वह एक संस्थापक की तुल्णा में राजनेता की तरह बनने का जोखिम उठाता है उच वेतनों से वेतन के साथ स्थेती की रक्षा करने के लिए प्रोचसाइद करता है ने की सदय की समश्याओं के लिए हर किसी के साथ काम करने और आट्रामक रूप से उन्हें ठीक करने के लिए इसके विप्रीद एक कम वेतन वाला CEO कमपनी के मुल्य को पूरी तरह से बढ़ाने पर केंधरित होगा कम वेतन प्राप्त CEO भी हर किसी के लिए मानक ने धारित करता है बोक्स के CEO हरून लेवी बोक्स के सुरू होने के चार साल बाद कमपनी में हर किसी से कम मुपतान लेने के लिए हमेशा शावदान थे वह अभी भी एक बेडरूम वाले अपार्टमेंट में मुखेले से दो बलाग दूर रह रहे थे बिना किसी फरनीचर वगदे को छोड़कर प्रतेक करमचारी ने कमपनी के मिशन के प्रती अपने स्पष्ट परती वर्गता देखी और इसे अनुकरन किया यदि कोई CEO कमपनी में सबसे कम वेतन लेकर उधार्ण नहीं दिखाता है तो वह उच्टम वेतन लेकर वही काम कर सकता है जब तक कि आंकडा अभी भी मामूली है यह नकद मुआउजे पर प्रभावी चट सेट करता है नकद आकशक है यह शुद्विकल परदान करता है एक बार जब आपने पेचेक प्राप्ट कर लेते हैं तो आप जो कुछ भी चाते हैं वहेक कर सकते हैं हलांकि उच्टनकद मुआउजे करमचारियों को कमपनी से मुल्य का दावा करने के लिए सिखाता है क्योंकि वह विश्य में नया मुल्य बनाने के लिए अपना समय निवेश करने के बजाए यह पहले से मुझूद है एक नगद बोनस नगदी वेतन से थोड़ा बेतर है कम से कम यह अच्छी तरह से काम पर हाकस्मिक लाब होता है लेकिन यहां तक की तथा कतित प्रोच्छान वेतन भी अल्ब कालिन सोच और मुल्य हत्याने को प्रोचाइद करता है किसी भी प्रकार की नगदी बविश्य के मुकावले ज्यादा है निहित दिलचस्पी स्टार्ट अप को उच्छ वेतन का बुपतान करने की आवशक्ता नहीं है क्योंकि वे कुछ बेतर पेशकस कर सकते हैं कंपनी का हिस्सा स्वामितव या एक्विटी मुआजे का एक रूप है जो प्रभावी रूप से भविश्य में मुल्य बनाने की दिसा में लोगों को मोड़ सकता है हालंकि विवाद के बजाए एक्विटी के लिए प्रतिवत्ता बनाने के लिए आपको इसे बहुत सावधानी को रोकाम बटक्ति करना होगा सभी को बराबर शेयर देना आम तोर पर एक कलती है प्रतेख विक्ति के पास अलग अलग परतिवा और जिम्मेदारियां होती है और साथ ही विभी नवसर लागत भी होती है इसलिए समान मात्रा में शुरुवात से मनमानी और अनुचित दिखाई देगा दूसरी तरब अलग अलग मात्रा में आगे बढ़ना अनुचित लग रहा है इस चरण में नाराजगी एक कमपनी को मार सकती है लेकिन इससे पूरी तरह बचने के लिए कोई स्वामितव फार्पुला नहीं है यह समश्य समय के साथ और अधिक तिवर हो जाती है क्योंकि अधिक लोग कमपनी में शामिल होते हैं शुरुआती करमचारियों को आम तोर पत अधिक एक्विटी मिलती है क्योंकि वे अधिक जोखिम लेते हैं लेकिन कुछ बात के करमचारी उद्यम की सबलता के लिए और भी महत्वपूर हो जाते हैं 1996 में एवी में शामिल होने वाले एक सचिव ने 1999 में अपने उद्योग अनुभूवी मालिक से 200 गुनाधिक कमाया होगा 2005 में पेस्बुक की कारेले की दिवारों पर चितरित करने वाले बीती चितरकलाकार ने 200 मिलियन डॉलर के लाइक स्टॉक प्राक्ट किये जबकि एक प्रतेवा शाले इंजिनियर 2010 में शामिल होकर केवल 2 मिलियन डॉलर बना पाया क्योंकि स्वामितव वित्रित करते समय सही निश्पच्चता हासिल करना असंभाओ है इसलिए संस्ताफक विवरन को गुप तरकने के लिए अच्छा परदर्शन करेंगे एक कंपनी वियापी इमेल भेजना जो हर किसी के स्वामितव हिस्सेदारी को सुचिबत करता है वहे आपके कारियले पर परमाणूं मम छोड़ने जैसा होगा ज्यादातर लोग एक्विटी नहीं चाहते हैं पेपाल में हमने एक बार एक सलाकार को निउप्त किया जिसने हमें आकरसक व्यापार विकासोदों पर बाच्चित करने में मदद करने का वादा किया था एक मातर चीज जिसने कभी सबलता वो रोग बाच्चित की वहे पांस अजार डोलर देनिक नकत वेतन था उन्होंने स्टाक विकल्प को मूल भूतरोप से स्विकार करने से इंकार कर दिया स्टार्ट अप शेप की कहानिया करोणुक्ती बनने के बज़ाए लोगों को अक्सर एक्विटी एवांचित लगता है यह नगदी की तरह तरल नहीं है यह एक विशिष्ट कमपनी से चुड़ा हुआ है और अगर वह कमपनी सफल नहीं होती है तो यह बेकार है इन सीमाओं के कारण इक्विटी एक शक्तिशाली उपकरन है कोई भी जो आपकी कमपनी का हिस्सा नगदी में भुगदान करने के लिए पसंद करता है वह लंबे समय तक प्रात्मित्ता और भविश्य में आपकी कमपनी के मुल्य को बढ़ाने की वचन बद्दा को दर्शाता है इक्विटी सही परोचसान नहीं बन सकती लेकिन संस्ताफक के लिए कमपनी में सभी को व्यापक रूप से संग्ठित रखने का यह सबसे अच्छा तरीका है स्तावना की और बढ़त बॉब डाइलन ने कहा जो बनने में व्यस्त नहीं है वह मरने में व्यस्त है यदि यह सही है तो बनना सिर्फ एक पल में नहीं होता है और कम से कम कविता की रूप में इसे किसी भी तरह से करना जारी रख सकते हैं हालांकि कमपनी का संस्ताफक शण वास्तों में केवल एक बार होता है केवल शुरुवात में ही आपके पास एसे नियमों को स्थापित करने का आवशर होता है जो बहुश्य में मुल्य के निर्माण के लिए लोगों को अलाइन करेंगे सबसे मुल्यवानप्रकार की कमपनी आविस्कार के लिए खुले पन को बरकरा रगती है जो शुरुआत की सबसे विशेस्ता है यह संस्तापक की दूसरी कमस्पष्ट समझ होती है यह तब तक चलता है जब तक कोई कमपनी नई चीज़ें बना रही है और जब निर्मान बंद हो जाता है तो यह स्मापत हो जाता है यदि आपको सही क्षण मिल रहा है तो आप एक मुल्यवाल कमपनी बनाने से अधिक कर सकते है आप फिरासत में सफलता की या द्यक्सता के बज़ाई नई चीजों के निर्मान की दिशा में अपने दूर के वविश्य को हासिल कर सकते हैं आप अपनी स्थापना एनिश्चित काल तक बढ़ा सकते हैं धन्यवाद हिंडी ओडियोबुक.com आईए चलते हैं अध्याई दस की योड़ आपका दिन शुब हो अध्याई दस मौनोपली और संग्ठन करता हिंडी ओडियोबुक.com एक विचार के साथ शुरू करें आदर्स कंपनी संसक्रती कैसी होती है? करमचारियों को अपने काम से प्यार करना चाहिए उन्हें कारेले में जाने का अनंद लेना चाहिए कि उप्चारिक व्यवसाइक समय का कोई ओचते नहीं हो और कोई भी घड़ी को नहीं देखता हो वर्क स्पेस खुला होना चाहिए यानि जादा भीड़ वाला नहीं होना चाहिए शर्मिको को घर जैसा महसूस करना चाहिए पिन बैक कुर्सियां और पिंग पॉंग टेबल फाइल केविनेट से जदा होनी चाहिए मुफ्त मालिश, साइट पर सुसी शेफ और यहां तक की योग अक्षाएं भी दरशे को मीठा कर देंगी पालतु जानवरों का भी स्वागत होना चाहिए शायद करमचारियों के कुट्थे और बिलियों को आधिकारी कमपनी मसककते रूप में वैमचली को विकारले में शामिल करना चाहिए इस तस्विर में गलत क्या है इसमें कुछ बेतु के बत्ते शामिल है सिलिकोन वैली इसे पसंद करती है इन सब पतार्थों में से किसी के बिना काम भी तो नहीं चलता है आप अपने कारले की सजावट करने के लिए एक इंटिरियर चेजाइनर को भरती करके बार्थक कुछ भी पूरा नहीं कर सकते हैं किसी भी कंपनी की कंपनी संसक्रती उसके अलावा कहीं मुझूद नहीं है हर कंपनी एक संस्कृती है एक स्टार्ट अप एक मिशन पर लोगों की एक टीम बनाता है और एक अच्छी संसक्रती प्रोफेस्नलिजम से आगे पहली टीम जिसे मैंने बनाया है सिलिकोन वैली में उसे पेपाल माफिया की रूप में जाना जाता है क्योंकि मेरे कई सही होगी एक दूसरे की मदद करने और सपल तकनिकी कंपनियों में निवेश करने में मदद करने के लिए चले गए है हमने पेपाल को 2002 में येज़ बिलियन डॉलर में ई-बे को बैस दिया तब से इलन मस्क ने सपेस एक्स की स्थापना की और टेल सा मोटर्स की सह स्थापना की रीड हाप मैन ने लिंक डिन की सह स्थापना की स्टीव चेन, चाड हरले और जावेद करीम ने एक साथ यूटूब की स्थापना की जेरेमी स्टॉपलमेन और रिसल सिमन्स ने येपल की स्थापना की डेविड सैक्स ने यमर की सह स्थापना की और मैंने पेलेंटियर की सह स्थापना की आज उन सभी साथ कंपनियों में प्रते एक बिलियन डॉलर से अधिकी मुलेवान है पेपाल के कारेले की सुविदाओं को कभी भी ज़्यादा प्रेस कवर नहीं मिला लेकिन टीम ने एक साथ और व्यक्तिगत ऐसा धारन रूप से अच्छा प्रदर्शन किया है संस्क्रतिक मूल कंपनी को पार करने के लिए प्रयाप्त मजबूत थी हमने रेजिमेज के माद्यम से चेट चाड़ करके और सबसे प्रभावशाली लोगों को भरती करके माफिया इकठा नहीं किया जब मैंने न्यू यार्क कानून फर्म में काम किया था तो मैंने उस द्रिष्टिकों के मिश्रित प्रयनाम पहले ही देखे थे जिन वकिलों के साथ मैंने काम किया वह एक मुल्यवान व्यवसाई चला रहे थे और वे एक एक परभावसाली बित्ती थे लेकिन उनके बीच संबन्द अजीब महिन थे उन्होंने पूरे दिन एक साथ बिताया लेकिन उन मेंसे कुछ को कारेले के बाहर एक दूसरे से कहने के लिए बहुत कुछ है एसाल लग रहा था उन लोगों के समू के साथ क्यों काम करें जो एक दूसरे को भी पसंद नहीं करते कई लोगों को लगता है कि यह पैसा बनाने के लिए विजरूरी बलिदान है लेकिन कारियस तलका एक मातर पेशे वर दरिश्टिकोन होना जिसमें मुक्ट एजेंट लेंदेन के आधार पर चेक इन और चेक आउट करते हैं ठंड से भी बहत्तर है यह तरक संगत भी नहीं है चोंकि समय आपकी सबसे मुलेवान संपती है इसलिए यह उन लोगों के साथ काम करने में विर्थ है जो किसी भी दिर्ग का लिन बविश्य की कलपना नहीं करते हैं यदि आप काम पर अपने समय के फल के बीच टिकाव रिस्तों की करना नहीं करते हैं तो आपने अपना समय अच्छी तरह से निवेस्ट नहीं किया है यहां तक की पूरी तरह से वित्य शर्टों में भी शुरुआत से मैं पेपाल को लेन दिन के बजाए तसकर करना चाता था मैंने सोचा कि मजबूत संबंद हमें काम पर केवल खुश और बेहतरी नहीं बलकि पेपाल से भी अधिक हमारे करियर में भी सफल होंगे इसलिए हमने उन लोगों को लेने के लिए तैयार किया जो वास्तों में एक साथ काम करने का अनंद लेंगे उन्हें परतिवाशाली होना था लेकिन इस से भी अधिक कि उन्हें विशेश रूप से हमारे साथ काम करने में उत्साहित होना था वह पेपाल माफिया की शुरुवात थी तंसल्टेंट बर्ती बर्ती किसी भी कमपनी के लिए एक पर मुकी उग गेता है इसे कभी आउट सोर्स नहीं किया जाना चाहिए आपको उन लोगों की जरूरत है जो कागज बर कुशल नहीं है बलकि भर्ती करने के बाद एक साथ मिलकर काम करेंगे पहले चार या पांस बड़े एक्विटी हिस्से या उत्स प्रॉपाइल जिम्मेदारियों से आकर्शित हो सकते हैं उनस पस्ट पेशकशों से व्याधिक महत्वपूर्ण इस सवाल का आपका जवाब है बीसमे करमचारी को आपकी कंपनी में क्यों शामिल होना चाहिए प्रतिवाशाली लोगों को आपके लिए काम करने की आवशक्ता नहीं है उनके पास बहुत सारे विकल्प हैं आपको खुद के प्रशन का एक और अधिक स्पष्ट उत्तर पूछना चाहिए जब कोई व्यक्ति गूगल में काम करके अधिक पैसा और अधिक प्रतिष्टा प्राप्ट कर सकता है तो वह आपकी कंपनी की बीसमें इंजिनियर के रूप में क्यों शामिल होना चाहेगा यहाँ कुस बुरे जवाब किये गए है आपके स्टोक विकल कहीं अधिक मुल्यवान होंगे आप दुनिया के सबसे बुद्धिवान लोगों के साथ काम करना चाहेंगे आप दुनिया की सबसे चुनोती पून समश्याओं को हल करने में मदद कर सकते हैं क्या बखवास है उल्ले वानस्टो, स्मार्ट लोग या दुनिया की समश्चाएं कुछ नहीं लेकिन हर कमपनी इन दोनों दाओं को बनाती है इसलिए वे आपकी मदद करने में मदद नहीं करेंगे सामन्य पिछ इस बारे में कुछ नहीं कहती है कि भरती युग्य लोग अन्य की वजाई आपकी कमपनी में शामिल होना चाहिए केवल अच्छे जवाब आपकी कमपनी के लिए विसिस्ट है इसलिए आप उन्हें इस पुस्तक में नहीं पाएंगे लेकिन दो सामन्य परकार के अच्छे उप्तर है आपके मिशन के बारे में जवाब और आपके टीम के बारे में जवाब यदि आप यह समझ सकते हैं कि आपका मिशन क्यों आकरशक है तो आप उन करमचारियों को आकरशित करेंगे सामन्य रूप से यह क्यों मेहतोपून नहीं है लेकिन आप कुछ महत्वपून क्यों कर रहे हैं कि कोई और नहीं कर रहा है यही एक मातर चीज है जो इसके महत्व को एद्वितिय बना सकती है पेपाल में यदि आप अमेरिकी डोलर को बदलने के लिए एक नई डिजिटल मुद्रा बनाने के विचार से उपसाइट थे तो हम आपसे बात करना चाते थे यदि नहीं तो आप हमारे लिए सही फिक्ट नहीं है यहां तक कि एक महान मिशन प्रयाप्त नहीं है भरती की तरह जो करमचारी के रूप में सबसे अधिक व्यस्त होगा वह भी आश्चरेचकित होगा क्या ये ऐसे लोग हैं जिनके साथ मैं काम करना चाता हूँ आपको यह समझाने में सक्षम होना चाहिए कि आपकी कमपनी व्यक्तिगत रूप से उनके लिए एक एद्वी तियम मैच क्यों है और यदि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो शायन वह सही मैच नहीं है सबसे पहले परकियुद से लड़ो मत कोई भी जो मुफ्त कपड़े दोने की पीकप या पालतू जानुरों की देखबाल से जाना परवावित होगा आपकी टीम के लिए एक बुरा सिलेक्शन होगा बस स्वास्ते अभीमा जैसी मूल बातें शामिल करें और फिर वादा करें कि कोई अन्य क्या कर सकता है महान लोगों के साथ एक एद्वितिय समश्या पर एपरिवर्टनिय काम करने का आफसर आप शायद मुवावजे या भत्ते के मामले में दो हजार चौदा का गूगल नहीं हो सकते हैं लेकिन यदि आप पहले से ही अपने मिशन और टीम के बारे में अच्छे जवाव रखते हैं तो आप गूगल की तरह हो सकते हैं सिलिकोन वैली के उडियन्स में क्या है बाहर से आपकी कंपनी में हर कोई एक ही तरीके से दिखना चाहिए पुर्वी तक पर लोगों के वीपरीट जो सभी अपने उद्योग के आधार पर एक ही पतला जीन्स या सेपरिंस सूट पहनते हैं माउंटेन व्यू और पालो आल्टों में यूवा लोग टीशिट पहने काम पर जाते हैं यह एक बात है कि तकनिकी शिर्मिकों को वे जो पहनते हैं उसके बारे में परवाण नहीं करते हैं लेकिन यदि आप उन टीशिटों पर बारिकी से देखते हैं तो आप पहनने वालों की कमपनियों के लोगों देखेंगे स्टार्टप करमचारी जो तुरंट बाहरी लोगों के लिए अलग लग होता है वह ब्रांडेट टीशिट या हूडी में जो उसे अपने सहकर्मी के समान दिखाता है स्टार्टप वर्दी एक सरल लेकिन आवशक सी दांत को समाहित करती है आपकी कमपनी में हर किसी के समान तरीके से अलग होना चाहिए समान विचारदारा वाले लोगों की जनजाती को कमपनी के मिशन के लिए समर्पित रूप से समर्पित किया जाना चाहिए पेपाल में मेरे सेह संस्तापक मैक्स लेविनिन कहते हैं कि स्टार्ट अप को अपने प्रारमभी करमसारियों को जितना संभव हो उतना व्यक्तिगत बनाना चाहिए स्टार्ट अप में सीमित संसादन और छोटी टीम होती है बने रहने के लिए उन्हें जल्दी और कुशलता से काम करना चाहिए जब हर कोई दुनिया की समझ साजा करता है तो ऐसा करना आसान है शुरुआती पेपाल टीम ने अच्छी तरह से काम किया क्योंकि हम सभी एक ही तरह से क्रेजी थे हम सभी को विज्ञान कथा पसंद थी और हमने पूंजी वादी स्टार वार्स के कम्मिनिस्ट स्टार ट्रेक को पसंद किया सबसे महतो पून बात यह है कि हम सभी डिजिटल मुद्रा बनाने के लिए चकित थे क्योंकि उन्हें सरकारों के बज़ाए विक्टियों द्वारा नेंतरित किया जाएगा कम्पनी के काम करने के लिए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि लोग किस तरह दिखते थे या विक्टिस देश से आई थे लेकिन हमें समान रूप से चकित होने के लिए हर नई नियुक्ति की आउशकता थी एक काम करो अंदर प्रतेट विक्टि को उसके काम की तेजी से प्रतिस्ठित किया जाना चाहिए स्टार्ट अप में करमचारियों को जिम्मेदरिया आमटित करते समय आप काईयों के साथ प्रतिवाओं को उसलता पूरवक मिलान करने के लिए इसे सरल अनुकूलन समश्या के रूप में पेस करके शुरू कर सकते हैं लेकिन अगर आप इसे किसी भी तरह से सही तरिके से जान सकते हैं तो भी कोई भी समादान जल्दी तूट जाएगा आंसिक रूप से एसा इसलिए है क्योंकि स्टार्ट अप को तेजी से आगे बढ़ना पड़ता है इसलिए वेक्टिकत भूमी का लंबे समय तक स्थाई नहीं रह सकती है लेकिन यह भी इसलिए है क्योंकि नोकरी के कारिये केवल श्रमिकों और कारियों के बीद संबंदों के बारे में नहीं है वे करमचारियों के बीद संबंदों के बारे में भी है टेपाल में मैनेजर के रूप में मैंने जो सबसे अच्छी चीज़ की वह थी कमपनी में हर व्यक्ति को सिर्फ एक चीज़ करने के लिए जिम्मेदार बनाना प्रतेक करमचारी की एक चीज़ अनूठी थी और हर कोई जानता था कि मैं केवल उस चीज़ पर उसका मुल्याकन करूँगा मैंने लोगों के परबंदन के कारिये को सरल बनाने के लिए यह करना शुरू कर दिया था लेकिन फिर मैंने एक गहरा परिनाम देखा मुमिकाओं को परिवाशित करने से संगर्स कम हो गए एक कंपनी के अंदर ज्यादातर जगड़े तब होते हैं जब सह कर्मी एक ही जिम्मेदारी के लिए परतिस परदा करते हैं शुरुआती चरणों में नौकरी की भूमिका तरल पदार्थ के बाद स्टार्टप का विशेश रूप से उच्च जोखिम होता है परतिस परदा को खत्म करना हर किसी के लिए देरकालिन संबंद बनाने के लिए आसान बनाता है जो केवल व्यवसाइक्ता से आगे निकलता है इससे भी अधिक आंतरिक शान्ती एक स्टार्टप को जीवित रहने में सक्षम बनाता है जब स्टार्ट अब विफल हो जाता है तो हम अच्छर कलपना करते हैं कि यह परतिस परदी परिश्टितिक तंतर में हिंसक परतिवादियों के लिए जुका हुआ है लेकिन हर कमपनी का आपना एक परिश्टा पिक तंतर होता है और घूटों के संगर्स से यह बाहरी खतरों के प्रती संवेदन सील हो जाता है आंत्रिक संगर्स एक आटोम्यूनम बिमारी की तरह है मोत का तकनिकी कारण निमोनिया हो सकता है लेकिन वास्तुरिक कारण सादे द्रस्टे के पीछे चिपा हुआ है समू और कंसल्टेंट सबसे गहन परकारते संगठन में सदस्य के अवल अन्य सदस्यों के साथ बाहर निकलते हैं वे अपने परिवारों को अंदेखा करते हैं और बाहरी दुनिया को चोड़ देते हैं बदले में वे संबंदित लोगों की मजबूत भावनाओं का अनुभव करते हैं और शायद समन्य लोगों को अंजान सत्य से वंचित कर देते हैं, हमारे पास ऐसे संग्ठनों के लिए एक शब्द है, कल्ट यानि समूर, कुन समर्पन की संस्कृती बाहर से क्रेजी दिखती है, क्योंकि सबसे कुख्यात संपरदाई हुमी की डेल थे, और चार्ल्स मैंसन ने अच्छा नहीं किया, लेकिन उद्वियों को चरम समर्पन की संस्कृतियों को गंभीरता से लेना चाहिए, क्या किसी के काम में एक हलका रवय या मांसिक स्वास्ते का संकेत है, क्या केवल एक पेशेवर द्रिष्टी कोण ही, एक मातर द्रिष्टी नहीं है, बलकि व्यक्तिकित सलाकार नियमित रूप से उन कंपनियों में से बाहर निकल रहे हैं, जिन के पास दिर का लिन कनेक्शन नहीं है, प्रतेक कंपनी संस्कृति को रेखिये स्पेक्टरम पर फिट किया जा सकता है, सबसे अच्छे स्टार्ट अप को थोड़ा कम च अच्छे से कुछ के बारे में सही हो सकते हैं, आप सलाकारों से उस परकार के रहशों को नहीं सिखेंगे, और आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, कि क्या आपकी कंपनी परंपरागत पेशवरों को समझ में आती है, या नहीं आती है, उन्हें एक पंत या यहां तक की एक माफिया कहा जहना बेहतर है, धन्यवाद, हिंदी ओडियो बुक डोट कॉम, आईए चलते हैं अध्याए 11 की और, आपका दिन शुब हो। अध्याए 11, यदि इसे बनाया जाएगा, तो क्या वे आएंगे, हिंदी ओडियो बुक डोट कॉम, दुनिया में हर जगे सेल्ज ही है, लेकिन फिर भी, ज़्यादा तर लोग इसके महतों को कमांगते हैं, सिलिकॉन वैली तो इसे और भी निचा मानता है, एक कालप निक ल इसके खिलाप की परतिकिरिया के रूप में बनी हुई मानते हैं, जब एक बड़ी आपता के समय मानवता को बचाने की आवशक रा होती है, तब जनसंक्या को तीन विशाल जहाजों में भरा जाता है, विचारक, नेता और प्राप्ट करता ए जहाज में बैखते हैं, विक् शिप को पहले चलाया जाता है, और उसके सभी यात्रियों को आनंद प्राप्त होता है, लेकिन सेल्ज वालों को यह पता नहीं होता, कि वे एक जाल में फंस गई हैं, ये शिप और सी शिप के लोगों ने यह सोचा, कि बी शिप के लोग बेकार थे, इसलिए उन्होंने उन हम वितरण के महतव को समझते हैं, क्योंकि हम उसी चहाज को एशिप और सी शिप के लोगों के लिए मानते हैं, जिने विक्रेता और अन्यविचोलीों का माना जाता है, और हम यह भी जानते हैं, कि एक अच्छे उत्पात के निर्मान से वितरण परवा जादूई रूप से समान होना चाहिए सपनों की अउधारना का ख्षेतर इसे सुरूप से सिलिकोन वैली में लोग परिये है जहां इंजिनियरों को बेचने के वज़ाए कूल स्टफ बनाने की दिसा में बढ़ने को कहा जाता है लेकिन ग्रहाक से रपी इसलिए नहीं आएंगे क्योंकि आप इसे बनाते हैं आपको तो बस इसे दिखने में बढ़िया बनाना है एक्सपर्ट बनाम सेल्जमेन यूएस विग्यापन उद्योग डेट सो अरब डालर का राष्ट्य राजसवे कतर करता है और च्छै लाग से अधिक लोगों को रोजगार देता है सालाना 450 मिलियन डॉलर के साथ अमेरिकी बिक्री उद्योग काफी बड़ा है जब वे सुनते हैं कि 3.2 मिलियन अमेरिकी बिक्री वेवसाई में काम करते हैं तो अनुववी अधिकारियों को संदे होगा कि संक्या कहीं कम तो नहीं लेकिन इंजीनियरों को इसे समझने में परिशानी हो सकती है सिलिकोन वैली में एक्सपर्ट्स विग्यापन विप्णन और बिक्री पर संदे करते हैं क्योंकि वे सताही और तरकहिन लगते हैं लेकिन विग्यापन महतवूर है क्योंकि यह काम करता है यह एक्सपर्ट्स के लिए भी और आपके लिए भी काम करता है आप सोच सकते हैं कि आप एक अपवाद हैं आपकी प्राक में काई भी नहें इसलिए विग्यापन के अवल अन्य लोगों पर काम करता है सबसे इस पस्ट बिकरी पीचों का विरोध करना आसान है इसलिए हम अपने सुतंदरता के जूटे आतम विस्वास का मजा लेते हैं लेकिन विग्यापन आपको अभी उत्पात खरीदने के लिए मौजूद नहीं है यह है तो आपके दिमाग में सुक्षम इंप्रेशन एंबेड करने के लिए मौजूद है जो बाद में विकरी को चलाएगा जो कोई भी अपने आप पर अपने संभावित प्रवाव को स्विकार नहीं कर सकता है वह है अपने आपको दोगुना दोगा दे रहा है पारदर्शिता के लिए एक्सपर्ड का उप्योग किया जाता है वे कंप्यूटर प्रोग्रामिंग जैसे टक्निकी कोशल में विशे सग्या बनकर अपने मुल्या को बनाते हैं इंजिनिरिंग विशों में एक समाधान या तो काम करता है या यह फिपल हो जाता है आप किसी और के काम की तुलनात मत आसानी से मुल्याकन कर सकते हैं क्योंकि सताय की उपस्तिती ज़्यादा माइने नहीं रखती है बिकरी में इसके बिल्कुल विपरित होता है आंतरिक वास्तिविक्ता को बदले बिना सतही वास्तिविक्ताओं को बदलने के लिए एक आरकेस्ट चछड़ अवियान है यह मून रूप से बैमान नहीं होने पर इंजिनिरों को तुछ मानता है वे जानते हैं कि उनके अपनी नोकरियां कठिन है इसलिए जब वे किसी ग्रहक के साथ खोन पर हंसते हुए या दो गंटे के लंच चाने वाले विक्रेता लोगों को देखते हैं तो उन्हें संदे है कि कोई वास्तिविक काम नहीं किया जा रहा है यदि कुछ भी हो तो लोग विज्ञान और इंजिनिन की सापेक्ष कठनाईयों को अधिक महतव देते हैं क्योंकि उनक्षेतरों की चुनोतियां सपस्ट है क्या नर्स में सियाद है कि वो कैसे विक्री को आसान बनाने के लिए कड़ी मेहनत करती है विक्री चिपी हुई होती है सभी सेल्जमेन अभिनेता होते हैं उनकी प्राथ्मिक प्रेणा है इमानदारी नहीं यही कारण है कि सेल्जमेन सब्द छुपा हो सकता है और वास्तों में वह कार डिलर हो लेकिन हम के वला जीब सपस्ट विक्रेता यानि बुडे लोगों के लिए नकारात्मक पर तक्रिया देते हैं बिक्री चमता की एक विस्तरत सेंकला है नोसिखियों, विसेसग्यों और मालिकों के बीज कई करमी करन है यहां तक कि बिक्री ही सब कुछ है यदि आप किसी भी बड़ी सेल्स को नहीं जानते है तो यहसा इसलिए नहीं है क्योंकि आपने उनका सामना नहीं किया है बल्कि इसलिए कि उनकी कला सादे द्रिश्टी में चिपी हुई है टाम सायर अपने प्रोस के दोस्तों को उनके लिए बाड़ को सफेद करने के लिए राजी करने में कामियाब रहे एक कुशल कदम लेकिन उने वास्तों में उनके काम करने के विशेशा दिकार के लिए बुगदान करने के लिए आश्वष्ट करना एक बड़ा कदम था जबकि उसके दोस्त मुद्दिमान नहीं थे आता है कि लगवग हर किसी के जिनके काम में वितरन सामिल है चाहे वे विक्री विप्नन या विज्यापन में है उनके पास नोगरी का सिर्षक है जिनका उन चीजों से कोई लेना देना नहीं है जो लोग विज्यापन बेशते हैं उन्हें अकाउंट आफिसर कहा जाता है जो ग्राकों को बेशते हैं वे बिजनस डेवलेपमेंट में काम करते हैं जो लोग कमपनियां बेशते हैं वे इन्वेस्टमेंट बेंकर होते हैं और जो लोग खुद को बेशते हैं उन्हें राजनेता कहा जाता है इन पुनर विचारों का एक कारण है कि जब हम बेचने जा र वाल्स ट्रीट में तकनीकी विसे सग्यता की रक्षा करने वाले विसलेसक के रूप में एक भखती शुरू हुई है लेकिन वास्ताओं में उसका लखशे एक दीलमेकर बनना है। एक वकील चाहे अपने पेशेवर परमान पत्रों पर इत्रा सकता है लेकिन कानून फर्मों का नेतरतव उनके द्वारा किया जाता है जो बड़े ग्राहकों को लाते हैं यहां तक कि विस्व जैला के प्रोफेसरों जो विद्वानों की उपलब्दी से अधिकार का दावा करते हैं सुए प्रमोटरों से इर्शा रखते हैं जिनकी अपने फिल्ड में मास्ट्री होती है इतिहास या अंग्रेजी के बारे में अकादमी की विचार ने केवल अपने पोद्धी खुनों से बिखते हैं इसे गुपत रूप से संचालिक दुनिया में हर क्षेतर के हर स्तर पर छिपाने के लिए व्यवस्तित प्रियास होते हैं इंजिनियर्स ग्रेल एक इतना बड़ा उतपाद है कि यह इसे खुद ही बेचता है लेकिन जो भी वास्तों में असली उतपाद के बारे में यह कहता है कि उन्हें जूट बोलना चाहिए या तो वे ब्रहमित हैं या वे कुछ ऐसा बेच रहे हैं जिनमें खुच से ही विरोदावाश हो रहा है पॉलर व्यापार क्लेंच चेतावनी देता है कि सबसे अच्छा उतपाद हमेशा नहीं जीतता है अर्थ सास्त्री से पत निरबरता के लिए जिम्मेदार ठहराते हैं विशिष्ट कूनवत्ता परिस्थितियों से सोतंत्र विशिष्ट परिस्थितियों का निरधारन कर सकते हैं कि कौन से उतपादों को व्यापक रूप से अपनाने से अनन्द मिलता है यह सच है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आज हम जिस ओपरेटिंग सिस्टम का उप्योग करते हैं और टाइप करने के लिए कीबोर्ड लेयाउट को केवल एक मोके के लिए ही लगाया जाता है अपने उतपाद का डिजाइन आउशिक रूप से वितरन के लिए सोचना बहतर है यदि आपने कुछ नया आविस्कार किया है तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उतपाद कितना अच्छा है अगर आपने इसे बेचने के लिए एक प्रभावी तरीका नहीं खो जा है तो आपके पास एक बुरा वेवसाय है उतपाद को कैसे बेचें सुपिरियर बिक्री और वितरन के द्वारा कोई भी प्रडेक्ट मोनिपली बना सकता है इसका उलट सत्य नहीं है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका उतपाद कितना मजबूत है बले ही यह बढ़िया है और यह आजमाने के बाद तुरंट पसंद किया जाता हो लेकिन फिर भी आपको एक मजबूत सेल्स प्लान बनाना ही होगा दो मिट्रिक प्रभावी वितरन के लिए सीमा ने धारित करते हैं एक ग्रहाक के साथ आपके रिष्टे के दोरान और शट कुल सुद्द लाब जो आप एक नया ग्रहाक बनाने के लिए खर्च की गई राशिशे अधिक होना चाहिए आम तोर पर आपके उतपाद की कीमत जितनी अधिक होगी उतना ही आपको विक्री करने के लिए खर्च करना होगा और इसे खर्च करने के लिए इतनी ही अधिक समझदारी लगेगी वितरन वीडियों को बनाने के लिए इसे निरंतरता पूर्वक इस्तेमाल किया जा सकता है जटिल विक्री यदि आपकी ओसत बिक्री साथ अंकों या उससे अधिक है तो प्रतेक सोदे की हर विपनन के करीब से व्यक्तिकत ध्यान देने की आशक्ता है सही संबंदों को विक्सित करने में महिनों लग सकते हैं आप जिसे एक साल में एक या दो बार विक्री करते हैं फिर आपको आम तोर पर सेल्स के बाद उतपाद को स्तापित करने और सेवा के दोरान उसका पालन करना होगा एसा करना मुश्किल है लेकिन इस तरह की जटिल विक्री कुछ सबसे मुल्यवान उत्पादों को बेजने का एक मातर तरीका है स्पेस एक्स दिखाता है कि यह किया जा सकता है अपने रोकेट स्टार्ट अप लॉंज करने की कुछी वर्सों के भीतर एलन मस्क ने नासा को स्पेस एक से एक नए डिजाइन किये गए जहाज के साथ हटाए गई अंतरिक शटल को बदलने के लिए अरब डोलर के अनुबंदों पर हस्ताक्सर करने के लिए राज़े किया राजनिती सामान्य रूप से तक्निती चालाकी की रूप में बड़े सोदों में माइने रखती है इसलिए यह आसान नहीं था स्पेस एक्स ज्यादातर कैलिफोर्निया में तीन जार से अधिक लोगों को रोजगार देता है पारंपरी की यूएस एरोस्पेस उद्ध्योग पांच लाग से अधिक लोगों को रोजगार देता है जो पूरे पचास राजियों में फैला हुआ है अनजाने में कांग्रेस के सदस्य अपने ग्रहे चिलों में संगी अधन छोड़ना नहीं चाते हैं लेकिन चुकि जटिल विक्री के लिए परतेक वस केवल कुछ सोदों की आवशकता होती है इसलिए एलन मस्क जैसे विक्रे ग्रांड मास्टर उस समय का उप्योग सबसे महतोबुन दोगों पर ध्यान के अंदिरित करने के लिए कर सकते हैं और यहां तक की राजनितिक जड़तों को दूर करने के लिए भी कर सकते हैं कॉम्प्लेक्स विक्री तब सबसे अच्छा काम करती है जब आपके पास विक्रेता नहीं होते हैं पलंटियर डेटा एनलेटिक्स कमपनी जो मैंने अपने ला स्कूल के सह पाटी एलेक्स कार के साथ सह स्थापित की है अपने उत्पात बेचने के लिए अलग से काम नहीं करता है इसके बजाए एलेक्स जो पलंटियर के सीईओ हैं सड़क पर 25 दिन एक महिने खर्च करते हैं ग्राकों और संभाविक ग्राकों के साथ बैठक करते हैं हमारे सोदे काकार एक मिलियन डोनर से सो मिलियन डोनर तक है उस मुल्य विंदु पर सीईओ खरिद्दारों से बात करना चाहते हैं बिक्री के वीपी नहीं जटिल बिक्री मॉडल वाले व्यवसाइश सफल होते हैं यदि वे एक दसक के दोरान सालाना पचास परतिसत से सो परतिसत ब्रदिक प्राप्त करते हैं वाइरल विकास के सपने देखने वाले किसी भी उद्दमी को यह धीमा लगेगा जैसे की ग्राहाग बहतर उत्पात को सपस्ट रूप से सीखते हैं आप राजसों के दस गुना तक बढ़ने के उमीद कर सकते हैं लेकिन यह लगबग कभी नहीं होता है एक अच्छी इंटरप्राइज जिस बिकरी रननिती छोटे शुरू होती है जैसा की यह आवशक है एक नया ग्राहाग आपके सबसे बड़े ग्राहाग बनने के लिए सहमत हो सकता है लेकिन वे शायद ही कभी आपके द्वारा बेची गई चीजों के साथ पूरी तरह से एक सोदे पर हस्ताकसर करने में सहज महसूस करेगा एक बार आपके पास उन संदर्व ग्राहकों का पूल हो जो आपके उत्पाद का सफलता पूर्व को प्योग कर रहे हैं तो आप कभी भी बड़े सोदों की और बढ़ने का लंबा और विदिव्यत काम शुरू कर सकते हैं व्यक्तिकत विक्री अधिकतर विक्री विशेश रूप से जटल नहीं होती है वो सताकार सोदे 10,000 डोलर और 1,000,000 डोलर के बीच हो सकते हैं और आम तोर पर इसे सीईयो को खुद बेजने की जरूर्ट नहीं होती है यहां चुनोती किसी विशेश विक्री को बनाने के बारे में नहीं है लेकिन एक प्रक्रिया कैसे स्थापित करें जिससे मामूली आकार की विक्री टीम उतपाद को व्यापत ग्रहकों तक ले जा सके 2008 में बोक्स के पास क्लाउड में सुरक्षित रूप से और आसानी से डेटा को स्टोर करने का एक अच्छा तरीका था लेकिन लोगों को पता नहीं था कि उन्हें ऐसी चीज़ की जरूरत है कलाउड कम्प्यूटिंग अभी तक लोगों की पहुंच में नहीं था उस गर्मी में ब्लैक को बोक्स के पीसरे विक्रेता के रूप में बदलने में मरत करने के लिए हायर किया गया था उन्होंने उप्योग करताओं के छोटे समों से शुरू गिया जिसके पास एक फाइल शेयर करने की सबसे गंभीर समश्या थी बोक्स के पिक्री परतिनेदी ने कमपनी के प्रतेक ग्रहाक से संबन्द स्ताफित किया 2009 में ब्लैक ने स्टेंपोर्ड स्लीब क्लिनिक में एक छोटा सा बोक्स अकाउंट बेचा जहां शोट करताओं को प्रियोगात्मक टेटा स्टोर करने के लिए एक आसान सुरक्षित तरीका चाहिए आज विस्वी द्याले अपने चात्रों और संकाई सदस्यों में से प्रतेक को स्टेंपोर्ड ब्रांडेड बोक्स अकाउंट परदान करता है और स्टेंफोर्ड होस्पिटल बोक्स पर चलता है यहें उद्दम के व्यापक समाधान पर पिस्वी द्याले के प्रेजिडेंट को बेचने के लिए कोशिश शुरू कर दी थी लेकिन बोक्स कुछ भी नहीं बेच पाया एक जटिल बिक्री द्रिष्टिकोंड बोक्स को स्टार्ट अप विफलता मान लिया इसके बजाई विक्तिगत बिक्री ने इसे एक अरब डोलर का करोवार बना दिया कभी-कभी उत्पाद ही एक परकार का वितरन होता है जोक्टाग एक संस्तापक फंड पोर्ट्पोलियो कमपनी है जो लोगों को चिकित सा नियुक्तियों को ओनलाइन ढूंडने और बुक करने में सहायता करती है कमपनी अपने नेटवर्क में शामिल होने के लिए डोक्टरों से परती महा कुछ सो डॉलर चार्ज करती है केवल कुछ हजार डॉलर के ओस अताकार के सोदों के लिए जोक्टाग को बहुत सारे विक्रेताओं की जरूरत है इतने सारे कि उनके पास आंतरिक भरती टीम है वो भी कुछ नहीं करने के लिए लेकिन डोक्टरों को व्यक्तिगत विक्री करना सिर्फ राजसों में नहीं आता है नेटवर्क में डोक्टरों को जोड़कर विक्रेताओं और उबोगताओं के लिए व्यापक अधिक मुल्यवान बनाते हैं हर महिने पास मिलियन से अधिक लोग पहले से ही सेवा का उप्योग करते हैं और यदि यह अधिकांस विअवसाईयों को शामिल करने के लिए अपने नेटवर्क को स्केल करना जारी रख सकता है तो यह यूएस स्वास्ते देखवाल उद्ध्योग के लिए एक मौलिक उप्योगिता बन जाएगा व्यक्तिकत बिक्री और पारंपर की विध्यापन के बीचे एक डेड़ एरिया है मानने कि आप एक सोप्टेर सेवा बनाते हैं जो सुईदा स्टोर मालिकों को उनकी सूची ट्रेक करने और ओर्डर करने में सहायता करता है एक अजार डॉलर केमत वाले उत्पाद के लिए छोटे व्यवसायों तक पहुँचने के लिए कोई अच्छा वितरन चैनल नहीं हो सकता ताकि वे इसे खरीच सके यदि आपके पास स्पस्ट मुल्य परस्ताव है तो आप इसे ग्रहाकों को कैसे सुना सकते हैं या तो विज्यापन बहुत व्यापक होगा या बहुत अक्षम होगा एसे उत्पाद को व्यक्ति विक्री प्रियास की आवशक्ता होती है लेकिन उस मुल्य विंदू पर आपके पास प्रतेख संभावित ग्रहाक से बात करने के लिए वास्तिक व्यक्ति को भेजने के लिए संसादन नहीं होते हैं यही कारण है कि बहुत से चोटे और मद्यमाकार के व्यावसाई एसे उत्करण का उप्योग नहीं करते हैं जिन का उप्योग बड़ी कंपनियों के लिए किया जाता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि व्यावसाई मालिक स्वामितव में पिछड़े हैं या उनके पास अच्छे उपकरण मौजूद नहीं है यह तो केवल वितरन की छिपी भी बादा है विप्णन और विध्यापन तुलनात्मक रूप से कम कीमत वाले उत्पादों के लिए विप्णन और विध्यापन कारिये जिन में वाइरल वितरन की कोई विधी नहीं है केवल अपील है प्रोक्टर एंड गेमल दर्वाजे से लेकर घरेलू कपड़े दोने के डिटरजेंट के लिए विक्रेता लोगों को बुगतान नहीं कर सकता है अपने अंतिमों क्योग करता तक पहुंचने के लिए एक पैकेज किये गए सामान कंपनी को टेलिजन विग्यापनों प्रिंट कूपन का उत्पादन करना पड़ता है समाचार पत्रों में और ध्यानाकरशित करने के लिए अपने उत्पाद बक से डिजाइन किये है विग्यापन स्टार्टप के लिए भी काम कर सकता है लेकिन केवल तभी जब आपके ग्राहाग अधी ग्रहन लागत और ग्रहा का जीवन मुल्य हर दूसरे वित्रन चैनल को असंबब बनाते है ये कामर स्टार्टप आरवी पारकर पर विचार करें जो खुत्रा आईवेर वित्रकों को विक्री अनुमंद के बजाई ओनलाइन फैशनेबल चस्मा डिजाइन और प्रिस्क्रिप्शन बेशता है परतेग जोड़ी लगवग सो डॉलर से शुरू होती है इसलिए मानते हैं कि ओसत ग्रहा का अपने जीवन काल में कुछ जोड़े खरीगता है कंपनी का सी एलवी कुछ सो डॉलर है परतेग लेन देन पर व्यक्तिकत ध्यान देने के लिए यह बहुत कम है लेकिन दूसरी योड बोटिक उत्पाद सोदेई वास्तों में वाइरल नहीं होते हैं विग्यापन चलाकर और क्वेर की टीवी विग्यापनों को बनाकर वार्बी लाकों चस्मा ग्रहाकों के सामने अपनी बेहतर कम महेंगी पेसकर्ष करने में सक्षम है कंपनी स्पस्ट रूप से अपनी वेबसाइट पर बताती है कि टीवी एक बड़ा मेगाफोन है और जब आपके वल नई ग्रहाक को प्राप्त करने के लिए दरजनों डॉलर खर्च कर सकते हैं तो आपको सबसे बड़ा मेगाफोन चाहिए जो आपको मिल सकता है प्रते कुदमी एक इर्शा पहचानने योग्या विग्यापन अभियान लेकिन स्टार्ट अप को सबसे यादगार टीवी स्पोर्ट या सबसे विष्दरस्त प्रियार स्टेंट पर रखने के लिए अंतहीन प्रतियोगता में बड़ी कंपनियों के साथ प्रतिस परदा करने के लिए परलोबन का विरोद करना चाहिए मुझे अपने अनुवव से यह पता है पेपाल में हमने जेम्स डोहन को हाईर किया था जिन्होंने हमारे अधिकारिक परवक्ता बनने के लिए स्टार्ट रेक पर स्केटी खेला जब हमने पाम प्रिलोट के लिए अपना पहला सौप्टेर जारी किया तो हमने पत्रकारों के कारकर में अमन्तरित किया जहां वे जेम्स की इस अमर लाइन को पढ़ सकते थे मैं अपने पूरे करियर में लोगों को डूबो रहा हूँ लेकिन यह पहली बार है जब मैं उन्हें पैसे बनवाने के लिए सक्षम हूँ यह फ्लाप रहा कुछ पत्रकार जो वास्तों में गतना को कवर करने के लिए आई थे वे प्रभावित नहीं हुए थे हम सधी निरुचाई थे इसलिए हमने सोचा कि स्कोटी मुख्य अभियंता कप्तान क्रिक की तुलना में अधिक आधिकार के साथ वोगताओं से बात कर सकते थे हम गलत थे जब प्रिंसलाइन डोट कॉम विलियम शत्रन टीवी स्पोर्ट की एक प्रसिद सरंकला में उनके लिए काम किया लेकिन तब तक प्रिंसलाइन एक परमुख खिलाडी था शुरुवाती चरण में स्टार्ट अप बड़ी कंपनियों के विग्यापन बचट से मेल नहीं खा सकता है वाइरल मार्केटिंग एक उतपात तब वाइरल होता है जब इसकी मूल कारेक्शमता वो बोगताओं को अपने दोस्तों को उप्योग करता बनने के लिए आमंतिरित करने के लिए प्रोथसाहिद करती है इस परकार फेस्बुक और पेपाल दोनों तेजी से बढ़े हर बार कोई दोस्त दूसरे को साजा करता है या बुखतान करता है वे वास्तविक रूप से नेटोर्क में अधिक से अधिक लोगों को आमंतिरित करते है यह सिर्फ रास्ता नहीं है यह तेज भी है यदि हर नया उप्योग करता एक से अधिक अतिरित उप्योग करता की और जाते है तो आप गातिय व्रदी की सरंकला प्रतिकिरिया प्राप्त कर सकते है आदर्स वाइरल पोश जितना संभव हो उतना तेज होना चाहिए मनोरंजक यूट्यूब वीडियो या इंटरनेट के पास लाकों विचार बहुत जल्दी खोजे जाते हैं क्योंकि वे बेहत कम समय में कोच सकते हैं क्योंकि वे उनके पास हैं जिने वे आपको बताते हैं लोग बिल्ली के बच्चे को देखते हैं वार्म महसूस करते हैं और अपने दोस्त को फोरवड करते हैं पेपल में हमरा प्रारंबी कुक्योप करता आदार 27 लोगों का था जिन मेंसे सबी पेपल में काम करते थे बैनर विध्यापल के माध्यम से ग्राहकों को आकर्शित करना बहुत महिंगा साबित हुआ हलंकि लोगों को सीधे साइन अप करने के लिए मुगदान करके और फिर मित्रों को रेफरल करने के लिए उन्हें अधिक मुगदान करके हमने ऐसाधान ब्रदी हासिल की इस रर्निती में हमें परती ग्राहक 20 डॉलर खर चाया लेकिन इससे दैनिक विकास में 7% की व्रदी हुई जिसका आर्थ है कि हमारा उप्योग करता आधार लगवग 10 दिनों में दोगना हो चुका था चार या पांच महिनों बाद हमारे पास सैंक्डों हजारों उप्योग करता थे और हमारे ग्राहक अधिक रण लागत से काफी कम फीज के साथ धन पाने की सेवा प्राप्ट करके एक माहन कंपनी बनाने का एक विवारिया अवसर था वाइरल क्षंता वाले बाजार के सबसे महत्तपून खंड पर हावी होने वाला कोई भी व्यक्ति पूरे बाजार में आखिरी प्रेरिक होगा पे-पाल में हम अधिक उप्योकरताओं को शामिल नहीं करना चाहते थे हम पहले सबसे मुल्यवान उप्योग करताओं को प्राप्ट करना चाहते थे एमेल आधारित बूगतानों में सबसे स्पष्ट बाजार अब भी लाकों परवासी वेस्टन यूनियन और वायर का उप्योग करके अपने परिवारों को डॉलर भीज रहे थे हमारे उत्पाद ने इसे इतना आसान बना दिया लेकिन फिर भी लेन दिन बहुत कम थे हमें एबे की निलामी बाजार के माद्यम से ओनलाइन सामान बेशने वाले पेशेवर विकरेताओं ने एबे पाउर सेलर्स में एक सेगमेंट के साथ एक छोटे से उच बाजार की अफशक्ता थी जिनकी संक्या केवल बीस हजार थी अधिकांस में कई निलामी होती थी और उन्होंने लगबंग उतना ही खरीदा जितना उन्होंने बेचा इसका मतलब मुगदान की निरंतर धरा थी और क्योंके बुगतान की समश्या का ईवे का अपना समाधन जबरदस्त था इसलिए ये व्यापारी बेहद उच्छा ही थे और प्रारंभिक परियोग के बाद ही इसे अपनाने वाले थे एक बार पेपाल इस सेगमेंट पर हावी हो गया और इवे के लिए बुगतान मंच बन गया तो इवे पर कोई और पकर नहीं बना पाया था किसी भी व्यावसाई के लिए इन वीडियो में से एक दूसरे की तुन्ना में कहीं अधिक शक्तिशाली होने की समभावना है वितरन अपने आपके एक पावर कानून का पालन करता है यह ज़्यादातर उद्मियों के लिए सहज ग्यान है जो मानते हैं कि इससे भी अधिक हो सकता है लेकिन कुछ विक्रेता लोगों को रोजगार, कुछ पत्रिकावी क्यापन और उत्पाद की वाईरल कार्यक्षमता को विचार करने वैजोडने पर प्रियास करें लेकिन यह काम नहीं करता है अधिकांस विवसायों को काम करने के लिए सुनने वितरन चैनल मिलते हैं खराब उत्पाद की वज़ाए, खराब विक्री, विफलता का सबसे आम कारण है यदि आप काम करने के लिए सिर्फ एक वितरन चैनल बना सकते हैं तो आपके पास एक अच्छा विवसाय है यदि आप एक साथ कई के लिए प्रियास करते हैं तो आप स्माप्त हो जाएंगे गैर ग्रहकों को बेचना आपकी कमपनी को अपने उत्पाद से अधिक बेचने की जरूरत है आपको अपनी कमपनी को करमचारियों और निवेसकों को भी बेचना होगा जूट का एक मानोसंसादन संसकरन है कि महान उत्पाद ही बित्ते हैं यह कमपनी इतनी अच्छी है कि लोग इसमें शामिल होने के लिए प्रियास करेंगे और एक धन उगाने वाला संसकरन भी है यह कंपनी इतनी महान है कि निवेशक निवेश करने के लिए हमारे दरवाजे को टक्र मारेंगे मीडिया में अपनी कंपनी को बेचना हर किसी को बेचने का एक आवशक हिस्सा है जो सहस्ता से मीडिया पर एविस्वास करते हैं अक्सर इसे अंदेखा करने की कोशिश करने की गलती करते हैं लेकिन जैसे ही आप लोगों को कभी भी किसी भी वित्रण रन्निती के बिना अपने स्पस्ट गुणों पर बेहतर उत्पात खरीदने की उमीद नहीं कर सकते आपको कभी यह नहीं मानना चाहिए कि लोग सारुज निक संबन रन्निती के बिना अपनी कंपनी की प्रसंसा करेंगे यहां तक कि यदि आपके विशेश उत्पात को ग्रहकों को प्राप्ट करने के लिए मीडिया एक्स्पोजर की आफशक्ता नहीं है आपके पास वाइरल वित्रण रन्निती है जो प्रेस निवेशकों और कर करमचारियों को आकरशित करने में मदद कर सकती है भरती के लायक कोई भी संबावित करमचारी अपना परिश्रम करेगा और जब वह आपको गूगल पर खोजता है तो वह क्या पाता है या उसे क्या नहीं मिलता है तो यह आपकी कंपनी की सबनता के लिए महतोपूर्ण हम सबी विश्वास करना चाहते हैं कि हम अपने दिमाग कंट्रोल में रखें ताकि बिक्री हमारे उपर असर ने कर सके लेकिन यह सच नहीं है हर किसी के पास बेचने के लिए एक उतपाद है इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि आप एक करमचारी संस्थापक या निवेशक ह है या नहीं यह सच है बले या आपकी कंपनी में केवल आप और आपके कंप्यूटर शामिल हो चारों और देखो यदि आप कोई विक्रेता नहीं देख रहे हैं तो आप ही एक विक्रेता है धन्यवाद हिंडियोडियोबुक डोट कॉम आईए चलते हैं अध्याइब बारा पनुष्य और मसेन इंदियोडियोबुक डोट कॉम चितने परिपकव इंडस्ट्रीज हो गई है सुचना परदोगी की उतनी ही तेजी से बढ़ी है और अब यह तक्निक के समानार्थी बन गई है आज डेट करोड से अधिक लोग जेव के आकार के उपकरनों का उप्योग कर दुनिया के ग्यान तक तुरंट पहुंच कर उसका अनन लेते हैं आज के स्मार्टफोन में से प्रतेक में कम्प्यूटरों की तुलना में हजारों गुना अधिक प्रोसेसिंग पावर है जिन से चंद्रमा पर बैठें अंत्रिक सियात्रियों को निर्देशित किया जा सक चलता है यदि लव आफ मूर इसी तरह तेजी से चलता रहा तो आने वाले कल के कम्प्यूटर और भी शक्तिशादी होंगे कम्प्यूटरों में पहले से ही उन गती विदियों में बेहतर प्रदर्शन करने की प्रयाप्त शक्ति है जो हम विसिस्ट मानव के रूप में सोचते हैं 1997 में में आईवियम के डीप प्लियू ने 277 चैंपियन केरी कास्परों को हराया जीयो पारडी के सबसे अच्छे प्रतित्रणदी केन जेनिंस 2011 में आईवियन के वाटसप से हारे और गूगल की सेल्फ ड्राइविंग कारें पहले से ही कैलिफोर्निया भी सड़कों पर है डेल एरन हाट जूनियर पहले से ही डरे हुए है वैसे भी सेल्फ ड्राइविंग कार बेरोजगारी की अगली लहर को ला सकती है हर कोई कम्प्यूटर के भविशे में और अधिक करने की अपेक्षा करता है इसमें और भी सीक्रेट्स मुझूद हैं आज से 30 साल बाद क्या लोगों के पास कुछ करने के लिए भी बचेगा सौफ्ट वेर दुनिया को अपने अंदर समाहित कर रहा है उद्द्धिम फूंजी पती मार्क एंडर सेंग ने अनिवारियता के स्वर के साथ घोशना की है वी सी, एंडी केसलर लगबग आलसे की तरह बताते हैं कि उत्पादक्ता बनाने का सबसे अच्छा तरीका लोगों को चुटकारा दिलाने का है और फॉर्श पतरीका ने पाठकों से पूछा कि क्या एक मशीन आपको बदल देगी भविश यवादी इसका उत्तर हां में महसूस कर रहे हैं लूडी साइट्स इस बारे में बहुत चिंतित हैं कि इसे बदलने की बजाए वे नई तकनीका निर्मान ही क्वंद कर देंगे कोई भी पक्ष इस आधार पर सवाल नहीं करता कि बहुतर कम्प्यूटर मानव सर्मेकों को जरूरी रूप से बदल देगा लेकिन वह आधार गलत है कम्प्यूटर मनुश्यों के लिए जरूरी है विकल्प नहीं आने वाले दस्कों के सबसे महतवपून व्यवसाई उन उद्मियों द्वारा बनाई जाएंगे जो उन्हें एप्रसलिक बनाने की बजाए लोगों को सशक्त करना चाहेंगे विकल्प बनाम पूरक पंद्रह साल पहले अमेरिकी मजदूर सस्ते मेकसिकन मजदूरों के विकल्पों से परतिश परदा के बारे में चिंतित थे अब यह समझ में आया कि इनसान वास्तों में एक दूसरे के लिए विकल्प हो सकते हैं आज लोग सोचते हैं कि वे रास पैरियोड की विशाल दहने को एक बार पिर सुन सकते हैं लेकिन वे इसे टिजवाना के कट्रेट कारखनों के बजाए टेकसास में कहीं सर्वर फिल्प में इसे पाते हैं अमेरिकियों को निकट भविश्य में प्रोधोगी की से डर हैं क्योंकि वे इसे निकट तम वैस्वी करण की पुन्रावर्दी के रूप में देखते हैं लेकिन हालात बहुत अलग हैं लोग नोकरियों और संसादनों के लिए परतिस परदा करते हैं कम्प्यूटर परतिस परदा नहीं करते हैं वैस्वी करण मतलब विखल जब पेरों ने विदेशी परतिस परदा के बारे में चेतावनी दी तो जार्ज डबलू बुश और बिल क्लेंटर दोनों ने मुक्त व्यापार के सू समाचार का परसार किया क्योंकि प्रतेक व्यक्ति के पास कुछ विशेश नोकरी के साफेक्ष ताकत होती है शिधांत रूप में अर्थ व्यवस्ता जब अधिक्तन कमाती है जब लोग अपने फाइदों के अनुशात विशेश सग्य होते हैं और फिर व्यापार करते हैं व्यवारिक रूप से यहस बस्त नहीं है कि कम शर्मिकों के लिए मुक्त व्यापार कितना अच्छा काम करता है तो नात्मक लाब में बड़ी भी संगती होने पर व्यापार से सबसे बड़ा लाब होता है लेकिन मजदूरों की वैस्विक आपूर्ती बेहत कम मजदूरी प बड़ाव वाले कारियों को करने को मजदूर होते हैं, लोग सर्मिकों क्या पूर्ती करने के लिए प्रतिस्परदा नहीं करते हैं, वे एक ही संसादन की मांग करते हैं, जबकि अमेरिकी वगताओं को चीन के सस्ते खिलोंने और वस्तरों को खरीदने से फायदा हुआ है, या फिस्ट टैकोस में शार्क फिन खाते हैं सभी को बोजन की जरूरत हैं और सभी को घर की आउशकता हैं लेकिन इच्छा निर्वा पर नहीं रुपती लोग वैस्विकन जारी रखने के लिए और अधिक मांग करते हैं अब लाकों चीनी की साथ अंतते मुनियादी कैलोरी की सुरक्षित अपूर्ती का अनंद ले सकते हैं वे चाहते हैं कि उन में से अधिक तर सिर्वार का मास मांगे इच्छा का विस्तार सिर्श पर है और यह स्पस्ट है सभी वर्गों में क्रिस्टिल से रूस के प्योंग्या अब मानो सर्मिकों की परतिस परदा के बजाए कंप्यूटर से परतिस परदा की संभावना के बारे में सोचें आप उर्ती पक्षपर कंप्यूटर एक दूसरे से बिन होते हैं लोगों की तुलणा में कहीं अधिक अलग होते हैं उरुष और मशीन मौलक रूप से अलग-अलग होते हैं हम जट्ल परिस्थित्यों में यूजना बनाते हैं और नेने लेते हैं हम बारी मात्रा में डेटा याद रखने में कमजोर होते हैं कम्प्यूटर इसके बिल्कुल वी प्रीत है, वे कुशल डेटा प्रोसेसिंग पर कार्य करते हैं, लेकिन वे मुन्यादी निर्ने लेने के लिए कमजोर होते हैं, जो कि किसी भी मानों के लिए आसान होगा. इस बिल्मिता के पैमाने को समझने के लिए गूगल के कम्प्यूटर के लिए मानों परतिस्ताफन परियोजना पर विचार करें, दो हजार बारा में यूट्यूब वीडियो के दस मिलियन थमनेल स्कैन करने के बाद उनके सूपर कम्प्यूटरों में से एक ने यह बताया, कि इसने पिचेतर परतिसत सटीकता के साथ बिल्ली की पहचान करना शिख लिया है, क्या आप इससे प्रवावित हुए? बिल्कुल नहीं, क्योंकि चार वर्षिय बच्चा भी इसे निर्दोस तरीके से कर सकता है, जब एक सस्ता लेक्टो कुछ कारियों में सबसे बुद्धि और कम्प्यूटर एक दूसरे से ज़्यादा शक्तिजाली नहीं है, वेस्पस्ट रूम से अलग है, मनुश्य और मसीन के बीच के अंतर का मतलब है कि कम्प्यूटर से काम करने के इलाव, अन्य लोगों के साथ व्यापार के इलाव से कहीं अधिक हैं, हम पसुदन या लेम् भी गहरे हैं, और द्योगिक देशों में लोगों के विब्रिक, कम्प्यूटर, कैप भेरात में अधिक शानदार भोजन या बीच फरंट वीला के लिए उच्सुद नहीं है, उन्हें केवल बिजली की मामूली मात्रा की आफशकता हुटी है, और वे जारा स्मार्ट भी न नहीं दिखना चाते हैं, जब हम समश्याओं को हल करने में मदद के लिए नई कम्प्यूटर तकनीक तैयार करते हैं, तो हमें संसादनों के लिए परतिस परदा किये बिना एक अतिस हमेदन सिल व्यापार भागिधार के सभी दक्ष तालाब मिलते हैं, उचित रूप से मनुश्यों के लिए विकल्प नहीं होंगे, वे उनके पूरक होंगे। पूरक व्यावसाई कम्प्यूटर और मनुश्यों के बीच पूरक ता सिर्फ एक मैक्रो स्केल तत्या नहीं है, यह एक महान व्यावसाई बनाने का भी मार गया है। मुझे पेपाल में मेरे अनुवावसे यह समझ में आया कि साल दोवजार के मद्धे में हम डोटकॉम दुर्गणना में बच कई थे और हम तेजी से बढ़ रहे थे। लेकिन हमें एक बड़ी समश्या का सामना करना पड़ा। हम हर महीने क्रेडिट कार्डों का दरी से दस मिलियन डोलर से जादा खो रहे थे। चुंकि हम प्रति मेरे सेंकडों या हजारों लेंदेन कर रहे थे। इसलिए हम संभावते प्रते की समिक्षा नहीं कर सके। कोई भी मानों गुनवत्ता नियंदरन तें इतना फास्ट काम नहीं कर सकती थी। हमने इंजिनीरों के समूगों समाधान को ऑटोमेटिक करने की कोशिश करने के लिए कहा। सबसे पहले मैक्स लेविनिन में तोखादरी को पकड़ने के लिए गणित्तग्यों की एक विसिस्ट टीम को इकठा किया। फिर हमने जो को जाना और समझा उसे रियल टाइम में आटोमेटिक रूप से फरजी लेंदेन को पहचानने और रद करने के लिए एक सोफ्ट्वेर बनाया। लेकिन यह जल्दी ही सबस्ट हो गया कि यह द्रिश्टी कोण काम नहीं करेगा। एक या दो घंटे बाद चोरों ने हमारी रननेती को पकड़ लिया और बदल दिया। हम एक जाने अंजाने दुसमन से निपड रही थे और हमारा सोफ्ट्वेर और हमारा सोफ्ट्वेर उन्हें पकड़ने में अनुकुल नहीं था। दोखा दरीके इस अनुकुली उत्पिडन में हमारे आटोमेटिक पहचान अलगोरिटम को बेफूप बना दिया। लेकिन हमने पाया कि उन्होंने हमारे मानव इसलेस्कों को आसानी से मुप नहीं बनाया। तो मैक्स और उसके इंजिनियर एक हाइबरिड दिश्टिकों से इस सोफ्ट्वेर को फिर से लिखते हैं। कम्प्यूटर एक अच्छी तरह से डिजाइन किये गई। उप नेवाग। हमने रुसी दोखादरी के बाद इसे इगोर नाम दिया। जिसने अभी तक हमला नहीं किया हम उसे भी रोख पाएंगे। हमने दो हजार दो की पहली तीमाई में हमने अपना पहला त्री मासिक मुनाफ़ा पतल दिया। FBI ने हम से पूछा कि क्या हम उन्हें वितिया अपराद का पता लगाने में मदद के लिए इगोर का उप्योग करने देंगे। और मैक्स सक्षमुत दावा करने में सक्षम था कि वह हैं अंडर इंटरनेट शेल कोहूंग था। इस तरह के मैन मशीन सिंबायोशिस ने पेपाल को व्यावसाय में रहने में सक्षम बनाया जिसने बदले में हजारों चोटे व्यावसायों को इंटरनेट पर पढ़ने के लिए आवशित उरुकांस विकार करने में सक्षम बनाया मैंन मसीन समारान के विना इसमें से कोई भी संभव नहीं था भले ये अधिकांस लोग इसे कभी देख नहीं पाएंगे या इसके बारे में कभी सुनेंगे भी 2002 में पेपाल बेजने के बार मैंने इस बारे में सोचना जारी रखा यदि मनुश्य और कम्प्यूटर आके लेई नटकिये रूप से बेहतर परिराम प्राप्ट कर सकते तो इस मूल सिदान पर अन्य मुल्यवान व्यावसाई कैसे बनाई जा सकते हैं अगले साल मैंने एक नए स्टार्ट अप विचार पर एक पुराने इंजिनियर स्टैनफोर्ड सैफ़टी एलेक्स कार्प को और एक सौफ़वेर इंजिनियर स्टिफन कोहिन से बातचित कर तयार किया हम आंतकवादी नेटवर्क और वित्य दोकादरी के पहचान के लिए पेपाल की सुरक्षा परनाली से मानों कम्प्यूटर हाइबरिड धिस्टिकोन का उप्योग करेंगे हम पहले से ही जानते थे कि API हम में दिल्चस्वी ले रहा था और 2004 में हमने एक सोफ्टियर कमपनी पलंटियर की स्थापना की जो लोगों को जानकारी के अलग-अलग स्क्रोतों से आंतरिक जानकारी निकालने में मदद करती है कमपनी 2004 में एक बिलियन डोलर की बिकरी बुक करने के ट्रैक पर है और Forbes ने ओसमा बिन लादेन को डूमने में सरकार की मदद करने में अपनी अप्वाब उनिका के लिए पलंटियर के सोफ्टियर को भत्यारा एप कहा है हमारे पास उस ओपरेशन से सांजा करने के लिए कोई विवर्ण नहीं है लेकिन हम कह सकते हैं कि ने तो मानोव खोपिया तंतर और ने ही कंप्यूटर अकेले हमें सुरक्षित मनाएगे अमेरिका की दो सबसे बड़ी जासुस एजेंसिया वीप्रित रिष्टिकोन अपनाती है जो मनुष्यों को विशेशा दिकार देते हैं कि सबसे गंबीर खत्रों की पहचान करना बहुत मुश्किल है NSA कंप्यूटर बड़ी मात्रा में डेटा संसादित कर सकते हैं लेकिन अकेले मशीने अधिकरत रूप से निर्धारित नहीं कर सकती है, कोई आंतगवादी कारेवाई कर रहा है या नहीं, पलंठियर का उधिश्य इन विरोधी पूर्वागरों को पार करना है, इसका सोफ्ट्वेर उस डेटा का विशलेशन करता है, जिसे सरकार फीड करती है, यमन में कट्रपंति क्लियरिक्स के फोन रिकोर्ड या आंतगवादी सेल गतिवीदी से जुटी बैंक खातों उधारन के लिए और एक परशेक्षित विशलेशक की समिक्षा के लिए संदीक्त गतिवीदियों को फ्लैक करता है, आंतगवादियों को ढूनने में मदद क के लावा पलंटियर के सोप्ट्रेयर का उप्योग करने वाले विशलेसक यह अनुमान लगाने में सक्षम हुए है कि अफगानिस्तान में विद्रोयों ने एई-ई-डी कब लगाया था, हाई परुपाई, चाहिल्ड पॉर्नोग्राफी, वैदेव यापार मामलों पर सालाना वानेजिक बैंक को और सरकार के लाखों डोलर बचाई, उन्नत सोप्ट्रेयर ने इसे संभव बनाया, लेकिन इसके साथ मानव विशलेसकों, अभी योजगों, वैज्यानिकों और वित्ये पेशेवर भी अधिक मेंत्वपोर्ण थे, जिनकी सक्रिये सहब आगिता क बिना सोप्ट्वेर बेकार था, सोचें कि पेशेवर आज अपनी नोकियों में क्या करते हैं, वकीलों को कई अलग अलग तरीकों से कांटेदार समश्याओं के समानहन को स्बस्ट करने में सक्षम होना चाहिए, जिकित्सकों को गैर विशिसग्य रोगियों को समबात करने क इक्षमता के साथ नैदानिक समझ से अपनाने की अफ्षकता है और अच्छे सिक्षक चिर्फ अपने विशों में विशिसग्य नहीं है, उन्हें यह भी समझना चाहिए कि विभिन विक्तियों के हीतों और सिखाने की सेलियों को वे उनके निर्देश को कैसे तयार किया जा कंप्यूटर इन कारियों में से कुछ करने में सक्षम हो सकते हैं लेकिन वे उन्हें प्रवावी डंग से सयोजित नहीं कर सकते, कानून, चिकित्सा और शिक्षा में बेहतर तकनीक पेशवरों को परतिस्थापित नहीं करेंगी, यह उन्हें और भी करने की अनुमती देग लिंक डन ने भरती करने वालों के लिए बिलकुल ऐसा किया है, जब 2003 में लिंक डन की स्थापना हुई, तो उन्होंने राहत की आवशकता में अलग दर्द बिंदू खोजने के लिए भरती करने वालों को मतदान नहीं किया, और उन्होंने सौफ्टवेर बनाने की कोशिस जो भरती करताओं को पूरी तरह से बदल देगा, भरती भाग, जासुसी कारिया और भाग विक्री है, आपको आवेदकों के इतिहास की जांस करना, उनके उद्दिश्यों और संगतता का आंगलन करना है, और सबसे अधिक आशा जनक लोगों को आप से जूने के लिए जलने के लिए तयार किया कि भरती करने वालों ने अपनी नोक्रिया कैसे की, आज 97% से अधिक भरती करता लिंक डन का उप्योग करते हैं और सुत्रोत नोक्री उमिदवारों को इसकी 37 साली खोज और फिल्टरिंग कारेक्शमता का उप्योग करते हैं, और नेटवर्क इतनीक के साथ भरती करने वालों को बस बदलने की कोशिस नहीं की होती, तो आज उनके पास कोई व्यबसाई नहीं होता। कंप्यूटर विग्यान की विचारदारा इतने सारे लोग पुर्वक्ता की शक्ते को क्यों नहीं पहचान सकते, यह स्कूल में शुरू होता है, सोप्ट्वेर एंजिनियर उन परियोजनों पर काम करते हैं, जो मानव परियासों को परतिस्थापित करते हैं, क्योंकि यही वह हैं जो उन्हें करने के लिए परशिक् अकाद्मिक विशेश सोद के माद्यम से अपनी परतिस्था करते हैं, उनका प्रात्मिक लक्षे कागजात परकाशित करना है और परकाशन का अर्त किसी विशेश अनुशाशन के सिमाओं का सम्मान करना है, कम्प्यूटर वैक्यानिकों के लिए इसका मतलब है कि मानों क्श परतिस्थापन के इमेजरी को उजागर करता है और इसके बूस्टर मानते हैं कि कम्प्यूटर को लगपक कोई कारिये करने के लिए सिखाया जा सकता है, जब तक कि हम उने परियाप्त पर्शेक्शन डेटा फीड देंगे, नेट्फलिक्स या एमेजोन के किसी भी उप्यो करता ने मशीन सीखने के परिणामों का अनुग किया है, दोनों कम्पनिया आपके देखने और खरीद इतिहास के आधार पर उत्पादों की अनुसंसा करने के लिए इल्गोरीदम का उप्योग करती है, उन्हें अधिक डेटा फीड दें और सिखारी से हमेशा बेहतर हो जा करता है, क्योंकि सोफ्ट्वेर मानव भासा को समझता है, लेकिन इसके टेक्स के विशाल बंडार के शांकिक ये विसलेशन के माद्यम से पैटर्न निकाले हैं, अन्य बजवर्ड जो परतिस्तापन की और पूर्वा ग्रा का परतीत है, बड़ा डेटा है, आज की कंपनियो के डेटा के लिए एक लाल सा भूख है, गलती से यह मानते हुए, कि अधिक डेटा हमेशा अधिक मुल्यवान होता है, लेकिन बड़ा डेटा आम तोर पर गूंगा डेटा होता है, कंप्यूटर ऐसे पैटर्न ग्योंड सकते हैं, जो मनुश्यों को आकर्षित करते हैं, ले सामानी करत्रिम बुद्धी की तरह हो सकती है, जो केवल विज्ञान कता में मुझूद हैं, हम केवल बड़े डेटा से उच्छाइट हुए हैं, क्योंकि हम प्रोदोगी की का बैस्तार करते हैं, हम आके ले कंप्यूटरों दोरा हासिल की गए चोटी सी चीजों से दिक बनाता है, वाट्सन, डिपलू और हमेशा बेहतर मशिन बनाने के लिए एलिगोरिदम काफी कूल है, लेकिन बविश्य में सबसे मुल्यवान कंपनिया यह नहीं पूछेंगे, कि अकेले कंप्यूटरों के साथ क्या समच्छाइं हल की जा सकती हैं, इसके बजाई वे कंप्यूटर कैसे मनुश्यों को कथोर समच्छाउं का समाधान करने में मदद कर सकते हैं, स्मार्ट कंप्यूटर मित्र या शत्रू, कंप्यूटर रिप्छन का बहश्य अनिवारिया रूप से अज्याद से भरा है, सिरि और वाट्सन जैसे चीजों के हार्विंगर के रू को हमसे सवाल पूछना पड़े तो वो शायद ये पूछेंगे कि उन्हें हमारे लिए क्यों रहना चाहिए इस प्रतिस थापनवादी सोच के लिए तार्किक इंटेलिजेंस को मजबूद AI कहा जाता है कंप्यूटर जो हर महतपूल आयाम पर मनुश्यों के द्वारा गहन करत हैं बेशक प्रूडी साइस इस संभावना से ड़ते हैं यह बविश्य वाजियों को थोड़ा एस हैज बनाता है यह सपस्ट नहीं है कि मजबूद AI मानवता को बचाएगा या इसे नश्ट कर देगा या नहीं टेक्नोलोजी परकरती पर हमारी निपूंता बढ़ाने और हम मजबूद AI एक प्रभाणियल लोडली टिकट की तरह है अगर हम जीतते हैं तो हमें यूटोपिया मिलती है अगर हम हार जाते हैं तो स्काई नेट में हमें अस्तितों से बाहर कर दिया जाता है लेकिन बले ही मजबूद AI एक असंबव रहशे की बजाए वास्तमिक संभाव होना है यह इतनी जल्दी नहीं होगा कंप्यूटर द्वारा प्रतिस्तापन 22 में स्थाप्दी की चिंता है दूर भविश्य के बारे में एनिस्चित कालिन भै हमें आज निस्चित योजना बनाने से नहीं रोग सकता लूडी साइट का दावा है कि हमें उन कंप्यूटरों का निर्मान नहीं करना चाहिए चो किसी दिन लोगों को परतिस्तापित कर सकें क्रेजी वविश्य वाद्यों का तर्क है कि वे हमें चाहिए पारस्परिक रूप से अलग है लेकिन वे पौन नहीं है आगे के दस्कों में लोगों के बीच एक बहतर तुनिया बनाने के होंगे वे हमें एसा करने में मदद करेंगे जो पहले एकलपनिय था धन्यवाद हिंदी ओडियो बुक टोटकों आये चलते हैं अध्याए 13 की ओर आपका दिन शुब हो अध्याए 13 आशावादी रहें हिंदी ओडियो बुक टोटकों 21 इस्ताफदी की शुरुवात में सभी सहमत थे कि अगला बड़ा व्यवसाई क्लीन टेक्नोलोजी का था और यह होना भी चाहिए बीजिंग में दुआ इतना ज़्यादा पढ़ गया था कि लोग एक इमारत स दूसरी इमारत तक भी नहीं देख पा रहे थे यहां तक की सांस लेना भी स्वास्ते के प्रति जोखिम था बंगला देश के आश्यानिक युक्त पानी के बारे में नियुव्यार्क टाइम्स ने इतिहास का सबसे ज़्यादा जहरिला पानी कहा था युएस में इवान और कैटरीना तुपान को ग्लोबल वार्विंग से उत्पन होने वाले विनास के संदे स्वाहग के रूप में देखा जा रहा था अलगोर ने हमें इन समश्याओं से उस तरह ततकालता और संटल्प के साथ निपटने का आग्रे किया जैसे पहले भी युद्ध के लिए राष्टर संगठित होते रही थे दुनिया को क्लीन करने की तलाश चुरू हो चुकी थी उद्वियों ने तुरंट हजारों क्लीन टेक कंपनियों की शुरुवात की और निवेशकों ने उनमें पचास अरब डोलर से अधिक का निवेश किया लेकिन इसने काम नहीं किया एक स्वस्त ग्रह की बजाए हमें एक विशाल क्लीन टेक कचरा मिला सोलर इंडस्ट्री सबसे मशूर ग्रिन मुद्ध सावित होई अधिकांस क्लीन टेक कंपनिया इसी तरह के विनाश का रिखात में की ओर अग्रसर थी अकेले साल 2012 में 40 से अधिक सोर निर्माता व्यावसाय चोड़ चुके थे इन में से ज्यादातर इसी साल दिवालिया हुए थे वेकल्पिक उर्जा कंपनियों का अग्रनी सुचकांग क्रैश उनकी अप्स्पिति को दरसाता है कलेंटेक क्यों विखल हुआ कंजर्वेटिवस का मानना था कि वे पहले ही इसका जवाब जानते थे उनका मानना है कि जैसे ही ग्रीन उर्जा सरकार के लिए प्रात्मिक्ता बन गई वैसे ही यह जहर बन गई लेकिन वास्तों में ग्रीन उर्जा बनाने के लिए अच्छे कारण मोजूद थे जो आज भी मोजूद है क्लिन टेक के बारे में सच्चाई सरकार के विफलता से अधिक जटिलोर महतोपूर्ण है अधिकांस क्लिन टेक कंपनिया धराशाई हो गई क्योंकि उन्होंने इन साथ प्रशनों में से एक को भी नहीं अपनाया था जिने हर व्यवसाई के लिए आउशक माना जाता है जो इस प्रकार से है पहला इंजिनिरिंग प्रशन क्या आप ब्रहद सील सुधारों की बजाए एक सफल टक्निक बना सकते हैं दूसरा समय प्रशन क्या आप आपका विशेश व्यवसाई सुरू करने का सही समय है तीसरा एका दिकार प्रशन क्या आप एक छोटे से बाजार के बड़े हिस्से से शुरू कर रहे हैं चोथा लोगों के बारे में प्रशन क्या आपके पास सही टीम है पांचमा वितरन प्रशन क्या आपके पास ने सिर्फ बनाने बल्कि उसके वितरन का कोई तरीका है साथमा, सीक्रेट प्रशन, क्या आपने एक अनूठा मोका पहचाना है, जिसे दूसरों ने नहीं देखा? हमने पहले भी इन तत्वों पर चर्चा की है, आपका उद्योग कोई भी हो, लेकिन बढ़िया बिजनस प्लान आपके व्यावसाई के प्रतेक भाग से संबंधित होता है, यदि आपके पास इन सवालों के अच्छे जवाब नहीं है, तो आप दुर्भग्य से नहीं बच सकत और आपका व्यावसाई भी है सफल हो जाएगा, यदि आप इन सवी साथ नियमों का प्रियोग करते हैं, तो आप भाग्य हासिल करेंगे और सफल होंगे, अगर इन में से पांच या छे भी सही काम कर रहे हों, तो भी व्यावसाई चल पड़ेगा, लेकिन क्लिन टेक वाव के बारे में, असल बात यह थी कि उन लोगों ने इन साथ नियमों में से एक को भी नए अपना कर कमपनियों को शुरू कर रहे थे, और इसका मतलब था कि वे लोग किसी चमतकार की उम्मेद कर रहे थे, यह जानना मुश्किल है कि कोई विशेज क्लिन टेक कमपनी विफल र के हारने वाले स्कोर बोर्ड की अधिक कहराई से समिक्षा करना उचित है, पहला इंजिनिरिंग प्रशन, एक महान टेकनोलोजी कमपनी की मालिकाना टेकनोलोजी को अपने निकतम विकल्प से बेहतर परिनाम वाला होना चाहिए, लेकिन क्लिन टेक कमपनिया शायद ही कभी 2X तक बेहतर होंगी, 10X तक बेहतर होना तो भूली जाएं। कभी-कभी उनकी पेशकर उन उत्पादों से भी बत्तर होती थी जिने उन्होंने परतिस्तापित करने की मांग की थी। पैनलों के सेल्स को गरम करने के लिए अधिक सूरिय परकास के लिए मीरर का उपयोग कर इस कमी को पूरा करने की कोशिस की, लेकिन मूर रूप से प्रारंबिक बिंदू के रूप में इसे दोबारा पाना मुश्किल था। कमपनियों को टैनेक्स तक बेहतर बनने के लिए प्रियास करना ही चाहिए क्योंकि केवल वरदशिल सुधार अक्सर आखिरी उपयोग करता के लिए कोई सुधार नहीं होता है। प्रियोग शाला में इसका परिक्षन करते हैं तब यह पहली बार अच्छा लगता है लेकिन प्रियोग साला परिनाम वास्तिक दुनिया में किसी भी नए उत्वात द्वारा किये गई खर्चों और जोखिमों की बरपाई नहीं करेगा। और यहां तक कि यदि आपका सिस्टम वास्तों में ग्रहाक द्वारा खरीदे जाने पर 20% बहतर ही है तो आप इसे बेजने के लिए इसके लाबों को बढ़ा चड़ा कर बताते हैं तो आपको संदे की नजरों से देखा जाता है। जब आपका उत्पाद 10X तक बहतर हो केवल तब ही आप ग्रहाक को पारदर्शिस रिष्टा उपलब्द करा सकते हैं। दूसरा समय प्रशन प्लेंटे कुद्मियों ने खुद को बनाने के लिए कड़ी मेहनत की जब उन्होंने 2008 में अपनी नई कंपनियों की गोशनाएं की। स्पेक्ट्रा वाट के सीईओ एंड्रियू विल्सन ने तब टी सोर कंपनी शुरू की जब 1970 के दसक के अंत में माइक्रो प्रोसेसर उद्योग शुरू हुआ था। इसमें खोज करने और सुधारने के बहुत अशर मोजूद थे। दूसरा भाग सही था लेकिन माइक्रो प्रोसेसर समालतर रूप से तूर थे। 1970 में जब से पहला माइक्रो प्रोसेसर बनाया गया था तब से कंप्यूटिंग ने केवल तेजी से बल्कि बहुत तेजी से बढ़ी और विक्सित हुई। इंटेल के शुरूआती रिलीज उत्पात के इतिहास को ही देखें। पहला सिलिकोन सोर सेल 1904 में बेल लेप्स द्वारा विल्सन की प्रेस विधर्पती से पहले ही पनालिया गया था। दीरे दीरे और रेखी अरूप से फोटो वोल्टिक दक्षता में मध्यम मर्गी दसकों में सुधार हुआ। बेल के पहले सोर सेल में लगवक्त 6% दक्षता थी। आज की क्रिष्टल ये सिलिकोन को शिकाएं और आदुनीक पतली फिल्म को शिकाओं ने इस खेतर में 25% से अधिक दक्षता पार नहीं की है। आने वाले लिप्ट ओप 2000 के दसक के मध्य में कुछ इंजिनिरिंग विकास हुए थे। धीमी गती से चलने वाले बाजार में प्रवेश करना एक अच्छी रणनीटी हो सकती है। लेकिन केवल तब ही जब आपके पास इसे ग्रहन करने के लिए एक निश्चित और यथार् ना हो। ऐसफल क्लिन टेक कंपनियों के पास इन में से कुछ भी नहीं था। टीसरा मोनोपली प्रशन 2006 में अरपती टेकनोलजी निवेशक जोन डोयर ने कहा था इंटरनेट के बाजार का आकार अर्बों डॉलर में है और उर्जा बाजार ट्रिलियन डॉलर में। उन्हों ने डोयर को और अधिक बार परति बिंबित किया। दो हजार के दसक में मैंने दर्जनो क्लिन टेक उदमियों की बात सुनी। उन्होंने ट्रिलियन डॉलर के बाजारों की कहानियों के साथ एसे शांदार रूप से पाउर पॉइंट परसूतियों को दिखाना शुरू किया जैसे कि यह हैं एक अच्छी और सच्छी बात थी। क्लिन्टे के अधिकारियों ने सभी नए उदमियों के लिए प्रियाप्त उर्जा बाजार होने पर बल दिया लेकिन प्रतेक व्यक्ति का मानना था कि उनकी अपनी कंपनी बड़ी बने। 2006 में सोर निर्माता मिया सोल के सीईयो डेव पियर्स ने एक कांग्रेस पैनल में कहा कि उनकी कंपनी एक विशेश प्रकार की पतली फिल्म सोर सेल विकास पर काम कर रहे कई बहुत मजबूट स्टार्ट अप में से एक थी। कुछ मिनट बाद पियर्स ने भविश्यवानी की कि मिया सोल एक वर्स के बीतर दुनिया में पतली फिल्म सोर कोसी काउं का सबसे बड़ा उत्पादक पन जाएगा। यदि आप एक चोटे बाजार के लिए एक एदवितिय समाधान पर मोनोपली नहीं बना सकते तो आप दूस परिणाम में फ़र्श जाएंगे। मिया सोल के साथ यही हुआ। अपने विशिष्ट ताकवती रंजित करना एक अधिकार प्रशन को बताने का एक आसान तरीका है। मान लीजिए कि आप एक सोर कंपनी चला रहे हैं जिसने सो मेगावाट की सेयुक्त बिजली उतपादन क्षमता के साथ सफलता पूरवक्त सैंकडों सोर पैनल से स्टम स्थापित किये हैं। चोकि कुल अमेरिकी सोर उर्जा उतपादन क्षमता नो सो पचास मेगावाट है इसलिए आपके पास बाजार का दस पूइट तरेपन परतिसत हिस्सा है। बढ़ाई हो आप खुद से कह सकते हैं कि आप एक सोलर बिजनस खिलाडी है। लेकिन क्या होगा अगर यूएस सोर उर्जा बाजार वहे बाजार ने हो। क्या होगा यदि वहे बाजार वैस्विक सोर बाजार है जिसमें 10 गीगावाइट की उतपादन क्षमता है। आपके 100 मेगावाट अपको वास्तों में बहुत चोटी मचली दिखाते हैं। अचानक आप बाजार के एक प्रतिसत से भी कम के मालिक हो जाते हैं। और क्या होगा यदि यह वैस्विक सोर नहीं है बलकि सामन्य रूप से नवीकरण या उर्जा है। नवीकरण से विश्व स्तर पर वार्षिक उतपादन क्षमता 420 गीगावाट है। अब आप बाजार के 0.02% तक पहुँच गए और 15,000 गीगावाट की कुल वैस्विक बिजली उतपादन क्षमता की तुलना में आपके 100 मेगावाट समूंदर में बसे बूंद जैसा ही है। बाजारों के बारे में क्लेंटेक उदमियों की सोच निरासा जनक रूप से उलजन में थी। वे युनीक दिखने के लिए अपने बाजार को उदारता पूर्वक कम कर देंगे। लेकिन यदि आप इस बारे में काल्पनिक हैं तो आप एक सब मार्केट पर हावी नहीं हो सकते हैं और विशाल बाजार अत्यदिक परतिस पर दीवे पमुच से परे हैं। अधिकांस क्लेंटेक संस्ताफक शहर पालो आल्टो में एक नए ब्रिटिस रेस्टरा कोलने से ज़्यादा बेहतर नहीं रहे होंगे। चोथा लोगों के बारे में प्रशन उर्जा की समश्याएं इंजिनिरिंग की समश्याएं हैं इसलिए आप प्लिंटेक कंपनियों को चलाने की उमीद करेंगे लेकिन आप गलत होंगे। विफल होने वाले लोग चोंकाने वाली गैर तकनी की टीमों द्वारा चलाए गई थे। ये सेल्ज ओफिसर पूंजी जुटाने और सरकारी सबसीडी हासिल करने में अच्छे थे लेकिन वे उन उत्वादों के निर्मान में कम अच्छे थे जो ग्रहाग करीदना चाहते थ संस्ताफक कोश में हमने यह देखा कि सबसे स्पस्ट सुराग सार्थक था। क्लिंटे का दिकारी सूट और टाई पहनने के आसपास दोड रहे थे। यह एक बड़ा रेड फ्लैग था क्योंकि वास्त्विक टकनीशियन टी-शर्ट और जिन्स पहनते हैं। इसलिए हमने ए प्रटेक कंपनी की तकनीक का विश्तार से मुल्यांकन करने के लिए समय निकाल चुके हैं तो भी हम इन बुरे निवेसों से नहीं बचेंगे। लेकिन टी में टकनीकी CEO में निवेस नहीं करती है। जो तेजी से बेच सकता है उस CEO के साथ कुछ भी गलत नहीं है। लेकिन अगर वह वास्तों में विक्रेता की तरह दिखता है तो वह शायद विक्री में खराब हो और तकनीक में बत्तर हो। पांसवा वित्रन प्रशन क्लिन टेक कमपनियों ने प्रभावी रूप से सरकार और निवेशकों को आकर सिट किया लेकिन वे अक्सर गरहाकों के बारे में भूल गए। उन्होंने इसके बारे में कड़ी मेहनत करनी सिखी कि दुनिया प्रयोक साला नहीं है। उत्पाद बेचना और वित्रित करना उ विकारिय बैटरी पैक और चार्जिंग स्टेशन बनाने के लिए 800 मिलियन डोलर से अधिक खर्च किया। कमपनी ने एक ग्रीन विकल बनाने की पेशकश की जो अत्यदिक परदुशनकारी परिवहन टेकनोलोजी पर हमारी निववर्दा को कम करेगी। और यह है केवल कम से कम एक अजार कारों से शुरू हुआ जो दिवालिया होने से पहले बेची गई इच संख्या थी यहां तक कि उन्हें बेचना भी एक उपलवदी थी क्योंकि उन कारों में से प्रतेक कार खरीगनी बहुत मुश्किल थी। शुरुवात करने वालों को यह कभी सपस्ट नहीं थे या बेटर प्लेस खरीद रहे थे इसी भी मामले में यदि आपने इसे खरीदने का फैसला किया तो आपको हुप्स की एक स्रंखला से चलांग लगानी होगी। तो आपको अपनी कार वीचार्ज कराने के लिए इंधन की आवशक्ता के लिए साइन अप करना होगा। तभी आप सड़क पर बैटरी पैक को स्वेप करने के लिए रोकने के नई व्यवार को सीखना शुरू कर सकते हैं। तक्निकी चुनोटियों के हमले का सफलता पूरवक सामना किया गया। लेकिन अन्य बादाओं से पार पाने में हम ऐस सफल रहे। चटा स्थाई तो प्रशन प्रतेक उदमी को अपने विशेस बाजार में स्थाई बनने की योजना बनाना चाहिए। कुछ से यह प्रशन पूचने से शुरू होता है। दुनिया अब से 10 या 20 साल में किस तरह दिखेंगी और इसमें मेरा व्यावसाई कैसे फिट होगा। कुछ क्लिंटेक कमपनियों के पास अच्छा जवाब था। नतिजन सभी कमपनिया एक दूसरे को सरदांजलियां दे रही थी। 2011 में दिवालिया होने के कुछ महिने पहले सोर उध्योग ने अपने अमेरिकी कारखानों में से एक को बंद करने के अपने फैसलों को सुनाया और कहा। चीन में सोर निर्माताओं को काफी सरकारी और वित्यसाहिता मिलती है आलंकि हमारी उत्पादन लागत मूल रूप से नियोजित सटर के नीचे और अधिकांस्पस्चमी निर्माताओं के तुलना में कम हैं। फिर भी वे चीन में हमारे कम लागत वाले परतिस परतियों की तुलना में काभी अधिक है। लेकिन 2012 तक चीन पर दो सारोपन नहीं हुआ था। अपने दिवालियापन को स्विकारते हुए चर्चा करते समय अमेरिकी उर्जा विभाग द्वारा समर्थित अबाउंड सोर ने चिन्नी सोर पैनल कमपनियों से आकरामक मुल्य निर्धारन कारियों को दोसी ठेराया है। वर्तमान बाजार सिक्यों में स्केल करने के लिए शुरुवाती चरण स्टार्ट अप कमपनी के लिए बहुत कठोर नियम बनाई गए थे। जब सोर पैनल निर्माता अपने उतपात बेजने में परवरी 2012 में विफल रही तब एक प्रेस्वी गेप्ती में चीन को दोसी ठेरायी जाने से भी पार चले गए और तीन प्रवक चीनी सोर निर्माताओं के खिलाब 950 मिलियन डॉलर का मुगदमा दायर किया। वही कमपनिया जो सोलेंडर के ट्रस्टी के दिवालियापन के रूप में उस वर्स एकादिकार, सडियंतर और हिंसक मुल्य ने धारण में दोसी पाई गई। लेकिन चीनी निर्माताओं से प्रतिसपरदा वास्तों में असंभव थी। अगर क्लेंटेक उदमियों ने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया, तो स्वामितों के प्रशन को हम दोबारा पूछेंगे, कि चीन को मेरे व्यापार को खत्म करने से क्या यह रोग देगा, जवाब के बिना परिणाम आपको आस्चरिय चकित नहीं कर सकता। ग्रीन उत्वादन के निर्मान में परतिस परदा की उम्मीद करने की विफलता से परे, क्लिन टेक ने पूरी तरह से उर्जा बादार के बारे में गुम्राद हरनाओं को ग्रहन किया था। कोई भी इस परवर्टी को गंबेरता से नहीं ले पाया। नवी करन एक मातर रास्ता था। जिवास में इंदन समवतर भविश्य में सस्ता या क्लीन नहीं मिल सका। लेकिन उन्होंने किया दो हजार तेरा तक शेल गेस ने अमेरिका की प्राकतिक गेस के चोंटिस परतिसद पर स्वामितों स्थाफित कर लिया था। लेकिन 2008 से गेस की कीमतें 70% से अधिक तक गिर गई जो नवी करनिय उर्जा व्यापार माडल को तबहा कर रही थी। फ्रेकिंग एक टिकाउ उर्जा समाधान नहीं हो सकता है। यह क्लीन टेक कमपनियों को नश्ट करने के लिए प्रियाप्त था जो इसे नहीं देख पाई। साथवा सीक्रेट प्रशन प्रतेक क्लीन टेक कमपनिय ने क्लीन दुनिया की आउशक्ता के बारे में पारमपरिक सत्य के साथ खुद को उचित ठहराया। उन्होंने खुद को यह विश्वास करने के लिए ब्रहमित किया कि वेकलपिक उर्जा समाधानों के लिए जबरदस्त सामाजी काउशक्ता ने सभी प्रकार की क्लीन टेक कमपनियों के लिए एक भारी व्यापार आउसर का उदे किया। गोर करें कि सोर पर उत्साई ही होने के लिए 2010 तक यह कितना पारंपरिक हो गया था। उस वर्स राश्वक्ति जार्ज डवलूबुस ने सोर चत का बहुश्य एकोसित किया जो अमेरिकी परिवार को अपनी बिजली उत्पन करने में सक्षम बनाएगा। निवेशक और कलिन टेक कार्यकारी बिल ग्रास ने गोशना की कि सोर की एक्षमता बहुत बड़ी है। अपने उर्जा नवाचार आदी कुछ नाम शुरुवात से दिवालियपन के अदालत में पहुंच चुके थे। प्रते का हताहतों ने व्यापक सम्मेलनों का उप्योग करके अपने उज्वल वाइदा का वर्नन किया था। जिस पर सभी सहमत थे महान कंपनियों के रहशे हैं। सफलता के विशिष्ट कारण जो अन्य लोग नहीं देखते हैं। सोशल इंटरप्राइस से किम मिथक। क्लेंटेक उदमियों का लक्षे सफलता से अधिक है क्योंकि अधिकांस व्यावसाही से परिवासित करते हैं। क्लेंटेक बवल सबसे बड़ी घटना थी और सामाजी कुदमिता के इतिहास में सबसे बड़ा फ्लोग। व्यावसाहे के लिए यह परोपकारी द्रिष्टी कोर इस विचार से शुरू होता है कि निगम और गैर लाबकारी अब तक दुर्विय विरोध हैं। निगमों की बड़ी शक्ती है लेकिन वे फिर भी उदेश्य के लिए गैर लाबकारी जनता के हितों का पीछा करते हैं। लेकिन वे व्यापक अर्थ्वय वस्ता में कमजोर खिलारी हैं। सामाजिक उद्मियों का लक्षे दोनों दुनिया के सर्वस्रेश्ट को जोड़ना और अच्छा करना है। आम तोर पर वे ऐसा नहीं करते हैं। सामाजिक और विद्धिय लक्षों के बीच ऐस पस्टता मदद नहीं कर सकता। लेकिन सामाजिक शब्द में ऐस पस्टता एक समश्या है। यदि कुछ सामाजिक रूप से अच्छा है तो क्या यह समाज के लिए अच्छा है या केवल समाज द्वारा अच्छा देखा जाता है। जो कुछ भी ओडियन्स से प्रसंसा प्राप्त करने के लिए प्रयाप्त है वह केवल ग्रीन ओर्जा के सामन्य विचार की तरह पारंप्रिक हो सकता है। कॉर्परेट लालच और गैर लाबकारी भलाई के बीच कुछ अंतर से प्रगतिन नहीं की जाती है। इसके बजाए हम दोनों की समान्ता से इसे वापस आयोजित करते हैं। जैसे ही निगम एक दूसरे की प्रतिलिपी बनाते हैं गैर लाबकारी सभी समान प्रात्मिक्ताओं को धका देते हैं। कुछ अलग करना समाज के लिए वास्तों में अच्छा है और यह भी एक नया बाजार एकादिकार करने व्यापार को लाबकों साने की अनुम्ती देता है। सबसे अच्छी प्रयोजनों को अंदेखा करने की संभावना है। नै की भीड के द्वारा काम करने के लिए सबसे अच्छी समश्याग सर किसी और को हल करने की कोशिस नहीं करती है। टेसला साथ में से साथ। टेसला कुछ क्लिन टेक कमपनियों में से एक है जो पिछले दसक के अंत में शुरू हुई थी। उन्होंने क्लिन टेक की सामाजिक सर्चा को किसी से भी बहतर बना दिया। लेकिन उन्होंने साथों प्रश्णों के उत्तर जान लिये हैं। जो सही मिले इसलिए वेश सफल है। टेकनोलोजी टेसला की तकनिक इतनी अच्छी है कि अन्यकार कमपनिया इस पर भरोसा करती है। डेमलर टेसला के बैटरी पैक का उप्योग करता है। मर्सिटीज बेंक टेसला पावर ट्रेन का उप्योग करता है। टोयोटा टेसला मोटर का उप्योग करता है। जनरल मोटर ने टेसला की अगली चाल को ट्रेक करने के लिए एक टास्क पोर्स भी बनाया है लेकिन टेसला की सबसे बड़ी तक्निकी उपलब्दी किसी भी एकल भाग की गटक नहीं है बलकि इसके बजाए कई गटकों को एक बेहतर उत्पाद में एक इकरत करने की क्षमता है अंत तक अंत तक डेजाइन किये गए टेसला मॉडल एस सेडान इसके हिस्सों की तुलना में अधिक है उबोगता रिपोर्टों में कभी भी समिक्षा की गई किसी अन्यकार की तुलना में इसे सबसे ज़्यादा रेट किया गया है और मोटर ट्रेन और आटोमोबाइल पत्रिकाउं दोनों ने इसे 2013 की कार आफदा इयर नाम दिया है समय 2009 में यह सोचना आसान था कि सरकार क्लिन टेक का समर्थन जारी रखेगी ग्रीन नोकरियां एक राजनितिक परात्मिक्ता थी संगिया निदी पहले से ही निरधारित की गई थी और कांग्रेस को कैप एंट ट्रेड कानून पारित होने की सम्भावना भी थी लेकिन जहां अन्य उदमियों ने उदार सबसिटी देखी जो एनिश्चित काल तक परवाही तो होती है टेसला के सीईओ एलन मस्क ने इसमें केवल हवसर देखा जन्वरी 2010 में शोलेंडर ने ओवामा प्रशाशन के तहट एक साल पहले सबसिडी के सवाल के बारे में बताया और सबसिडी के सवाल को राजनेतिक बनाया टेसला ने यूएस डिपार्टमेंट आप एनरजी से 465 मिलियन डोलर का रिन हासिल किया 2000 के दसक के मद्दे में आधा आरब डोलर की सबसिडी असंभव थी आज यह अचूक है केवल एक पल था जहां यह संभव था और टेसला ने इसे पूरी तरह से खेला मोनोपली टेसला ने एक छोटे से सब मार्केट के साथ शुरू किया जहां वह हावी हो सकता था हाई एंड इलेक्ट्रिक स्पोर्ट्स कारों का बाजार चूंकि 2008 में पहली रोडस्टर ने उत्पादन लाइं को बंद कर दिया था इसलिए टेसला ने उन में से केवल 3000 कारें ही बेची लेकिन प्रतेक कार एक लाट नो हजार डोलर मुल्य की थी जो मामूली नहीं थी थोड़ी कम महेंगी मोडल एस बनाने के लिए आउशक हार एंडी करने के लिए टेसला ने अनुमती दी और अब टेसला लगजरी इलेक्ट्रिक सेडान बाजार का भी मालिक है उन्होंने दो हजार तेरा में बीस हजार से अधिक सेडान बेचे और अब भवश्य में व्यापक बाजारों में विस्तार करने के लिए टेसला प्रमुक्स्तान पर है टीम टेसला का सीईयो उब वोगता अभियन्ता और विक्रेता है इसलिए यह आस्चरिय की बात नहीं है कि वह एक टीम को इकठा कर रहा है जो दोनों में बहुत अच्छा है एलन अपने करमचारियों को इस तरह से वर्णन करता है यदि आप टेसला में है तो आप विसेश बल के बराबर होने का चैन कर रहे है नियमित से ना है और यह ठीक है लेकिन यदि आप टेसला में काम कर रहे है तो आप अपने गेम को उपर उठाने का विकल्प चुन रहे ह वितरन ज्यादातर कंपनिया वितरन को कम से कम समझती है लेकिन टेसला ने इसे इतनी गंबीरता से लिया कि उसने पूरे वितरन शरंकला का स्वामितव करने का फैसला किया अन्या कार कमपनिया सोतंतर डिलर्शिप को देखती है पोर्ट्स और हुंड़ई कारें बनाते हैं लेकिन वे उन्हें बेचने के लिए अन्या लोगों पर भरोसा करते हैं टेसला अपने वाहनों को खुद बेचती है और सेवाईं देती है टेसला के द्रिष्टिकोन की उपर की लागत पारंपरिक डिलर्शिफ वितरन से कहीं अधिक है लेकिन यह गराहक अनुभाव और नियंतरन परदान करती है टेसला के ब्राण को मजबूत करती है और कमपनी के पैसे को लंबे समय तक बचाती है टिकाउपन टेसला किसी और की तुलना में तेजी से आगे बढ़ रही है इसके नेतरतो आगे के वर्सों में बढ़ने के लिए तयार है एक परतिष्टित ब्राण टेसला की सफलता का सबसे स्पस्ट संकेत एक कार अब तक के सबसे बड़े खरीद नेटियों में से एक है और हर दूसरी कार कमपनी के विपरिप इस स्रेणी में उब बहुताओं का विश्वास चीतना मुश्किल है टेसला के संस्तापत अभी भी इसके प्रभारी है इसलिए यह जल्दी ही कभी कम नहीं होगा रहश्य टेसला जानता था कि क्लेंटेक कमपनियों ने फैशन में दिल्चस्पी ली है अमीर लोग विशेश रूप से ग्रीन दिखाना चाहते थे बले ही इसका मतलब उन्हें अपनी सबसे प्रिये या लक्की होंडा इंसाइट को चलाया आ जाए तो टेसला ने कारों का निर्मान करने का फैसला किया लियनार्डो दे केप्रियों ने अपनी सबसे पसंदीदा महंगी कार को टेसला रोड्स्टर के लिए हटा दिया जेनरी क्लेंटेक कंपनिया खुद को अलग करने के लिए संगर्स कर रही थी टेसला ने रहशे के चारों और एक अनोखा ब्रांड बनाया कि क्लेंटेक प्रियावरणिय अनिवारिय की तुल्ना में एक सामाजी कटना से भी अधिक था औरजा 2.0 टेसला की सपलता साबित करती है कि क्लेंटेक के साथ स्वभाविक रूप से गलत कुछ भी नहीं था इसके बीचे सबसे बड़ा विचार यही है दुनिया को वास्तों में उर्जा के नए स्रोतों की आवशकता होगी उर्जा मास्टर संसादन है इस तरह हम खुद को समझाते हैं घर बनाते हैं और आराम से रहने के लिए हमें जो कुछ भी चाहिए उसे बनाते हैं दुनिया भर में अधिकांस लोग आराम से रहने के सपने देखते हैं जो वैस्वी करण से गंभीर उर्जा चुनोतियों का कारण बन जाएगा जब तक कि हम नई तक्निक नहीं बनाते उर्णे द्रिष्टी कोन को दोहराने या समरदी के लिए अपना रास्ता फिर से वित्रित करने के लिए दुनिया में परियाप्त संसादन नहीं है क्लेंटेक ने लोगों को उर्जा के वहिशय के बारे में आशावादी होने का एक तरीका दिया लेकिन जब एनिश्चिक काल तक आशावादी निवेशक ग्रीन उर्जा विद्पोस्षित क्लेंटेक कमपनियों के सामने विचार पर सक्टे वाजी करते हैं जिनमें विसिस्ट व्यावसाई की युजनाओं की कमी होती है तो परिनाम एक बुलगुला था 2000 के दसक में नास्टैक के उदे के साथ वेकल्पिक उर्जा फर्मों का मुल्यांकन करना और एक दसक पहले गिरना आप एक ही आकार को देखते हैं 1990 के दसक में एक बड़ा विचार था कि इंटरनेट बढ़ा होगा लेकिन बहुत सी इंटरनेट कमपनियों के पास बिल्कुल वही विचार था और अन्या कोई नहीं एक उद्दमी मैक्रो स्केल अंतर दरश्टी से लाब नहीं उठा सकता है जब तक कि उसकी योजना माइक्रो स्केल पर शुरू नहीं हो प्लेंटेक कमपनियों को एक ही समश्या का सामना करना पड़ा इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि दुनिया को कितनी औरजा की जरूरत है लेकिन एक फर्म जो एक विसिष्ट उर्जा समश्या के लिए बेहतर समाधान परदान करती है वहे पैसा कमा सकती है कोई भी एक शेत्र कभी इतना महत्वोर नहीं होगा कि इसमें भाग लेना केवल एक महान कंपनियों बनाने के लिए प्रियाप्त होगा तकनीकी बुलबुला क्लिन टेक से कहीं बड़ा था और दुरगटना और भी दर्पनाक थी लेकिन नब्बै के दसक का सपना साबित हुआ संशेवादी जिनोंने संदे कि कि इंटरनेट मौलिक रूप से परकाशन या खुद्रा विक्री या रोजमर्णा की सामन्य जीवन को 2001 में परमानिक रूप से बदल देगा लेकिन आज वे हश्यप और रूप से मुर्ख दिखते है क्या क्लिन टेक क्रेश के बाद सफल उर्जा स्टार्टप की स्ताफना की जा सकती है जैसे विब 2.0 स्टार्टप सबलता पुर्वक टोटकों के मलवे के बीच लौंच किया गया उर्जा समाधान के लिए मैक्रो की जरूरत अभी भी असली है लेकिन एक मुल्यवान व्यवसाई एक आला कोज और एक छोटे से बाजार पर हावी होने से शुरू होना चाहिए फेस्बुक ने दूसरे स्कूलों और फिर पूरी दुनिया में फैल जाने से पहले सिर्फ एक विस्वी देले पर इसर के लिए एक सेवा के रूप में शुरू हुआ था उर्जा समाधानों के लिए छोटे बाजारों को ढूनना मुश्किल होगा आप रिमोट दूइपों के लिए डीजल को बिजलिस रोट के रूप में बदलने का लक्षा रख सकते हैं या शायद सतुरता पूर्ट शेतरों में सेन्य परतिस्टानों पर तुरित तैनाती के लिए माडूलर रियेक्टरों का निर्मान कर सकते हैं विरोधावासी रूप से एनरजी 2.0 बनाने वाले उद्मियों के लिए चुनोती है धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक डोट कॉन आईए चलते हैं अध्यायद 14 की ओर आपका दिन शुब हो अध्यायद 14 संस्तापकों के विरोधा भास हिंदी ओडियोबुक डोट कॉन पेपाल सुरू करने वाले 6 लोगों में से 4 ने हाई स्कूल में कभी बंबनाए थे उन में से 5 सिर्फ 23 साल की आईउ से चोटे थे हम में से 4 सेंत राजे अमेरिका के बाहर पैदा हुए थे तीन कम्मिनिस्ट देशों से थे चीन से यूपेंट पोलेंड से ल्यूक नोसिक और सोवियत यूकरेंड से मैक्स लेविनिन बंबनाना उस समय उन देशों के बच्चों में सामानने बात थी हम में इसे 6 कोसन की रूप से देखा जाता था ल्यूक के साथ मेरी पहली बात्ची इस बात के बारे में थी कि वह क्रोनिक्स के लिए कैसे साइन अप करेगा जो चिकित सा पुनुर्थान की आशा में रुपे हुए थे मैक्स ने देश के बिना होने का दावा किया और इस पर गरों किया उसके परिवार को राजनेक लिम्बो में डाल दिया गया था जब अमेरीकी एसे सिमेंस से बचने के दोरान यूए से सार द्वस्त हो गया था जो एक पार्क से सिर्फ गनित और इलिनोईस में विज्ञान स्कूल से बच निकला था केवल केन हाउरी एक विशे सा दिकार प्राप्त अमेरीकी जो बच्पन के रूड़ी वादी के लिए फिट पैटता है वह पेपाल का एक मात्र एगल स्काउट था लेकिन केनी के साथियों ने सोचा कि वह हमारे बाकी हिस्सों में शामिल होने के लिए क्रेजी था और एक बड़े बैंक द्वारा पेस किये गई वेदन का सिर्फ एक तीमाई हिस्सा बना रहा था तो वह भी पूरी तरह से समन्य नहीं था क्या सबी संस्ताफक ऐसा मन्य लोग होते हैं या फिर हम सिर्फ उनके बारे में सबसे ऐसा मन्य चीजों को याद रखते हैं वे उन्हें बढ़ा चड़ा कर पेश करते हैं अधिक महत्वपून बात यह हैं कि कौन सा व्यक्तिकत गुन वास्तों में संस्ताफक में महत्वपून है यह अधियाई इस बात के बारे में है कि यह अधिक शक्तिशाली क्यों है लेकिन साथ ही साथ एक कमपनी के लिए एक विस्ष्ट व्यक्तिकी नेतरतों के बजाई एक विजलित परवंदक अधिक खतरनाक होता है अलग अलग प्रेहनाई कुछ लोग मजबूत है कुछ मजबूर है कुछ प्रतिवाशाली है कुछ कमजोर है लेकिन ज़्यादातर लोग बीच में है चुकि इतने सारे संस्थापकों में अत्यधिक लक्षन लगते हैं तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि केवल एक संस्थापक के लक्षन दिखाते हुई अंत में अधिक लोगों के साथ फैटर टेली होगी लेकिन यह संस्थापकों के बारे में अजीब चीज़ पर कबजा नहीं करता है आम तोर पर हम विपरित लक्षनों को पारस्परिक रूप से अलग होने की उम्मीद करते हैं उधारन के लिए एक सामान्य वेक्ती एक ही समय में अमीर और गरीब दोनों नहीं हो सकता है लेकिन यह संस्थापकों के लिए हर समय होता है स्टार्ट अप सी ईयो नकट गरीब हो सकते हैं लेकिन कागस प्रकरोडपती हो सकते हैं वे सूलेन जटके और आकर्शक करिश्मा के बीच आ सकते हैं लगबग सभी सफल उद्दमी एक साथ अंद्रूनी और बाहरी लोग हैं और जब वे सफल होते हैं तो वे दोनों प्रशिदी और बरनामी को आकर्शित करते हैं जब आप उन्हें बाहर निकालते हैं तो संस्ताफ़क की लक्षन एक सामन्य वित्रन का पालन करते हैं लक्षनों का यह आजीब चरम संयोजन कहां से आता है वे जनम से उपस्तित हो सकते हैं या किसी व्यक्ति के परियावन से प्राप्त हो सकते हैं। लेकिन शायद संस्ताफ़क वास्तों में उतना चरम नहीं होता जितना वे दिखते हैं। क्या वे रहनितिक रूप से उस गुणों को बढ़ा चड़ा कर दिखा रहे हैं। या या संभव है कि हर कोई उन्हें बढ़ा चड़ा कर पेश करता है। ये सबी परवाव एक ही समय में उपस्तित हो सकते हैं। और जब भी वे उपस्तित होते हैं तो वे शक्तिसाली रूप से एक दूसरे को मजबूती देते हैं। यह चक्र आम तोर पर ऐसा मान्य लोगों के साथ सुरू होता है और उनके साथ काम करता है और अधिक ऐसा मान्य लग सकता है। उधारन के लिए वर्जिन गुरूप के अरप्वति संस्ताफक सन रिचर्ड ब्रेंसन को लें उन्हें एक प्रकर्तिक उद्मी की रूप में वर्नित किया जा सकता है। ब्रासन्स ने 16 साल की उमर में अपना पहला व्यावसाय शुरू किया और केवल 22 में उन्होंने वर्जिन गुरूप की स्थापना की। लेकिन उनके नाम के अन्य पहलूँ ट्रेडमार्ख शेर के कम प्रकर्तिक है। एक संदिग्दवे सटीक रूप से पैदा नहीं हुआ था। जैसा के ब्रेसंस ने अपनी अन्य चरन गुरूँ को बढ़ाया है, मीडिया ने उत्सुकता पूर्वक उसे सिंगासन दिया है। ब्रासंस वर्जिन किंग है, पी यार का निर्विवाद राजा, ब्रांड आप किंगी, दा किंग आफ दा डेजर्ट एंड स्पेस। जब वर्जिन अट्लांटिक एरवेज ने यात्रियों की सेवा करना शुरू किया, तो वह पे ब्रांसेस के चेहरे की तरह आकार के बर्फ के क्यूंग के साथ आइस किंग बन गया। क्या ब्रैसेंद सिर्फ एक सामान्य व्यवसाई है जो एक अच्छी पी आर्टीम की मदद से मीडिया द्वारा शेर बना हूँ या क्या वह खुद बत्रकारों द्वारा अकेले ब्रांडेड परतिवाशली पैदा हुआ है जो छेर सार करने में इतने अच्छे हैं यह कहना म आई स्कूल में एक साउधान हैकर था लेकिन उनके पिता ने फैसला किया कि शोन सोला साल के लिए कम्प्यूटर पर बहुत अधिक समय बिता रहा था इसलिए एक दिन उन्होंने श्यान के कीवोर्ड मिड हैक को हटा दिया शोन लोगाउट नहीं कर सका एक पी आई ने आया तीन साल बाद उन्होंने नेपस्टर की स्थापना की पियर टू पियर फाइल सांजा करने की सेवा ने अपने पहले वर्स में दस मिलियन उप्योग करताओं को एकतरित किया जो इसे हर समय के सबसे तेजी से बढ़ते ब्यावसायों में से एक बना देता है लेकिन दिक ये वापस आ गया था फिर फेस्बुक आया 2004 में शोन ने मार्क जूबरकर से मुलाकात की फेस्बुक के पहले विट पोशन पर बातचित करने की में मदद की और कमपनी के संस्तापक अध्यक्स बने उन्हें 2005 में दवा उप्योग के आरोपों में काम के बीच से ही गिरबता किया गया लेकिन इस से केवल उनकी कुख्या तब बढ़ गई जब से जस्टिन टिम्बरलेक ने उन्हें सोसल नेटवर्क में चित्रित किया तब शौन को अमेरिका के सबसे अच्छे लोगों में से एक माना जाता है जेट्टी अभी भी अधिक प्रशिद है लेकिन जब वह सिलिकोन वैली का दोरा करता है तो लोग पूछते हैं कि वह शौन पारकर ही है ना दुनिया के सबसे परसित संस्तापक लोग भी हैं एक कमपनी के बजाए हर से लिबरिटी एक व्यक्तिकत ब्रांड बनती है और उसे संजोती है उधारन के लिए लेडी कागा सबसे परतिवा शाली जीवित लोगों में से एक बन गई लेकिन क्या वह भी असली व्यक्ति है उसका असली नाम एक रहशे नहीं है लेकिन लगबग हर कोई जानता है या इसकी परवान नहीं करता है वह इसी वेस बुसा पहनती है ताकि किसी भी अन्य पहनने वाले को अनेच्छिक मनोरिग्यान के खक्रे में डाल दिया जा सके तरह दिख रही है इसलिए गागा को स्वे निर्मित मिथक होना चाहिए राजा कहां से आते हैं मानो मामलों में संस्तापक आंकड़े नहीं नहीं है ये पौरानिक कताओं से भरे हैं ओडिपस अन्रूनी और बाहरे व्यक्ति है उसे एक शेशु के रूप में त्याग दिया गया था लेकिन वह एक शानदार राजा बना जो स्पिकन्स की पहली को हल करने के लिए परियाप्ट स्मार्ट था रोमुलस और रिमस शाही खांदान में पैदा हुए थे और अनाथों के रूप में त्याग दिये गए थे जब उन्होंने अपने वन्शावली की खोज की त तो रोमन के किनारे पर विजय प्राप्ट की उन्होंने गोशना की उनका नाश करू जो दिवार पर चड़ेगा कानून निर्माता और कानून म्रेकर आपरादिक बहिशकार और राजा ने रोम को परिभाशित किया रोमुलस एक आतम विरोदी अंदरूनी विक्ती था सामन्य लोग ओडिपस या रोमुलस की तरह नहीं है जो वास्तों में जीवन को पसंद करते हैं उनके बारे में पुरानिक संस्क्रणों में केवल चरम सिमाई याद की जाती है लेकिन ऐसादार लोगों को याद रखने क पुरातन संस्क्रणियों के लिए यह इतना महतोपून क्यों है प्रसिद और पुख्यात हमेशा सारुजनिक भावनों में याद रहते हैं समरदी के लिए उनकी प्रसंसा की जाती है और दुर्भगय के लिए दोसी ठैराया जाता है आदिम समाजों को सब से उपर एक मुलि प्रसंसक परतिद्वंदियों ने धम की दी समाज के लिए एक ही वेक्टी पर पूरा दोस्ट डालना फाइबे मन्थ था कोई भी इस पर सहमत हो सकता था जिसे हम बली का बकरा कहते हैं एक प्रभावी बली का बकरा कोन मनाता है संस्तापकों की तरहे बली का बकरा चरम और विरतावासी आंक्रे हैं एक तरफ वह कमजोर है वह अपने शिकार को रोपने के लिए शक्ती ही नहीं दूसरी तरफ जो दोस लेने से संगर्स को कम कर सकता है वह समुदाई का सबसे शक्ती शाली सदश्य है बली से पहले बकरों की अक्सर देवताओं की तरह पूजा की जा गया था जब तक आपका संक्सित साशन समाप्त नहीं हो जाता तब तक आप ते ओहारों में अच्छे कपड़े पहन सकते हैं ये राजशाई की जड़े हैं हर राजा एक जीवित बगवान था और हर बगवान एक हत्यारा राजा था शायद हर आदुनिक राजा सिर्प एक बली का बकरा है जो अपने सुए की बली में देरी करने में काम्याव रहा है अमेरिकन रोयल्टी कुछ हस्तिया जिने अमेरिकी रोयल्टी माना जाता है हम अपने पसंदिदा कलाकरों को भी शिर्श देते हैं एल्विस प्रेसली चटान का राजा था, माइकल जैक्शन पोप का राजा था, बिटनी स्पियर्स पॉप राजकुमारी थी, एल्विन अधिक बजन के कारण अपने सोचाले पर बैठे बैठे, सत्तर के दसक में स्मय को नश्ट कर दिया और अकेले मर गई, आज उनके प्रति प्रतिकूल नशे की लट के कारण काल में गए, दुनिया ने अपने परेक्शनों के वेरण में खुलासा किया, ब्रेटनी की काहनी सवीन से नट किया है, हमने उसे कुछ भी नहीं बनाया, वह कि सोर के रूप में सूपर स्टार डम तक पहुंच गई, लेकिन फिर सब कुछ गिर गया, उसने अपना सिर मुडवा लिया, गोटाले और अत्यदिक प्रचारी तदालत के मामले में अपने बच्चों को लेने के लिए गवा आ दी, क्या वह हमेशा सुड़ा पागल थी, क्या प्रचार सिर्फ उसे मिला, या उसने और अधिक प्रचार पाने के लिए यह सब किया, उस गिरने वाले सितारों के लिए मृत्यूप उनुर्थान लाती है, जेनिस जोलपिन, जिम मेरिसन और कर्ट कोरवेन की उमर में इतने सारे लोग पर यह संगीतकारों की मृत्यूप 27 साल की उमर में ही हो गई, उधारन के लिए यह सेट 27 कलब की रूप में अमर ह हो गया, 2011 में कलब में शामिल होने से पहले, एमी वाइन हाउस ने काया, उन्होंने मुझे जीवन देने के लिए कोशिश की, लेकिन मैंने कहा, नहीं, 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 शायद जीवन इतना ऐवांचित लग रहा था, क्योंकि यह हैं, अमरताओ के मार्क को अवरूद कर रहा हम वेकल्पी ग्रूप से टेकनलोजी संस्तापकों की पूजा करने को तुछ मानते हैं, हम बस उने केवल हस्तियां मानते हैं, हावर्ड यूजेस ने प्रशिदी के लिए 20 मिस्तापदी के टक्निकी संस्तापक का सबसे नाट किया मसला है, वहे अमीर पैदा हुआ था, लेक किया, उसके बाद उन्होंने शेहर की पहली मोटर साइकल बनाई, तीस साल की उमर में, जब वह होलिवुड टक्निकी सीमा पर था, तब उसने नो व्यवसाई ग्रूप से सफल फिल्में बनाई, लेकिन हुजेस विमानन में अपने समानांतर करियर के लिए भी और परशिद था, उन्होंने विमानों को डिजाइन किया, उनका निर्मान किया और उन्हें समय पाइलेट किया, युजेस ने शिर्ज एर स्पेड सबसे तेज ट्रांस कांटिनेटल उडान और दुनिया वर में सबसे तेज उडान के लिए विस्वर रिकॉर्ड स्थाफित किये, युज वकील ने संगी अदालत में एक वार तरक दिया था। यूजिस ने वकील को यह कहने का मुप्तान किया कि एक आदमी और मेरे लिए समान मानकों को लागू नहीं कर सकते हैं। लेकिन न्यूयर्क टाइम्स के अनुसार नहाय दिस या जूरी से इस बिंदू पर कोई विवात नहीं था। जब यूजिस्टेन को विमानन में उनकी उपलगदियों के लिए 1949 में कॉंग्रेस के स्वन पदक से समानित किया गया। कई साल बाद राश्पति डियूमेन ने उन की शुरुबात 1946 में हुई जब उन्हें अपने तीसरे और सबसे खराब विमान दूर गटना का सामना करना पड़ा। अगर तब वह मर गया होता तो उसे हमेशा के लिए सबसे खतरनाक और सफल अमेरिकियों में से एक के रूप में याग किया जाता। लेकिन वह मुश्किल से बच गया वह दर्ब निवारकों का आदी हो गया और जंता से दूर हो गया ताकि वह अपने जीवन के पिछले तीस वरसों के स्वें बनाई गए अकेले बंदनों में बिता सके। यूजेज ने हमेशा इस सिधान पर थोड़ा पागलपन तक काम किया कि कम लोग एक जीवन बदल गया तो वह इतना बहबित हुआ कि दयालुता की एक वस्तू बन गया था। हाल ही में बिल गेट्स ने दिखाया है कि अत्यदिक केंदरित सपलता अत्यदिक केंदरित हमलों को कैसे आकरशित करती है। गेट्स ने संस्ताफक आर्केटाइप को अवशोशित कि या वह एक अजीब सहयोगी बाहरी व्यक्ति और दुनिया का सबसे धनी व्यक्ति था। क्या उन्होंने एक विसिस्ट व्यक्तित बनाने के लिए गन्नितिक रूप से अपने गीकी चस्मे का चैयन किया। या अपनी ऐस रुचित निरस्ता में क्या उसके गीक चस्मा उसे चुनते हैं। यह जानना मुश्किल है लेकिन उनका प्रभूतव निर्विवाद था। माइक्रोसोट के विंडोज ने दो हजार में ओपरेटिंग सिस्टम के लिए बाजार का 90% कब जा लिया था। उस साल पीटर जेनिंग्स चायद ही पूच सकें आज दुनिया में कौन असिस्ट परसनों तक सिमित नहीं किया। उन्होंने एक जांच खोली और माइक्रोसोफट पर एंटी कमपेटिव आचरन के लिए मुगदमा चलाया। जून 2000 में एक अदालत ने आदेश दिया कि माइक्रोसोट अलग हो जाई। बिल गेट्स ने 6 मएने पहले की रूप में पद छोड़ दिया था। उन्हें अपने अधिकांस समय को नई तकनिक के निर्मान के बज़ए कानूनी खत्रों का जवाब देने के लिए मजबूर होना पड़ा। बाद में उन्होंने अपील की तब एक अदालत ने बरेक अप और को उलग दिया और माइक्र कर दिया था और माइक्रोसोप्ट ने ठहराओ के यूग में प्रिवेस किया आज गेट्स को टेकनोलोजिस्ट के बज़ाए एक परोपकारी के रूप में जाना जाता है। राजा की वापसी जैसे ही माइक्रोसोप्ट पर कानूनी हमला बिल गेट्स के प्रभूतों को समाप्त कर रहा था स्टीव जोग की एपल में वापसी ने कमपनी के संस्तापक के एपरिवर्तिय मुल्या का प्रड़क्शन किया। कुछ माइनों में स्टीव जोग और बिल गेट्स एक दूसरे के विरोदी थे। जोन एक कलाकार थे पसंदीदा सिस्टम को बंद किया और अपने समय को महान उतपादों के बारे में सोचने में बिताया। गेट से एक वियापारी थे उन्होंने अपने उतपादों को खुला रखा लेकिन दोनों अंदरूनी वे बहारी लोग थे और दोनोंने कमपनियों को आगे बढ़ाने के लिए पुश किया। उन्होंने उन उपलवजियों के शुरुआत की जिने कोई छूबी नहीं यहे विश्वास करना मुश्किल है कि इस तरह के अजीब पर्थाओं से एपल के वल आहार का हिस्सा नहीं थे लेकिन 1985 में इस सभी संकीता ने उन्हें पीछे चोड़ दिया। एपल के बोर्ड ने पेशेवर प्रवेक्शन परदान करने के लिए लाएगे पेशेवर सीईयों के साथ संगहस करते हुए प्रभावी डंग से जोब को अपनी ही कमपनी से निकाल दिया। बारा साल बाद एपल में नोकियों की वापसी से पता चलता है कि व्यापार में सबसे महत्व पूर्ण कारिये नए मुल्यों के निर्मान को एक सुतर में कम नहीं किया जा सकता है जिने पेशेवरों द्वारा लागू किया गया था। जब उन्हें 1997 में पेपल के अंतरिम सीईयों के रूप में काम पर रखा गया तो उनके द्वारा पूरु वर्ति प्रमानिक अधिकारियों ने कमपनी को दिवालिया होने के खगार पर ला दिया था। उस साल माइकल डेल ने मशूर एपल के लिए कहा मैं क्या करूंगा मैं इसे बंद कर दूँगा और शेयर रारकों को पैसे वापस दे दूँगा। बदले में जोब ने खराब स्वास्ते के कारण 2011 में इस्तिपार देने से पहले आईपेज 2001, आईपोन 2007 और आईपेज 2010 की शुरुआत की और अगले ही साल एपल दुनिया की सबसे मुल्यवान कमपनी बन गई थी। एपल का मुल्य महतवपोन रूप से किसी व्यक्ति विशेज के एगवचंद रष्टी पर निर्वर करता है। यह आजीव तरीके से संकेत देता है जिसमें नई टेकनिक बनाने वाली कमपनियां अक्सर संग्ठनों की बजाई सामनती राजतंतरों की तरह होती है जिसे आद विरोधावासी रूप से परशिक्सित पेसेवरों द्वारा कारियरत ऐव यक्तिक नोकर शाही किसी भी जिवन काल से अधिक समय तक चल सकती है लेकिन वे आम तोर पर कम समय के हाई लेवल मैनेजमेंट के साथ कारिया करते हों। व्यवसाई के लिए सबक यह है कि हमें संस् संस्ताकों के बारे में अधिक शैन सील होना चाहिए। जो आजीब या चरम लगते हैं हमें ऐसा दारन व्यक्तियों को केवल व्रद सेलता से परे कंपनियों का नेतरतों करने की आवशकता है। संस्ताकों के लिए सबक यह है कि इस शर्त को छोड़कर व्यक्तिकत महतव और समस्ताफक के देन है कि इससलिए सावधान रहें। सबसे पहले एक व्यक्तिक के रूप में अपनी कंपनी कमपनी में सबसे अच्छा काम ला सकता है। हमें अपनी सभी विश्च्ष्टाउं में व्यक्तिकत संस्तापकों की आवशकता है। इसका मतलब यह नहीं है कि हमें एन रेंडियन प्राइम मूवर की पूजा करने के लिए बुलाया जाता है, जो उनके चारों और से हर किसे से सोतंतर होने का दावा करते हैं. इस संबन में रेंड एक मातर आदे महान लेखक थे, उनके खलनाएक असली थे, लेकिन उनके हीरों अकली थे, कोई गल्ट का गुलच नहीं है, समाज में कोई अलगाव नहीं है, अपने या आपने विश्वास करने के लिए, कि देविये आतम प्रियाप्तता के साथ, निवेश एक मजबूत व्यक्तिका प्रतिक नहीं है, बनकि उस व्यक्तिका है, जिसने बीर की पूजा को गल्ट किया है, एक संस्ताफक के लिए सबसे बड़ा खत्रा मिथक को निश्चित मानना है, जिससे वह अपना तिमाग खो देता है, लेकिन हर व्यवसाई के लिए, समान रूप से कप्ति खत्रे, वह सभी मिथक बावनों को खोना और ग्यान प्राप्त करना ही असली धन्यवाद, हिंदी ओडियो बुक डोट कॉम, आपका दिन शुब हो